Hello everyone, yes this is SOVIND SIR, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर में। तो भाई सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि पहले जल्दी से इस लिंक को शेयर कर दो, क्योंकि आज बनने वाला एक बहुत जबरदस्त रिकॉर्ड पूरा का पूरा फिजिकल एक लेक्चर में दिमाग की नसों में बैठा के दूंगा। और आज के लेक्चर देखने के बाद आपको और कोई लेक्चर नहीं देखना है, बस ये समझ लो कि पेपर आउट हो रहा है, ये समझ लो आप। तो भाई सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है जल्दी से आ जाओ, बहुत सारे कंसेप्ट यहां पर क्लियर होने वाले हैं, बहुत सारे एमसीक्यू लेने वाले हैं हम लोग, जो बहुत ही जबरदस्त होने वाला है। यस एवरीवन, क्या मेरी आवाज आप तक आ रही है कि नहीं आ रही है? पहले जरा कंफर्म कर दो। Everyone in the chat box, मैं यहां पे देख सकता हूं, क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है? यस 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 यस, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया भाई। Very very good afternoon, very very good afternoon, very very good afternoon. मिलते हैं ऐसे ही बहुत सारे लेक्चर होने वाले। सर क्या एक सिर्फ एक मात्र मैराथन होगा? नहीं मेरे भाई, अपन तब तक छोड़ेंगे नहीं जब तक तोड़ेंगे नहीं। क्या बोलती पब्लिक? तो हम लोग मैराथन जो है तब तक लेने वाले हैं जब तक कि आपका सिलेबस खत्म ना हो जाए। चार मैराथन आपको CHEMISTRY के मिलेंगे, चार फिजिक्स और चार आपको मैथ्स के भी मिलने वाले हैं, ठीक है। तो पीसीएम पूरा का पूरा यहां पर जो बोलते हैं ना कि मैराथन वाला जो माहौल है बन चुका है। सीट बेल्ट को बांध लो क्योंकि भाई फ्लाइट अब उड़ने वाली है, उड़ने वाली है। यस, पहले मैं कुछ चीजें क्लियर कर दूं। ये मैराथन जो लेक्चर है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है 2023 के एमसीक्यू पर्पज से। तो अगर कोई बच्चा ये सोच रहा है कि सर ये इंपॉर्टेंट है क्या, नहीं करूंगा तो चलेगा क्या, इसके क्वेश्चन आएंगे क्या, ऐसे क्वेश्चन आएंगे, ये समझ लो कि ऐसे ही क्वेश्चन छपने वाले हैं 2023 में। बहुत खास समय देकर इसको बनाया गया है, एनालिसिस करके बनाया गया कि भाई किस तरह के क्वेश्चन जो है कि इस साल के पेपर में आएंगे। आपको क्या करना है, आपको सिर्फ दो चीज मैं आपसे डिमांड कर रहा हूं। अगर CHEMISTRY में आपको 45 प्लस लेकर आना है, आज भी मैं बोलूंगा, अगर आपको लग रहा है कि सर मेरी पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं हुई है, लेकिन मैं पढ़ने में बहुत अच्छा था किसी जमाने में, लेकिन मैं गुमराह हो गया, बीच रास्तों में भटक गया मैं, मुझे गाइडेंस चाहिए, क्या अभी भी पॉसिबिलिटी है? तो मैं कहूंगा CHEMISTRY में पॉसिबिलिटी है। देखो बाकी मैथ्स और फिजिक्स में थोड़ा सा क्या होता है कि वहां पर जनरली अगर मैं बोलूं तो वहां पर प्रैक्टिस ज्यादा होती है, यहां पर सिर्फ फिजिकल में आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस चाहिए, बाकी अगर आप थोड़ा बहुत भी बोर्ड लेवल पर भी अच्छे रहेंगे तो आप अच्छा कर सकते हो। आपको क्या करना है, जो मेरा मेगा लेक्चर है जाके देखिए मेरे यूट्यूब चैनल पर, आप टाइप करेंगे मेगा लेक्चर SOVIND SIR, मैं दिख जाऊंगा। उस मेगा लेक्चर को एक बार एनालिसिस कर लेना। और जो हम मैराथन यहां पे ले रहे हैं इस समय, जो मैराथन मैं इस समय ले रहा हूं, आज का लेक्चर, कल का लेक्चर, 7 तारीख वाला लेक्चर, 8 तारीख वाला लेक्चर, उसको एक बार देख लेना। भाई तू बोलेगा कि सर जो आपने पढ़ाया था उसी में से छप रहा है, उसी में से छपेगा, ओपनली बोल रहा हूं, इसी में से आएगा, एकदम गारंटीड है, समझ रहे हैं? तो हर एक बच्चा एकदम क्लियर कर लो। सर जो सेशन होगा वो किस तरह से जाने वाला है। देखो पहली बात, पूरा का पूरा यहाँ पर डिटेल लेक्चर लेना पॉसिबल ही नहीं है। तो अगर कोई बच्चा ये सोच के बैठा है कि सर एकदम डिटेल में जाने वाले हैं, बोर्ड लेवल पर जाने वाले हैं, तो वो ऑलरेडी हमने EKLAVYA BATCH में हो या फिर हमारा टॉपर बैच हो जो रेगुलर हम ले रहे हैं अपने ऐप के ऊपर। फ्री बैच की बात करूँगा तो मैं EKLAVYA BATCH में ऑलरेडी ले चुका हूँ, वो सारी चीजें हमने करा दी, एलएमआर सीरीज हमने दी हुई है। तो आपके पास ऑलरेडी डिटेल कंटेंट देखने के लिए काफी कुछ है, डिटेल कंटेंट देखने के लिए आपके पास काफी कुछ है। अगर डाउट है तो सिर्फ हमें एमसीक्यू सॉल्व करने नहीं आ रहा है, और यहाँ पर मैं सोल्यूशन आपको दिखा के नहीं बताने वाला हूँ, ऐसे क्लिक किया सोल्यूशन सामने आ गया, ये लो भाई देख ले बच्चे आंसर ऐसे आया। नहीं बच्चे नहीं, एमसीक्यू जो है ना सोल्यूशन देखने में बहुत इजी लगता है, ट्रस्ट करो सोल्यूशन देखने में आपको एमसीक्यू बहुत इजी लग रहा होगा कि जब आप पीछे आंसर देखते होंगे अरे सर इतना सा तो बाकी था मेरा, लेकिन बच्चे तेरा इतना सा ना तेरा मार्क्स लेकर जाएगा, डुबा देगा तेरा मार्क्स। इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है बिना देखे बिना किसी हिंट के क्या आप एमसीक्यू के आंसर तक पहुँच पा रहे हो, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। बिना किसी हिंट के क्या आप बिना किसी हिंट के बिना किसी सपोर्ट के क्या आप उस एमसीक्यू का आंसर राइट कर पा रहे हो? अगर कर पा रहे हो तो हम बोलेंगे yes you are on the right track, तब आप राइट ट्रैक में हैं। इस बात का ध्यान देना। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला चैप्टर जो होने वाला है बहुत जबरदस्त, और आपको इस पीपीटी के अंदर आपको नजर आएगा कि यार क्या खास आपके लिए किया गया है, क्या मेहनत की गई है। आप पीपीटी को कंपेयर कर सकते हैं, पुरानी पीपीटी नई पीपीटी सब आपको लगेगा कि यार मेहनत की गई है आपके लिए, ठीक है। तो MARATHON LECTURE नंबर 1 ये चल रहा है जो कि प्योरली MHT CET 2023 के लिए है, और इसमें हम क्या कवर करने वाले, कंप्लीट PHYSICAL CHEMISTRY। बहुत सारे बच्चों का ना डर है PHYSICAL CHEMISTRY, खौफ है PHYSICAL CHEMISTRY। Sir PHYSICAL CHEMISTRY मतलब डर का माहौल, PHYSICAL CHEMISTRY मतलब खौफ का माहौल, यहाँ पर सब दूर होने वाला है, बस तुम देखते चलो। चैप्टर का नाम है यहाँ पर सॉलिड स्टेट। जो सबसे पहला चैप्टर यहाँ पर मैं लेने वाला हूँ वो है आपके लिए सॉलिड स्टेट। याद रख बच्चे, MHT CET के बताए हुए क्वेश्चन कई सालों से लीक हो रहा है मेरी तरफ से, तुम्हें पता भी होगा ये बात, आज भी लीक होने वाला है। जो बच्चा एंड तक बैठ गया ना वो बोलेगा सर फिजिकल में आपके बताए हुए क्वेश्चन ही आए थे, ओपनली बोल रहा हूँ। तो इसीलिए एंड तक बैठना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। चलो सबसे पहले सर जो सॉलिड स्टेट उसमें हमको क्या करना है, तो शॉर्टकट में अगर मैं आपको बोलूं तो आपको पूरा का पूरा जो सॉलिड स्टेट है ना उसका फॉर्मूला मुँह पे याद होना चाहिए। सॉलिड स्टेट के जो फॉर्मूले हैं बच्चे वो आपके एकदम जहन में बैठ जाने चाहिए, वो आपके जहन में बैठ जाने चाहिए, एकदम दिमाग की नसों में उतर जाना चाहिए फॉर्मूला की अगर मैं बात करूँ। जैसे कि जो पहला इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आता है आपके लिए, देख लो यहाँ पर डेंसिटी जो होता है वो होता है नाम upon now, now मतलब यहां पर वॉल्यूम और वॉल्यूम का मतलब A cube. Most important formula कहूंगा मैं, इसके ऊपर एक क्वेश्चन आपके एंट्रेंस में 101% है, गारंटीड क्वेश्चन है, गारंटीड क्वेश्चन है भाई, छपेगा मतलब छपेगा। कौन सा फॉर्मूले के ऊपर बात करें sir? Density equal to N into M upon N A into A cube, जहां पर एन का मतलब होता है आपके लिए कि भाई कौन सा स्ट्रक्चर आपने लिया हुआ है, क्या बीसीसी लिया है, क्या एफसीसी लिया है, क्या आपने एससीसी लिया है, क्या लिया है आपने, उसके बेसिस पे आपका एन का वैल्यू मिलेगा। एम मतलब होता है मोलार मास जो आपको दिया जाएगा, एन ए का मतलब होता है एवोगैड्रोज नंबर जो सिक्स इंटू टेन का पावर ट्वेंटी थ्री होता है, बट पिछले साल से पेपर का पैटर्न हिला दिया। पेपर में उस तरह का क्वेश्चन भी मैंने लिया, दिखाऊंगा आपको मैं। पिछली बार आपको क्या क्या बच्चा उल्टा कर दिया, एन ए के वैल्यू के साथ में खिलवाड़ कर दिया उन्होंने। वो बोलते थे कि इतना ग्राम इतने पर्टिकुलर एटम, मतलब कि वहां पर एटम आपको अपने आप से नहीं लेना है, जो दिया जाएगा वो पकड़ना होगा, ठीक है। ए क्यूब मतलब एज लेंथ है उसका, क्यूब बना दो तो आपको मिल जाएगा वॉल्यूम। तो आपके दिमाग में होना चाहिए यार डेंसिटी का एक फॉर्मूला इंपॉर्टेंट जो हमारे लिए आ सकता है इस बार के पेपर में, गारंटीड क्वेश्चन चलेगा। दूसरा एम क्या है सबको दिखाई दे रहा है, एन क्या है पता चल गया सर, ए क्या है, एन ए एवोगैड्रो नंबर है जो कि जनरली ये होता है, लेकिन कभी-कभी इसको चेंज भी करना पड़ता है। दूसरा जो है पैकिंग एफिशिएंसी, पैकिंग एफिशिएंसी के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन तो नहीं निकलता है, लेकिन इसके जो पैकिंग एफिशिएंसी का जो वैल्यू दिया गया है एससीसी के लिए जैसे कि 52 पॉइंट समथिंग, बीसीसी के लिए 68% है, एफसीसी के लिए 74% है, वो सारी चीजें यहां पर होने वाली हैं। वॉल्यूम पैकिंग एफिशिएंसी के लिए क्या बोल रहा है, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय पार्टिकल्स, दिखाई दे रहा है आपको, ये किसका है भाई, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय पार्टिकल्स, और यहां पर टोटल वॉल्यूम। इसका मतलब कि दूसरा जो बोल रहा है बच्चा आपको पैकिंग एफिशिएंसी के लिए बोल रहा है, पैकिंग एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला होगा वो होने वाला है आपका total volume, total volume of particle basically बोल रहा है कि भाई पार्टिकल के कितने वॉल्यूम टोटल हैं, divide by total volume of unit cell, total volume of unit cell. क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? इनटू मैंने कर दिया 100, समझ में आया? ये मिल गया मेरा पैकिंग एफिशिएंसी का फॉर्मूला। कोई दिक्कत किसी को भी कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन है? बिल्कुल भी नहीं। अब आने वाले कि relationship between radius of atom and edge length A, क्या ये छपेगा? गारंटीड है। दूसरा क्वेश्चन आउट कर रहा हूं मैं, पहला मैंने बोला डेंसिटी के ऊपर आएगा, 101% है, 101% आने वाला है, आने वाला है, गारंटीड है। दूसरा जो क्वेश्चन आएगा भाई, एस सी मतलब एस सी सी होता है सिंपल क्यूबिक, इसका रिलेशन याद करके जाओ, R equal to A by two. क्या बोल रहा हूं मैं? एस सी सी के लिए, ध्यान से देख बच्चे, एस सी सी के लिए जो आर होता है ए बाई टू होता है सर, मतलब कि एज लेंथ का क्या होगा, उसका आधा रहेगा। बीसीसी के लिए क्या होगा सर? बीसीसी के लिए बोलेंगे रेडियस जो होता है root three upon four A होता है। क्या ये कंसेप्ट क्लियर हो रहा है एकदम? सर इसके ऊपर क्वेश्चन निकलेंगे, गारंटीड बोल रहा हूं मैं, आज ही बोल रहा हूं बच्चा, तू देखेगा ना जाके तो को लगेगा अरे सर आपने जो बताया था वैसा ही आया एकदम, वैसा ही क्वेश्चन आया एकदम, ये क्या चल रहा है, है कि नहीं? तीसरा एफसीसी के लिए क्या होता है सर? एफसीसी के लिए क्या होता है? देखो जरा, root two upon four A, this will be the answer for FCC. R का वैल्यू होगा यहां पर root two into A upon four, ये मिल जाएगा आपके लिए रेडियस का वैल्यू फॉर एफसीसी। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? बोलो एकदम क्लियर है? बोलो यहां पर सबको क्लियर है एकदम, कोई कंफ्यूजन कोई डाउट? तो क्या हर एक बच्चे को ये फॉर्मूला मुंह पे याद रहेगा? सर अगर मैंने वैल्यू याद कर लिया तो जो हमको साइड में वैल्यू दी गई तो और अच्छी बात है, और अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपने वैल्यू याद कर ली बच्चे कोई कंफ्यूजन नहीं, ये भी चलेगा इस तरह से, देख लो ये भी चलेगा डायरेक्ट 0.5 इंटू ए, 0.433 ए, 0.3535 ए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं। तो भाई और शॉर्टकट हो गया। यस, सारे के सारे बच्चे यहां पर देख सकते हैं, कोई भी चाहे किसी भी ऐप में हो, ठीक है, चाहे हमारे ऐप पर हो ना हो, हमें फॉलो कर रहा है नहीं कर रहा, लेकिन आज का लेक्चर जो होगा ना बच्चे, आपको फिजिकल का कहर मचा देने वाला लेक्चर है। मतलब इस लेक्चर के बाद आपको लगेगा कि बस अब हमें रिवीजन की जरूरत नहीं है, अब हमको बस ये लेक्चर देख लूंगा तो या लेक्चर देख लिया तो हमारा एकदम फिजिकल एकदम कंट्रोल में है। क्विक रिवीजन इसे बोलते हैं। आया समझ में? ध्यान देना एकदम अच्छे से। क्या ये क्लियर है एकदम? ये क्लियर है, एकदम क्लियर है सर। अब जरा देखो, अगर मैं बोलूं कि एक पार्टिकल जो होता है उसका यूनिट सेल में उसका वॉल्यूम कितना होता है, तो एक पार्टिकल का जो यूनिट सेल होता है बच्चा, एक पार्टिकल जो होगा यूनिट सेल में उसका वॉल्यूम कितना होगा? 0.52 ए क्यूब। बीसीसी के लिए 0.34, एक पार्टिकल की बात कर रहा हूं। एफसीसी के लिए कितना है भाई जरा देख लो, एफसीसी के लिए आपको नियर अबाउट 0.18 आ रहा है, ये एक पार्टिकल का। लेकिन अगर मैं इसको क्या करूं, पैकिंग एफिशिएंसी के टर्म में देखूंगा, सारे पार्टिकल मल्टीप्लाई कर दूं, जैसे यहां पर एक से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि एक ही पार्टिकल होता है, तो आंसर 0.52 ए क्यूब ही आएगा। लेकिन अगर मैं इसमें दो से मल्टीप्लाई करूं, ओ माय गॉड, यहां पर तो 68 आ गया, 34 का डबल 68, मतलब ये भाई साहब बन जाएंगे 0.68 ए क्यूब। समझ में आ रहा है? अगर मैंने इसमें मल्टीप्लाई किया था 4 से, अठारह चौक बहत्तर, मतलब नियर अबाउट 0.74 के आसपास आ गया। समझ में आया कैसे दिमाग चलाना है? तो कभी-कभी क्या होता है कि आपको पूछा जाएगा कि भाई टोटल वॉल्यूम बताओ जो पार्टिकल कंटेन करता है यूनिट सेल में, तो आप क्या बोलेंगे 0.5237 ए क्यूब, 0.68। और अब इसको अगर मैं पैकिंग एफिशिएंसी के टर्म में देखूं तो ये हमको देगा 52.37 packing efficiency. In terms of packing efficiency कितना होगा बच्चा? 68%। In terms of packing efficiency कितना होगा? 74%। बोलो ये बात समझ में आई? बोलो ये बात समझ में आई? एकदम क्लियर है, कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी किसी को भी? यस यस यस।
एक बार रैप सुना दो ये लोग को अपना। अरे सुनाएँगे यार, आज तो रैप भी होने वाला है भाई, टेंशन नहीं लेना, अपना अलग का एक मंडली है, क्या बोलती है पब्लिक, टॉपर वाले समझ रहे होंगे। Number of atoms in x gram, बहुत ज्यादा। तीन क्वेश्चन आने वाले हैं, तीन क्वेश्चन आने वाले, तीनों टाइप का बंदा मैं यहां पे बता रहा हूं कौन है, जरा सुन लो पहले। पहला क्वेश्चन डेंसिटी के ऊपर जो गारंटीड आने वाला है। दूसरा question packing efficiency with radius edge length वाला क्वेश्चन, चांसेस बहुत ज्यादा रहेंगे। और तीसरा क्वेश्चन जो आउट हो रहा है आपके लिए वो रहेगा नंबर ऑफ एटम या फिर number of unit cell in x gram. तो अगर कभी पूछ दिया कि नंबर ऑफ एटम्स बताओ, ध्यान से देख बच्चे, नंबर ऑफ पार्टिकल्स या फिर आ गया एटम्स, तब सर हम क्या करेंगे, क्या करेंगे? देखो यहां पर एक्स मतलब होता है मास जो दिया जाएगा, एन मतलब जो पार्टिकल्स रहेगा, जो भी आपको बोला, बोला जाएगा, rho into A cube, N मतलब जिस पार्टिकल में है, मतलब बीसीसी में कि एससीसी में, इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो आपको जो नंबर मिलेगा वो उतने ग्राम में पार्टिकल या एटम मिल जाएगा। समझ में आया? उतने ग्राम में पार्टिकल या एटम मिलेगा। और दूसरा ये बोल रहा है आपसे कि अगर आपको नंबर ऑफ यूनिट सेल चाहिए कि भाई कितने यूनिट सेल आएंगे इसके अंदर, बस इस एन को हटा देना, x upon rho A cube आ जाएगा आपका नंबर ऑफ यूनिट सेल। क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? बोलो, एकदम क्लियर है? यहां पर बैठा हर एक बच्चा एकदम क्लियरिटी में जी रहा है। सर इसका पीडीएफ मिलेगा, एकदम पीडीएफ मिलने वाला है all about chemistry app के ऊपर, स्टडी मटेरियल के अंदर, EKLAVYA BATCH के अंदर हम डाल देंगे। समझ में आया? समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट है किसी को? तो क्या आप एकदम फॉर्मूले को लेकर क्लियर, एकदम हर एक बच्चा एकदम क्लैरिटी में जी रहा है कि सर कोई दिक्कत नहीं आ रही हमको, कोई कंफ्यूजन नहीं है, हर एक चीज एकदम क्लियर है। बोलो, क्या फॉर्मूले को देखकर कोई कंफ्यूजन हो रहा है? अगर मैं मॉरल ऑफ द स्टोरी बोलूं कि सर कौन कौन से फॉर्मूले हमको याद करने हैं, फिर से देख लो, फिर से देख लो बच्चे, शॉर्टकट में, एकदम एकदम शॉर्टकट में। फिजिकल मतलब formula, simple, without formula physical में तुम्हें कुछ मिलने वाला नहीं है। पहला क्वेश्चन, डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है सर? नाम अपॉन नाव, वी मतलब वॉल्यूम। दूसरा आपको रिलेशन बताना है, एससीसी रेडियस क्या होता है? A by two. BCC radius क्या होता है? Root three by four A. FCC radius क्या होता है? R equal to root two upon four A. दिखाई दे रहा है? Yes sir. नंबर थर्ड जो काफी इंपॉर्टेंट है, नंबर ऑफ एटम या पार्टिकल्स किसको बोलेंगे? नंबर ऑफ एटम्स या पार्टिकल्स, तो X N rho A cube. Number four sir unit cell कैसे निकालते हैं? Number of unit cell simple है, एन को गायब कर दो, कोई डाउट? और एक और फॉर्मूला याद रख लो कि अगर हमको जनरल पूछा गया कि सिर्फ डेंसिटी बताओ तो भाई ये भी याद रखना कि density equal to mass upon volume भी होता है। कभी कभी मास दिया जाएगा, एज लेंथ दे देंगे, बोलेंगे डेंसिटी बताओ, तो एज लेंथ से वॉल्यूम निकाल लेना, मास दिया यूनिट सेल का, डिवाइड कर दो, बन जाएगा answer, density equal to mass upon volume. बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? क्या बात है, क्या बात है भाई, लाइक ठोकते रहो एकदम जबरदस्त तरीके से। अगर यहां पर 5000 लोग इस समय देख चुके हैं और लाइक मात्र 1200 चल क्या रहा है यार मार्केट में। यस, चलो बढ़ते हैं अब क्वेश्चन की तरफ, उस क्वेश्चन की तरफ जिसके चांसेस बहुत ज्यादा होंगे आने के, बहुत ही ज्यादा होंगे। एवरीवन इन रेडी पोजीशन, क्या हर एक बच्चा एकदम रेडी पोजीशन में है? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, ओ भाई जल्दी से बोल जरा, जल्दी से बोल, एकदम क्लियर है, एकदम राइट पोजीशन में सब लोग। चलिए ये क्या है सर, थोड़ा सा आपको यूनिट कन्वर्जन दिखा रहा हूं जो इस चैप्टर में बहुत ज्यादा कंफ्यूज करते हैं। सर ये क्या सीन है, क्या ऐसा कुछ भी आता है? जी हाँ, नंबर ऑफ यूनिट सेल आपका अगर इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम की बात करेंगे तो वॉल्यूम जो दिया जाएगा वो और ए क्यूब का जो वॉल्यूम रहेगा, अगर उन दोनों को मैं डिवाइड कर दूं तो भी मुझे नंबर ऑफ यूनिट सेल मिल सकता है। कंडीशन अप्लाई, जब आपको वॉल्यूम ही वॉल्यूम दिया है बुक में, क्वेश्चन पेपर में वॉल्यूम वॉल्यूम ही दिया हुआ है, तब वॉल्यूम को डिवाइड करके क्या करेंगे, नंबर ऑफ यूनिट सेल निकालेंगे। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर इस चैप्टर से डील कर रहे हो तो सब आना चाहिए। मैं नीचे करके दिखाता हूं आपको। एक एंगस्ट्रॉम यूनिट जो होता है 10 का पावर माइनस टेन मीटर माना जाता है। क्या ये बात समझ में आई? अब मीटर को सेंटीमीटर में कैसे बनाएंगे, तो 10 का पावर माइनस टेन इंटू 10 का पावर 2 ले लिया तो सेंटीमीटर बन गया। सॉल्व करेंगे तो बन जाएगा 10 का पावर माइनस एट सेंटीमीटर। क्या ये कॉन्सेप्ट ऊपर वाला समझ में आया? ये कैसे दे दिया इसने? ऊपर का उसने क्या क्या डायरेक्ट दे दिया, वो सोच रहा है कि तुम टॉपर हो, उसको मालूम नहीं कि अपने तो ऐसे न्यूमेरिकल में डब्बे गुल है, है कि नहीं? तो ये कैसे आया समझ में आया? देखो ये वाला रिलेशन मैं यहां पे दिखा रहा हूं, ये ऐसे आ गया बच्चा। क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर है? क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर है? अब आगे देखो जरा, अगर मैं बोलूं कि सर पिकोमीटर में लेना है तब क्या होगा? एक पिकोमीटर, ध्यान दे बच्चे यहां पर पिकोमीटर का रिलेशन जरा देखो पहले। एक पिकोमीटर में 10 का पावर माइनस ट्वेल्व मीटर माना जाता है, माइनस ट्वेल्व मीटर बोलते हैं। मतलब कि अगर कहीं पर पिकोमीटर दिया है, मीटर में करना है, 10 का पावर माइनस ट्वेल्व लेना पड़ेगा। मीटर को सर सेंटीमीटर में लेना है तो 10 का पावर माइनस ट्वेल्व इंटू 10 का पावर 2 सेंटीमीटर आएगा, बिकॉज मीटर को हम करते हैं सेंटीमीटर में तो 100 से मल्टीप्लाई करते हैं। और अगर आगे मैंने सॉल्व कर दिया तो 10 का पावर माइनस टेन ये बन जाएगा सेंटीमीटर। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि एक पिकोमीटर में 10 का पावर माइनस टेन जनरली सेंटीमीटर होगा? समझ में आया? समझ में आया? ये जो मैं ब्रैकेट में डाल रहा हूं ना भाई, बहुत खास है ये, बहुत खास है ये। समझ में आ गया? कोई दिक्कत? एंगस्ट्रॉम का यूनिट और ये जो रिलेशन आया ये भी बहुत खास है, क्योंकि डेंसिटी 99% आपको ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में ही दिया जाता है। कोई दिक्कत? यस यस यस, बोलो। फुल मजा आया एकदम, फुल धमाल आया कि नहीं आया? बोलो एवरीवन, क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं? Yes sir, get ready for the most expected question. ये समझ लो कि इसके बिना ये करके जाओ भाई, बस और कुछ नहीं चाहिए आपको। मोस्ट expected MHT CET questions, most expected MHT CET questions की यहां पे शुरुआत हो रही है। तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ, तैयार हो जाओ। दिखाता हूं आपको, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर वन, और आपको एक एक बढ़िया वाला फील भी आएगा कि सर क्या बात है, क्या मेहनत हुई है इसके ऊपर। Yes everyone in the chat box, हंगामा मचा दो पहले, पहले एकदम फुल, एकदम जरा बोलते ना बवाल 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 मचा दो यार, ऐसा कहर लगना चाहिए एकदम धमाका। जल्दी से बोलो, what will be the right answer for this content? Everyone in the chat box, right answer क्या है बच्चा? दिमाग चला, आंसर बता फटाफट, उड़ा दे इसको, उड़ा दो पहले। चैट में आंसर बोलो, चैट में आंसर बोलना है भाई। क्वेश्चन मैंने आपके लिए दिया है, आंसर आपको देना है, फटाफट दो जल्दी से। यस यस यस, देख लो यहां पर, यस, एक्सपेक्टेड, एक्सेप्टेड, एक्सेप्टेड, एक्सपेक्टेड नहीं, यस, चांसेस बहुत ज्यादा ऐसे क्वेश्चन आने के। चलिए, what is the density of crystal if an element having BCC structure and edge length of unit cell is 400 picometer? Oh my god, molar mass दिया है 170 ग्राम पर मोल और हमको यूनिट में लिखा है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन ध्यान दो यहां पर, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ग्राम पर सेंटीमीटर माइनस क्यूब होता है, इस तरह से दिखा दूं मैं आपको। पहला जो इंपॉर्टेंट चीज आपके लिए आ रहा है, इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से पढ़ो। यहां पर सर पिकोमीटर दिया है, यहां पर पिकोमीटर दिया है, जबकि हमको आंसर में ग्राम सेंटीमीटर का रिलेशन दिख रहा है। तो पहला क्वेश्चन है कि मुझे कन्वर्ट करना पड़ेगा किसको, मुझे पिकोमीटर को सेंटीमीटर लेना पड़ेगा। क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? फिर से देख बच्चे, फिर से देख जरा। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं क्या करने वाला हूं, मैं पहले बोलूंगा कि मेरे पास 400 पिकोमीटर है सर एज लेंथ। तो मैंने क्या किया, इसको कन्वर्ट कर दिया 400 इंटू टेन का पावर माइनस टेन सेंटीमीटर। मैं नहीं बोल रहा हूं, मैं नहीं बोल रहा हूं, मेरा फॉर्मूला बोल रहा है। देखो यहां पर एक पिकोमीटर में टेन का पावर माइनस टेन सेंटीमीटर, कैसे हमको याद है पहले से, एक पिकोमीटर में टेन का पावर माइनस टेन सेंटीमीटर। समझ में आया अभी? आप समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया सर। तो ये बोलो क्या बन गया, फोर इंटू टेन का पावर टू, टेन का पावर माइनस टेन बन जाएगा टेन का पावर माइनस एट सेंटीमीटर। क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? बोलो समझ में आया सबको? मैंने क्या किया, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? अब देख बच्चे, ये तो हमने कन्वर्ट किया ए वाले पार्ट को। अब हम बोलते हैं कि सर डेंसिटी निकालने का फॉर्मूला एक्चुअल में क्या होता है, तो density equal to N into M upon N A into A cube, ये मेरा फॉर्मूला है। सर एन कितना है, पढ़ बच्चा क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या था, बीसीसी बोला है सर, बीसीसी बोले तो बीसीसी बोले तो एन इक्वल टू टू, सबको याद होगा अच्छे से। यस सर। मोलार मास बोले तो एटॉमिक मास, मोलार मास कितना दिया है 170, फोड़ दो सीधा, फोड़ दो यहां पर, कोई दिक्कत नहीं है। एन ए बोले तो एवोगैड्रोस नंबर कितना बोलेंगे, सिक्स इंटू टेन का पावर twenty three, six point zero two two मत लेना भाई, बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, चुटकियों में सॉल्व करना है न्यूमेरिकल को, टाइम वेस्ट नहीं करना है अपने को। Into A cube, A cube बोले तो चार, फोर इंटू टेन का पावर माइनस एट का क्यूब। बोलो समझ में आया कैसे फोड़ना है क्वेश्चन को? सर ऊपर वाला क्या बन जाएगा, ऊपर वाला हमेशा कट कर देते हैं, टू थ्री सिक्स हो गया, इसको तीन से कट करो, तीन पच्चीस पंद्रह, दो आ गया, तीन छक अट्ठारह, फिर दो, फिर तीन छक अट्ठारह, मतलब फिफ्टी सिक्स पॉइंट सिक्स आ गया। रहने दो जो आ रहा है रहने दो। टेन का पावर ट्वेंटी थ्री इंटू ये कितना आ गया भाई, चार चौका सोलह चौका चौसठ आ गया सर। और ये कितना आ गया, टेन का पावर ट्वेंटी थ्री, टेन का पावर ट्वेंटी फोर बन जाएगा टेन का पावर माइनस वन। क्या ये बात समझ में आई? बहुत अच्छे से समझ में आ गई। अब क्या करेंगे सर, अब हवन करेंगे। देखो यहां पर इस टेन को ऊपर लेके चले जाओ तो बोलो क्या मिल गया, फाइव सिक्स सिक्स बन जाएगा। नीचे क्या हो गया, देखो ये बंदा जा चुका है पूरा बाहर का बाहर, इसको हटा दो भाई, एक का इसका काम तमाम हो चुका है, इसका काम तमाम हो चुका है। समझ में आ रहा है? देखो देख बच्चे यहां पर ये मिल गया 56.6, ये मिल चुका है आपके लिए, सिर्फ वन बचा क्योंकि ये वाला पूरा मैंने यूज कर दिया। देखो ये वाला पूरा पार्ट और इसका जो 24 था वो मैंने पूरा यूज कर लिया, तो टेन का पावर माइनस वन बचा, तो यहां पर सिर्फ वन बचेगा। इसको ऊपर भेजा तो बन गया 566 और नीचे बन गया 64। क्या ये बात समझ में आई? अब एक अंदाजा लगाना कितना आंसर आएगा। देख जरा, अगर इसको 10 बार करेंगे, इसको अगर मैं कट करूंगा ना दो से, तो दो से कट गया तो 32 आ गया, इसको दो से कर, दो चौका आठ, एक मिनट जरा, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, दो तीन छह, फिर इसको किससे करेंगे, इसको 32 से कट कर दो। चलो 283 को हमने 32 से कट किया, let's hope for the best. 32 से करेंगे तो कितना आएगा, तीन नवा सत्ताईस आ रहा है, 9 के आसपास आएगा। अब 9 के आसपास दो आंसर है, या तो सी या तो डी। अब जरा करके देखते हैं ना, एक्चुअल में करके देखते हैं, 9 से करके देखते हैं, नौ दुनिया अठारह को आठ, कह रहे क्या नौ तो सत्ताईस एक अट्ठाईस, सर ये ज्यादा हो गया, 9 से लेने पे 288 आ रहा है, मतलब ये 8 पॉइंट समथिंग आएगा। ओ माय गॉड, चुटकियों में सॉल्व होता sum. Right answer number D. बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? राइट आंसर नंबर डी। बोलो मजा आया? बोलो कोई डाउट है? राइट आंसर हो गया यहां पर, इसको कट करेंगे, आंसर आएगा 8.8। राइट आंसर हो गया 8.8 ग्राम पर centimetre cube is the correct answer. Yes, देखो मजा इसी में कि जब आप सॉल्व करते हो, बच्चे को ना रियल में दिखना चाहिए हो क्या रहा है, रियल में दिखना चाहिए। पहले से सोल्यूशन पुट कर दिया, अंडरलाइन कर दिया, मजा नहीं है उसके अंदर, समझेगा नहीं आपको कि क्या चल रहा है यहां पर। यह समझा कैसे किया मैंने, कोई दिक्कत है किसी को? आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। मैं थोड़ा थोड़ा टाइम दे रहा हूं आपको ताकि बहुत सारे बच्चे चाहते हैं कि सर हम खुद से ट्राई करें, इसीलिए थोड़ा सा फ्यू सेकंड आपको मैं समय दे रहा हूं कि जो बच्चा मेरे साथ बैठा होगा, जो बच्चा मेरे साथ बैठा होगा वो यहां पर फोड़ देगा। सर एवोगैड्रो नंबर क्या है? एन ए का वैल्यू होता है, यहां पे मैं लिख देता हूं आपके लिए, एन ए का वैल्यू होता है सिक्स इंटू टेन का पावर ट्वेंटी थ्री, ये लेने का एग्जाम में।
समझा? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, what is the volume of a unit cell of a metal if it's exist in a simple cubic structure with edge length 3a? मेरे ख्याल से ये तो सबसे इजी हो गया सर, ये तो काफी इजी लग रहा है। Volume of one unit cell बोला है। अब वन यूनिट सेल का क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल क्या होता है जरा बोलो। तो अगर मैं रफली बोलूं तो वॉल्यूम का वैल्यू होता है ए क्यूब, इस तरह से। अब हमको बोला है थ्री ए, थ्री ए बोला, लेकिन यहां पर सेंटीमीटर में बात कर रहा है, तो एक काम करते हैं ना हम लोग, थ्री इंटू टेन का पावर माइनस टेन मीटर, इसको ले लेते हैं सेंटीमीटर में, थ्री इंटू टेन का power minus ten into ten का पावर टू सेंटीमीटर, मतलब मॉरल ऑफ द स्टोरी हो गया थ्री इंटू टेन का पावर माइनस एट सेंटीमीटर। क्या ये बात समझ में आई? बिल्कुल आई सर। ए क्यूब बोला है तो इसी को ले लो भाई, थ्री इंटू टेन का पावर माइनस एट का पावर क्यूब ले लो। सर कितना आएगा? तीन तीन नौ तीन सत्ताईस आ गया, सत्ताईस इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी फोर। ऐसा कुछ दिख रहा है क्या? वही आंसर होगा सर। सत्ताईस तो दिख रहा है, लेकिन यहां पर ट्वेंटी फोर नहीं दिख रहा, ट्वेंटी थ्री दिख रहा है, और यहां पर भी सत्ताईस का कुछ पता नहीं, ऊपर नीचे कर दिया है। एक काम करते हैं, इसको हम लोग टेन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। ऊपर नीचे मैं टेन से मल्टीप्लाई करता हूं ताकि हमारा काम आसान हो जाए। तो डिवाइड करने पे बोलो ये कितना आ गया, टू पॉइंट सेवन आ गया, और ऊपर इनका इनका मल्टीप्लाई करें तो कितना आ गया, टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री आ गया। अब बताओ कौन सा आंसर मैच हुआ? Sir right answer number D match हो गया। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? क्या कोई दिक्कत हो रही है किसी को? क्या कोई कंफ्यूजन है? क्या कोई कंफ्यूजन है? एकदम जबरदस्त कंसेप्ट चल रहा है, ट्रस्ट कर बच्चे, बहुत धमाल है ये। आपको भले ही लग रहा है सर बहुत इजी लग रहा है, लेकिन ये सब ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, ऐसे ही क्वेश्चन आपको आने वाले हैं, ध्यान देना इस बात को, ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं, इस बात का ध्यान देना। चलेगा। What is the radius of metal atom when it crystallizes in BCC structure? देखो बीसीसी वर्ड यहां पर स्पेसिफाई कर दिया है, बीसीसी बोला है, structure having edge length of unit cell 400 picometre. क्या हमको आंसर पिकोमीटर में दिया है? नहीं सर। क्या हमको आंसर पिकोमीटर में दिया है? नहीं सर। अगर आंसर पिकोमीटर में नहीं दिया है तो हमें पिकोमीटर को बदलना पड़ेगा, हमें पिकोमीटर को बदलना पड़ेगा। अगर यहां पर पिकोमीटर होता तब इसको चेंज करने की जरूरत नहीं थी। समझ में आया क्या करना है? दिमाग चलाना आपको एग्जाम के टाइम पे। अब पिकोमीटर को बदलना है नॉर्मल, तो 4.9 इंटू टेन का पावर माइनस एट सेंटीमीटर। हमने पीछे से प्रैक्टिस किया तो हमको मालूम है टेन का पावर माइनस एट करने का, और जो नंबर रहेगा उसको क्या करने का, एक प्लस के डेसिमल पे ले लेने का। अब हम क्या करेंगे, बीसीसी के लिए फॉर्मूला यूज करेंगे। रेडियस का formula R equal to root three upon four A. बोलो समझ में आया सर? रूट थ्री कितना होता है, one point seven three two into A कितना है सर, फोर पॉइंट नाइन इंटू टेन का power minus eight divide by four ले लिया। सर इतना सारा लिखना जरूरी है क्या? पहले हम आंसर देख लेते हैं। बारह, पैंतालीस, पचहत्तर, साठ, तो इतना बड़ा वेरिएशन दिया है ना, हम अब नेग्लेक्ट करना शुरू करेंगे। देख बच्चा यही मजा है, यही मजा है MHT-CET का, इधर से खेलना होता है। बहुत से लोग बोलते हैं अरे घिसाई कर, अरे पढ़ाई कर, अरे बच्चा तेरे पास ये नहीं रहेगा ना तो बहुत मुश्किल होने वाली है, तू ये नहीं चलाएगा ना तो बहुत मुश्किल होने वाली है। इसीलिए सबसे पहला काम है कि कम समय में कैसे निकालना, वो ट्रिक समझना है।
वो ट्रिक को समझाना यहां पर जिम्मेदारी है मेरी। मतलब सर क्या मैं यहां पर 1.73 पूरा लिखूंगा? नहीं यार, 1.7 ले बस हो गया। 4.9 डिवाइड बाय 4, क्या मैं इसको 4.9 को 5 ले लूं? क्या बोल रहे हो सर, इतना ज्यादा तामझाम, ये तो बड़ा चुटकी में कर दिया आपने। सत्रह पचे कितना होता है? सत्रह पचे पचासी के आसपास होता है कुछ, बराबर। जरा चेक कर लो, सत्रह पचे पचासी होता है क्या? सोलह पचासी, सत्रह पचे पचासी, बराबर। डिवाइड बाय चार कर दिया, चार दूनी आठ, टू पॉइंट समथिंग। कौन सा आंसर आ रहा है सर? ऐसा तो कोई आंसर ही नहीं दिख रहा है। ये क्या हो गया? वापस देखते हैं, रेडियस ऑफ अ मेटल बोला है। वापस देख बच्चा, वापस देख जरा, फिर से देख जरा एक बार, कहीं तो गलती हुई है। कहां हुई है सर गलती? इधर देखो जरा, R equal to root three into A upon four. हम बोलेंगे रूट थ्री का वैल्यू 1.73 तक ले लो, ए का वैल्यू हमने डालना भूल गया यहां पर, 4.9 इंटू टेन का पावर माइनस एट कौन करेगा? ऐसे काम नहीं चलने वाला है। ये देख बच्चे, क्या ये समझ में आया? क्या ये समझ में आया? अब बोलो राइट आंसर क्या होगा? देख बच्चे, चुटकी में खत्म होगा, देख जरा तू। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं, हमको सब सेंटीमीटर में दिया है, यस सर, टेन का पावर माइनस एट निकाल लें, बिल्कुल निकाल लेते हैं। अब इसको सिर्फ सॉल्व करो, अगर मैं इसको और इसको कट करूं, मतलब ये लगभग पांच के आसपास आ रहा है। पांच डिवाइड बाय चार करना बच्चा, चार एक कम चार, फिर चार दूनी आठ, चार बच्चा, मतलब 1.25 के आसपास आ रहा है। कितना आ रहा है बच्चा? 1.25 के आसपास आ रहा है। यहां पर जरा देखते हैं, 1.25 नियर अबाउट और 1.73, अगर इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो नियर अबाउट कितना आ रहा है, जरा चेक करो कितना आ रहा है बच्चे, जल्दी से बोलो इसका आंसर कितना आ रहा है। दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। किसी ने सॉल्व किया? अरे क्या किसी ने सॉल्व किया? यस सर, यस सर, बोलो बोल बच्चे। 12 और 17, अगर मैं रफली भी ले लेता हूं, 12 इंटू 17, मेरे ख्याल से हम आंसर के बहुत नजदीक है भाई। दो सत्ते चौदह को चार, कैरी गया वन, सात एक कम सात एक आठ, बारह दो एक। अरे सर क्या बोल रही पब्लिक, टू पॉइंट समथिंग आ रहा है सर, मार्क करो बिंदास। टू पॉइंट समथिंग, टू पॉइंट फोर नहीं, टू पॉइंट समथिंग। अच्छा यहां पर मैं टू पॉइंट देखना भूल गया था, मुझे लगा बारह पैंतालीस और ये आंसर है, ठीक है, फिर चलेगा। 2.12 आ रहा है, बोलो समझ में आया? 2.1 आ गया तो काम खत्म, आगे दौड़ने भागने का नहीं, समझा क्या? 2.1 आ गया ना, काम खत्म, आगे ये नहीं बोलेगा सर 2.4 आया तो 2.5 आया तो नहीं, इतना चलेगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए, इसके आंसर लिख दो यहां पर, आंसर लिख दे बच्चे, 2.1 आ गया मेरा आंसर, ये हमारा पर करेक्ट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। देखो यहां पर भी 10, 20, 28, 30, तो रेंज है, काफी रेंज है बच्चे, मतलब ऐसा नहीं कि सर तुरंत 10 के बाद 12 आ गया। अगर ऐसा आंसर आता है ना तो आप थोड़ा सा नेग्लेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, नेग्लेक्ट करना अलाउड है। नेग्लेक्ट करना क्या होगा बच्चा, अलाउड होने वाला है। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा, फटाफट दिमाग चलाओ, चुटकियों में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दो। कैसे करेंगे सर? अरे बोला है calculate the density of metal, इधर लाइन ड्रॉ कर दिया, डेंसिटी का फॉर्मूला लगा दो, नाम अपॉन नाव। बोलो ये बात समझ में आई? लेकिन यहां पर कुछ लिखा हुआ है, to a unit cell having volume, oh my god, इसने तो हमारा आधा टेंशन ही दूर कर दिया, क्योंकि ए क्यूब निकालना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है, ए क्यूब निकालना रियल में डिफिकल्ट है। तो मैंने क्या किया फिलहाल, मैंने क्या किया, यहां पर क्वेश्चन को पढ़ रहा हूं। Calculate the density of a metal with a molar mass this much when crystallizes to this much having 4 atom. दिखाई दिया, मतलब इधर पे आ गया 4 एटम। मोलार मास कितना है भाई, पढ़ जरा क्वेश्चन। मोलार मास है 192.7, इसको ले लो 6 इंटू टेन का पावर 23, इसको ले लो यहां पर 64 इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री। क्या बात है सर, 4 से कट गया सीधा आ गया 16। ये ले लो 192.7 डिवाइड बाय 6 इंटू, देख बच्चे यहां पर ये सब शॉर्टकट है, ये सब इतना तामझाम करने का नहीं, बोर्ड का न्यूमेरिकल है, तेरा कोई वर्किंग नहीं देखने वाला है। सर मेरा वर्किंग देखने वाले क्या कोई, मैं बहुत सजा के लिखता हूं, सुंदर सुंदर लिखता हूं, अरे कुछ मतलब नहीं है, कुछ मतलब नहीं है। यहां पर वर्किंग के पीछे भागो मत, ये सब माइंड में करने का। 10 का पावर 23, 10 का पावर 20 माइनस 23 बन गया 10, ऊपर डाल दो, ऊपर डाल दो, 10 ऊपर आ गया। अब क्या बचा, 6 बचा और 16 बचा, समझा क्या? इधर आ गया 1297 डिवाइड बाय क्या सर, डिवाइड बाय 16 छक्का 96 कर दे बच्चे डायरेक्ट। अब इसको 1297 को 96 से डिवाइड करो। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया मैंने क्या किया? कोई दिक्कत, कोई डाउट? चेक कर बच्चे, मैं इसको अभी चुटकियों में कर सकता हूं, मैं इसको ना चुटकियों में कर सकता हूं। अगर मैंने, मेरे पास अगर दिमाग है थोड़ा बहुत भी, 96 लगभग लगभग 100 के बराबर है। देखो यहां पर ये 96 है, 96 को अगर मैंने 100 ले लिया, 100 ले लिया तो मेरा आंसर कितना आएगा, 19.27 आ जाएगा। बोलो ये बात समझ में आई? बोलो ये बात समझ में आई? लेकिन हमको यहां पर बोला है 96, मतलब अगर नंबर छोटा है तो ये जो वैल्यू आएगी वो थोड़ी सी बड़ी आनी चाहिए, मतलब 90 से थोड़ी बड़ी कौन दिख रही है आपको आंसर में मार्क कर दो। सर 20 दिख रही है तो टेंशन क्यों ले रहा है यार, मार्क करके आगे निकलना, क्यों टाइम वेस्ट करेगा। मालूम पड़ा तो 96 से वहां पे डिवाइड करते फिर रहा है, 96 से डिवाइड करेगा भाई तेरे 5 मिनट जाएंगे, तेरे को 5 मिनट याद रख। और लॉग टेबल से तो और 5 मिनट लेगा तू लॉग टेबल ढूंढने के लिए। भाई स्क्रीन पे लॉग टेबल किधर है सर, लॉग टेबल नहीं मिल रहा है। फिर हाथ ऊपर करेगा, एग्जामिनर आएगा तेरे को खोल के देगा लॉग टेबल इधर पे है, उसमें तू टाइम पास मत करना, ट्रिक लगाना, अप्लाई करना, दिमाग चलाना, दिमाग चलाना, यही चीजें होती है MHT-CET में। आपको कम समय में चीजों को हैंडल करना है। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि तुम्हें आ रहा है, इंपॉर्टेंट ये है कि तुम्हें कम समय में आ रहा है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। समझा कैसे फोड़ना है क्वेश्चन को? अगला question, calculate the edge length of unit cell. Oh my god, edge length वाला क्वेश्चन आता है ना, खुशी के मारे एकदम बोलते हैं ना आंखों से आंसू निकलते हैं, क्योंकि एज लेंथ का क्वेश्चन कितना इजी होता है sir. Unit cell of a metal which forms a simple cubic lattice structure. क्या बोला इसने, फिर से सुनो जरा।
Which form simple cubic lattice structure. Radius आपका दिया हुआ है दिस मच। अब हमको यहां पर क्या बोला है, सिंपल वाला बोला है। क्या बोला है, सिंपल। हमने कुछ पढ़ा हुआ है, आर जो होता है सर ए बाई टू होता है। आर क्या होता है, ए बाई टू होता है। हमको जो रेडियस दिया है ना, एज लेंथ पूछ रहा है, तो टू इंटू आर कर दो, two into two into ten का पावर माइनस एट, मतलब चार इंटू टेन का power minus eight centimetre is the answer. बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? नंबर ए आंसर एकदम करेक्ट है। बोलो कुछ जा रहा है दिमाग में? कुछ दिमाग में जा रहा है? अरे सर क्या बात है, क्या बात है, यस। चलो आगे बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की तरफ। अगला कंसेप्ट आपके लिए चमचमाता हुआ, calculate the density of metal that forms BCC बोला है। क्या बोला है? बीसीसी बोला है। एक डेंसिटी ऑफ अ मेटल बताना है जो बीसीसी फॉर्म करता है, ठीक है। डेंसिटी आ गया मतलब खुश हो जाने का कि सर वो बेसिक सा फॉर्मूला लगने वाला है। मैं बोलूंगा यस बिल्कुल सही। आगे जरा देखो, आगे जरा देखो, लेकिन बीसीसी में एन का वैल्यू तो मिल गया सर, एन इक्वल टू टू होता है। Crystal structure of edge length भी दिया हुआ है, 72 gram of this metal contain this much atom. यही चीज यहां पर कंफ्यूज करती है तुम्हें कि 72 ग्राम बोला है इतने एटम के लिए। बोल बच्चे अब हम क्या करने वाले हैं, क्या मैं यहां पर थोड़ा सा दिमाग चला लूं अपना? अगर मैं इसको एक पैटर्न के थ्रू भी कर सकता हूं, अगर मैं अपना दिमाग चलाऊं तो डेंसिटी इक्वल टू, देखो जरा यहां पर नाम अपॉन नाव बराबर है, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? और इसको अगर तुम ध्यान से देखोगे तो ये आपको दो दिया हुआ है, देखो एन इक्वल टू टू आ गया। मोलार मास जो है कि आपका मिसिंग हो रहा है, लेकिन उसने एक हिंट दे दिया है 72 gram contain this much atom. मतलब क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं जैसे हम बोलते थे, जैसे हम बोलते थे कि 16 ग्राम पर मोल, मोल मतलब सिक्स इंटू टेन का पावर 23 एटम, मतलब 16 ग्राम हमारा मास होता था इतने एटम में। वैसे ही यहां पर मोलार मास को घुमा दिया है, बोल रहा है कि 72 ग्राम, मतलब यहां पर आ गया 72, और एवोगैड्रो नंबर की जगह पे हम डाल देंगे 8.4 इंटू टेन का पावर 23। समझ में आया? ये नया कंसेप्ट है, इसी कंसेप्ट की मैं बात कर रहा हूं, इसी कंसेप्ट की मैं बात कर रहा हूं। जो बच्चा पूछ रहा है ना मुझे कि सर मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि नए वाला क्वेश्चन कैसे आएगा, देख बच्चा यही आने वाला है। एनए की वैल्यू यहां पर चाह कर भी तू सिक्स इंटू टेन का पावर 23 नहीं ले सकता, चाह कर भी तू सिक्स इंटू टेन का पावर 23 नहीं ले सकता। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट? मैंने क्या बोला समझ में आया? वापस से देखो, वापस से देखो, ये कंसेप्ट जो समझ गया ना भाई वो समझ लो गारंटेड है कि इस तरह के क्वेश्चन शिफ्ट में छपने वाले हैं, पेपर आउट हो रहा है। फिर से देख बच्चा, यहां पर डायरेक्टली एवोगैड्रो नंबर यूज नहीं होने वाला है, यहां पर डायरेक्ट एवोगैड्रो नंबर यूज नहीं होगा। तो क्या करेंगे सर? तो हम बोलेंगे डेंसिटी इक्वल टू नाम अपॉन नाव। ये समझ में आ गया? Yes sir. एज लेंथ कितना दिया है? ए कितना दिया है बच्चा? 288 दिया है।
288 पिकोमीटर, इसको बोलेंगे 2.88 इंटू टेन का पावर माइनस एट सेंटीमीटर। ये एकदम याद करके जाओ, इसका एक क्यूब भी याद कर लो। 288 इंटू टेन का पावर माइनस एट का अगर हम क्यूब करेंगे ना, देखो 3.36, ठीक है, 2.88 बड़ा फ्रीक्वेंट होते हैं जो हमेशा पूछा जाता है, हमेशा पूछा जाता है। 2.88 का नियर अबाउट मेरे ख्याल से 35 या 37 कुछ तो आता है, ठीक है, एक बार चेक करके देख लेना कितना आ रहा है, ठीक है, इसके आसपास कुछ तो आता है, चेक करके हम देख लेंगे। चलो अब क्वेश्चन आने वाला है कि सर एन कितना है, एन बच्चा दो ले ले, मोलार मास की जगह पे बहत्तर रख दे, इसकी जगह पे, इसी की मैं बात कर रहा हूं, इसी की मैं बात कर रहा हूं, एट पॉइंट फोर इंटू टेन का पावर ट्वेंटी थ्री ले लो, और यहां पर आ गया थर्टी सेवन इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी फोर, अप्रोक्सीमेटली इतना आता है। बोलो समझ में आया, बोलो समझ में आया? यस, एक बार चेक कर लो, two point eight eight, two point eight eight into two point eight eight into two point eight eight चलेगा? एक बार चेक करके देखो, मैं एक रफली बता रहा हूं भाई, तीन तीन का नौ तीन सत्ताईस, अच्छा ज्यादा हो गया, सॉरी मैं चार का समझ रहा हूं। तीन का कितना होता है भाई, तीन का देखो कितना होता है, तीन तीन का नौ तीन सत्ताईस, और टू पॉइंट एट का फिर कम आएगा, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के आसपास आएगा। माई फॉल्ट, माई फॉल्ट, इसका क्यूब ले लो, क्योंकि तीन कितना होता है, तीन तीन का नौ तीन सत्ताईस, तो इसका तेईस चौबीस के आसपास आएगा, ठीक है, इस बात का ध्यान देना। चलो अब यहां पर पुटअप कर बच्चा, पुटअप कर, तेरा आंसर रेडी है, तेरा आंसर तैयार खड़ा है, देखना तू सही पहले, देख जरा यहां पर, देख जरा यहां पर कैसे करेगा। हमारा पहले आंसर देख लो, 9.5, 9, 7.9, 7.1, 8.6, मतलब काफी नजदीक आ रहा है, तो हम यहां पर तुक्केबाजी नहीं कर सकते। क्या मैं तुक्केबाजी कर सकता हूं? नहीं कर सकते, तुक्केबाजी नहीं चलेगी। यस, यहां देखो जरा, अगर मैं एक रफली देखूं क्या कर सकते, दो से कट कर दूं पहले इसको, मैं दो से कट करके देखते हैं कितना आ रहा है। दो से कट कर दिया तो दो चौका आठ, दो दूनी चार, चलेगा। ऊपर आ गया 72, नीचे आ गया 4.2 इंटू ये वाला बंदा और ये वाला बंदा सॉल्व किया तो आ गया 10 का पावर माइनस वन, ऊपर जाकर 10 का पावर वन बन जाएगा। अब बच गया नीचे 23। समझ में आया क्या, ये बात क्लियर है? अब इसको, इसको सॉल्व कर दो, इजी लग रहा है। 2.1 आ जाएगा, इसको करेंगे तो कितना आएगा, 36 आ गया, मतलब ऊपर आ गया 36, मतलब 360, और इसको, इसको मल्टीप्लाई कर दो, इसको 2 ले लो ना यार, तेईस दूनी कितना होता है 46, सिंपल एकदम, तेईस दूनी छियालीस, देखो ना 2 ले लेंगे तो तेईस दूनी छियालीस। अब 360 को 46 से डिवाइड कर दो, सिंपल एकदम, 360 को ना 46 से डिवाइड करो, चलो बताओ कितना आ रहा है, चल बता बच्चे कितना आ रहा है, हमको तो पता चल रहा है लगभग लगभग कितना आ रहा है, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, जल्दी से बोलो, उड़ा दो इस क्वेश्चन को यार, इतना क्या टाइम वेस्ट कर रहे हो, इतना क्या टाइम वेस्ट कर रहे हो, एक रफली अंदाजा लगाओ कितना आएगा, 7 बार, 8 बार, 9 बार, चलो देखते हैं। 46 इंटू सिक्स ले लो, सता के छत्तीस को छह, कैरी गया तीन, छह चौका चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, बहुत कम आ रहा है। 46 इंटू एट ले लो, आठ छह अड़तालीस को आठ करेगा चार, आठ चौक आठ चौका बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, ये भी ज्यादा हो गया। देखो 3.8 लेने पर 368 आ रहा है, मतलब ये परफेक्ट 7 पॉइंट वाला आंसर राइट आएगा, 7 पॉइंट वाला आंसर राइट आएगा। अब 7 पॉइंट में दो बंदे आ रहे हैं, ओ माय गॉड, 7 पॉइंट में 7.9 भी आ रहा है, 7.18 भी आ रहा है, तो हमको अब मेहनत करना पड़ेगा। 46 इंटू सेवन कर लो, सात छह बयालीस को दो कैरी गया चार, ठीक है, सात चौका अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, मतलब 322 आ गया सर, 322 आ गया। डिवाइड करो, आ गया यहां पर 8, यहां पर 5 है तो यहां पर आ गया 3 0। कितनी बार जाएगा भाई चेक कर बच्चा, 380 आ रहा है। 380 मतलब ये लगभग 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 7-8 बार जाएगा क्या, जरा चेक करो, 7-8 बार अप्रोक्सीमेटली जाएगा क्या, चेक करके बता बच्चे, लगभग 7 बार या 8 बार जाएगा शायद से। तो डेसिमल के बाद लगभग 8 या 9 बार जाएगा, मतलब 7.9 के आसपास। आपका कितना आ रहा है, आप लोग का कितना आ रहा है 7.9, आप लोग का आ कितना आ रहा है वो पहले बताओ। आप लोग का आंसर रियल में कितना मिल रहा है। मैंने यहां पे 2.1 लिया, कहीं उससे फर्क तो नहीं पड़ेगा, शायद पड़ सकता है, क्योंकि ये 46 की जगह पर अगर 47 होता तो ये आंसर और कम आता। मैं जरा देख लेता हूं एक बार, अगर फर्क पड़ेगा तो हमारे वांदे हो जाएंगे, क्योंकि आंसर यहीं पे दोनों में, दोनों में क्लैश हो रहा है, इसमें और इसमें क्लैश हो रहा है। तो मैं एक काम करता हूं, थोड़ा सा जरा बोलते हैं ना, थोड़ा सा जरा हमको मेहनत और करनी पड़ेगी। मतलब 23 इंटू टू पॉइंट वन ले लो, ये बन गया 3 2, ये हो गया तेईस दूनी छियालीस, तीन चार दो आठ। अरे यार ये तो बहुत सारा फर्क आ रहा है यार, मैं इसको 46 समझा तो 48 आ रहा है, मतलब बहुत डिफरेंस है भाई। 360 को 48 से डिवाइड करने की बात कर रहा है ये बंदा, 360 को किससे डिवाइड करने की बात कर रहा है, 48 से डिवाइड करने की बात कर रहा है। थोड़ा सा देखो पॉइंट वन का फर्क लिया, पूरा आंसर हिल गया एकदम। चलो फिर से देखते हैं, 360 को 48 से डिवाइड करते हैं, ये तो मेरे ख्याल से 12 से कट जाएगा यार, 12 से कट करो जरा, बारह दूनी छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, सही बात है क्या, जरा चेक करो, बारह तिया, एक मिनट, बारह तिया छत्तीस ना, बारह तिया छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, अब कट कर बच्चे, अब कट कर सात चौक अट्ठाईस, फिर तीस से डिवाइड बाय चार करो, अट्ठाईस आ गया, दो जीरो पांच, चार पच्चीस बीस, सेवन पॉइंट फाइव, मतलब हाईएस्ट सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है। तो सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है मतलब सेवन पॉइंट नाइन तो नहीं आ सकता, क्योंकि नाइन तब आएगा जब बहुत ज्यादा रहेगा। सेवन पॉइंट वन, सेवन पॉइंट नाइन के बीच वाला आंसर आ रहा है फिलहाल। ये हमने कहीं पे कुछ नेग्लेक्ट किया है क्या, हमने कुछ नेग्लेक्ट किया है क्या, जरा चेक करो एक बार फिर से, इतना बीच मझधार में आंसर क्यों आ रहा है हमारा, क्या हमने कुछ नेग्लेक्ट किया, जरा चेक करो स्टार्टिंग से। एन ले लिया हमने, एन ले लिया, यस परफेक्ट, एम ले लिया 72, ये ले लिया हमने 8.4। अच्छा ये वाला आंसर हमारा वेरी नहीं हो रहा है, बराबर ना, ये हमने अप्रोक्सीमेट लिया है। 2.88 जरा सॉल्व करो कितना आ रहा है, 2.88 का क्यूब ले बच्चे, 2.88 का क्यूब लो कितना आ रहा है, जल्दी बोलो, 2.88 का क्यूब लो जल्दी बोलो कितना आ रहा है। यस 23 आ रहा है कि 24 आ रहा है, वो चेक करो, एक रफली रफली चेक करो, चैट में बोलो पहले 23 कि 24, 23 की 24, 20, इसका क्यूब 23 पॉइंट कितना बोला, 24 आ रहा है। अच्छा 24 आ रहा है, इसीलिए ये गड़बड़ हो गया, इसीलिए ये गड़बड़ हो गया। देखो मैं समय बचाना था, हमारा समय और चला गया, कोई प्रॉब्लम नहीं यार, समझना इंपॉर्टेंट है, प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। यस, मैंने एक धोनी का इंटरव्यू सुना था, बोला था भाई प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, अगर आप प्रोसेस में नहीं रहोगे तो फिर आप मुश्किल आपके लिए। चलो 24 लेके करते हैं, 24 लेके करते हैं, मजा आने वाला है एकदम जबरदस्त। यहां पे 24 कर दो। यस, मतलब अगर मैं अब सॉल्व नहीं भी करूं तो मुझे समझ में आ गया कि इसका आंसर परफेक्ट सी आएगा, बिकॉज जैसे जैसे नीचे का नंबर बढ़ता है वैल्यू कम होती चली जाती है, बराबर। तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है, आप तो इसको कट कर सकते हैं, हम लोग खड़े खड़े कर सकते थे। बारह छक बहत्तर, बारह दूनी चौबीस, क्या बात है, हमारा काम आसान था यार, हम फोकट टाइम, टाइम वेस्ट हो रहा था हमारा। और ये आ गया कितना, चार दूनी आठ, मतलब कितना आ गया भाई, अगर रफली जरा चेक करो, जरा चेक करो बच्चे, बारह दूनी चौबीस, बारह छक बहत्तर, ये तो परफेक्ट सॉल्व हो गया। इसको सॉल्व करो, दो से कट गया हमने तो आ गया 4.2, ये आ गया 4.2 इंटू टू, इसको फिर कट किया तीन आ गया, अब आ चुका है three divide by four point two, और ऊपर टेन भेज दो, मतलब ये बन गया thirty, thirty divide by four point two, दो से कट गया तो आ गया पंद्रह, इसको बोलेंगे 2.1। अब पंद्रह को 2.1 से बोला डिवाइड करने के लिए, दिखाई दे रहा है, ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो ऊपर बन जाएगा डेढ़ सौ, नीचे बन जाएगा इक्कीस। अब इसको डिवाइड कर दो, अगर आपको थोड़ा बहुत भी डाउट है तो इक्कीस सत्ते तो परफेक्ट जाएगा, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, ये आ गया तीन, ये जीरो जीरो जीरो, तो भाई ये 7.1 करेक्ट आंसर आ रहा है। वो तो मैंने पीछे ही देखा तो तभी समझ गया था कि जब हमने चौबीस लिया ना तभी समझ में आ गया कि सी आंसर आएगा, करेक्ट आंसर नंबर सी। बोलो समझ में आया, बोलो समझ में आया। Process is very important rather than anything, तो दिमाग में एकदम सेट करके चलो। बहुत नजदीक आंसर होने की वजह से हमको यहां पर नेग्लेक्ट करने का मौका नहीं मिल रहा है, बट आप प्लीज ये सब जरा पढ़ के जाओ अच्छे से, ये क्यूब व्यूब जरा ना बढ़िया से एकदम याद करके जाओ कि अगर ऐसा कुछ आ गया तो सीधा जगह पे फोड़ दो। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा चमचमाता हुआ, क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं? जल्दी बोलो, क्या आप तैयार हैं? Yes yes yes. Calculate the molar mass, कहानी में थोड़ा ट्विस्ट आ गया, of element having density this much, density दिया हुआ है, एज लेंथ भी दिया हुआ है, बट एक चीज सुन लो जरा, यहां पर ग्राम पर सेंटीमीटर है और यहां पर पिकोमीटर है, मतलब इस बंदे को हमको घुमाना पड़ेगा। तो ए आ गया 3.36 पिकोमीटर। आप लोगों से रिक्वेस्ट है इसका क्यूब पहले ही बना के रख दो, काम आएगा ही आएगा, गारंटी है। तो इसका क्यूब जरा मुझे बता दो कितना आ रहा है, जल्दी से जल्दी से क्यूब बताओ कितना आ रहा है। 3.36 इंटू टेन का पावर माइनस एट। इसका क्यूब बता बच्चे, जब तक मैं थोड़ा और कुछ दूसरा काम कर लेता हूं। दूसरा काम क्या है सर? एन एम नाम अपॉन नाव into A cube. Yes sir, N कितना है भाई? पढ़ो क्वेश्चन को। Calculate the molar mass of element having density this much and unit cell edge length of this much contain 4 atom. आगे लिख दिया 4 एटम, तो एन फोर आ गया। मोलार मास हमको पूछ रहा है, एन ए का पता नहीं, एन ए कितना है भाई जरा बोलो, एन ए कितना है बच्चा, एन ए कितना है सर नहीं दिया है तो लिखने का सिक्स इंटू टेन का पावर ट्वेंटी थ्री लिखने का, समझा?
ए क्यूब कितना आया? किसी ने सॉल्व किया? तीन तिरिक का नौ तिरिक सत्ताईस, सत्ताईस से काफी ज्यादा आएगा, थ्री पॉइंट थ्री कितना आया? Thirty seven point nine three. चलो thirty seven point nine three answer कितना आ रहा है? ठीक है, मतलब मैं थर्टी एट ले लेता हूं, थर्टी एट इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी फोर ले लेता हूं। ठीक है, बच्चे ने बोला मुझे तो मैंने ले लिया। तो हम ए क्यूब की जगह पे ले लेते हैं थर्टी एट इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी फोर। क्या ये बात समझ में आई? सर डेंसिटी कितना दिया है? लिखना बच्चे जो दिया है नाइन पॉइंट एट। क्या अब हम चीजों को अप्लाई कर सकते हैं? यस सर। यहां पर क्या लेने वाले हैं? एन हमको दिया है फोर, तो फोर ले ले बच्चे। अब हम यहां पर सॉल्व करने जा रहे हैं बहुत जबरदस्त तरीके से। बोलो यहां पर एम का फॉर्मूला क्या बन जाएगा? एम का फॉर्मूला क्या बन जाएगा बच्चा? देख जरा, एम इक्वल टू सबको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, nine point eight into six into ten का पावर twenty three into thirty eight into ten का power minus twenty four divide by four. समझ में आया? समझ में आया? अब क्या करेंगे, इसको और इसको सॉल्व करो, इसको और इसको सॉल्व करेंगे तो बन जाएगा nine point eight, nine point eight into six into three point eight, sorry thirty eight into ten का पावर माइनस वन आ गया, डिवाइड बाय फोर आ गया। चार से कट करो, कोई कटेगा क्या? चार से देखो, चार से कटेगा तो अच्छी बात है, चार से कटेगा नहीं कट रहा है, छोड़ दो। दो से कट करो, दो तीन छह, दो दूनी चार, दो से कट करो उन्नीस आ गया। क्या इतना समझ में आया? अब देखो जरा, उन्नीस तिया सत्तावन, nine point eight into fifty seven divide by ten कर देना बाद में। चलो मल्टीप्लाई करो, डिवाइड करो। अगर मैं रफली रफली देखूं ना तो मुझे फीलिंग तो आ रही है अच्छी खासी। आप बताओ आपको कितना आ रहा है? मुझे तो अच्छा खासा आंसर मिल रहा है, ऐसा लग रहा है मुझे मिल जाएगा। देखो अगर मैं थोड़ा बहुत भी दिमाग चलाऊं ना मुझे आंसर मिल जाएगा। आप बोलो कितना आ रहा है, पहले आप बोलो फिर मैं आपको बोलता हूं। ऐसे चुटकियों में सॉल्व करेंगे हम लोग। पहले आप बोल बच्चे, मुझे जो आंसर आ रहा है यहां पर बहुत सारे बच्चे धमाकेदार तरीके से बता रहे हैं आंसर। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। चलो हम जरा देखेंगे। देखो हमने कहीं पर कुछ नेग्लेक्ट नहीं किया, हमने जो भी चीजें ली है एकदम एक्यूरेटली लिया है। ये थोड़ा सा थर्टी सेवन पॉइंट नाइन समथिंग आ रहा था, बट ये कहां पे रही है? यहां पर है, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई किया हमने, चलेगा ठीक है, मतलब कोई इतना दिक्कत तो नहीं आ रहा है मुझे। चलो मल्टीप्लाई करके देखते हैं, उन्नीस या सत्तावन, नाइन पॉइंट एट। अगर मैंने इसको nine point eight into fifty seven ले लिया, दिमाग चला बच्चा, सात आठ छप्पन को छह कैरी गया पांच, दिमाग चला, सात आठ छप्पन को छह कैरी गया पांच, सात नौ तिरसठ, चौसठ पैंसठ छाछठ सड़सठ अड़सठ, अड़सठ आ गया, पांच आठ चालीस, जीरो कैरी गया चार, पांच नौ पैंतालीस, छियालीस सैंतालीस अड़तालीस उनचास, फोर्टी नाइन, छह आठ नौ छह पंद्रह को पांच एक, कितना आ गया भाई पांच, फिफ्टी फाइव पॉइंट इतना आ रहा है। इसको दस से डिवाइड किया तो आ गया fifty five point eight six आ रहा है। अब ये तो बड़ा कंफ्यूजन है यार, ये तो सिक्सटी के आसपास भी आ रहा है, फिफ्टी टू के आसपास भी आ रहा है, मतलब ये वापस से हमको गोल गोल घुमा दिया इस बंदे ने। तो ए क्यूब का राइट आंसर हमको लेना पड़ेगा फिर ऐसे केसेस में, ये शॉर्टकट नहीं चलने वाला यहां पर। ए क्यूब का राइट आंसर बच्चे ने क्या बोला था, थर्टी सेवन पॉइंट नाइन बोला था, मतलब हमको ये परफेक्ट लेना पड़ेगा फिर, क्योंकि ये आंसर ना बहुत क्लोज हो रहे हैं, ये आंसर बहुत क्लोज हो रहे हैं, ध्यान देना यहां पर। तो अगर मैंने यहां पर 37.9 लिया होता, अगर मैंने 37.9 लिया होता तब ये कितना आंसर आता, जरा सोचो, तब ये आंसर कितना आता बच्चे? दिमाग चलाओ आंसर बताओ, दिमाग चलाओ आंसर बताओ, जल्दी बोलो, तब ये आंसर कितना आता? फिर से देखो जरा एक बार, फिर से देख जरा, यहां पर कहीं तो मिस्टेक हो रहा है क्या, क्योंकि दोनों के बीच में आंसर आ रहा है। एक आंसर आता तो अपन समझ सकते थे, चलो भाई एक आंसर आ रहा है, दोनों के बीच में आंसर आ रहा है, थोड़ा सा रुक जाओ, प्रोसेस इज वेरी इंपॉर्टेंट। क्या बोला मैंने? Calculate the molar mass, density equal to N into M upon A cube into N A. एक काम करो सर, एम को यहीं रहने दो, एम को यहीं रहने दो, बाकी सबको ट्रांसफर करो, density A cube N A upon four चलेगा। ये कितना है सर? 9.8 है। ए क्यूब कितना आया? भाई तुम्हारे ऊपर भरोसा कर रहा हूं, जिस बच्चे ने मुझे बोला है सर 37 इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी फोर, आंख बंद करके लिख दो। अच्छा 6.022 भी लेना पड़ेगा, क्यों? देखो हर बार मैं नहीं ले रहा था, लेकिन इस बार मुझे लेना पड़ेगा बिकॉज ये आंसर बहुत क्लोज का मामला है, ठीक है। डिवाइड बाय 4, अब समझ में आ रहा है, अब समझ में आ रहा है। देखो इसको कट किया मैंने, कट किया मैंने, 2 से कट किया, 2 चौका 8, बोल बच्चे, फिर दो नवा अठारह, कोई दिक्कत? दो चौका आठ, दो नवा अठारह। फिर इसको क्या करेंगे, 2 से कट करो, इसको 2 से कट कर दो, 3.011 आ गया। अब देख बच्चे यहां पर 4.9 इंटू 37.9, क्या बात है, इंटू इसको सॉल्व करेंगे 10 का power minus one into three point zero one one, इतना सब आ रहा है। अब इसको सॉल्व करो, आंसर लेकर आओ, बस खत्म। अगर मैं एक रफली रफली लेके चलूं, मतलब अगर मैं रफली लेके चलूं, 49 परफेक्ट है, एकदम परफेक्ट है। देखो 49 है ये, तो मैं एक काम करता हूं ना, यहां पर लिख लेता हूं, ये 4.9 है, इसमें 37.9 मल्टीप्लाई करना है। दिमाग चला बच्चे, 37.9 मल्टीप्लाई करना है, बोलो कितना आएगा? नौ नौ इक्यासी को एक कैरी गया आठ, नौ सत्तर तिरसठ चौसठ पैंसठ छाछठ सड़सठ अड़सठ उनहत्तर सत्तर इकहत्तर आया भाई, इकहत्तर को एक कैरी गया पांच, दिखाई दे रहा है? नौ तीन सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस, बत्तीस का पूरा लिखो यहां पर, कटकुट चार नौ छत्तीस को छह कैरी गया तीन, चार सत्तर अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस को एक कैरी गया तीन, चार तीन बारह तीन पंद्रह। समझ में आया? 1 7 3 8 1, क्या ये बात समझ में आई? कितने प्लेस में डेसिमल? दो प्लेस में 183 आया। अब इस 183 मतलब इन दोनों को मैंने मल्टीप्लाई किया तो मुझे 183 आया। 183 को अगर मैं 3 से मल्टीप्लाई करूं, रफली 3 से कर रहा हूं पहले, अगर आंसर सही सलामत आ गया तो ठीक है, तो हमको और बढ़ाना पड़ेगा। तीन तीन का नौ, तीन सत्ते इक्कीस को एक कैरी गया दो, तीन तीन का नौ दस ग्यारह, ग्यारह को एक, तीन अट्ठे चौबीस एक पच्चीस, तीन एक कम तीन दो पांच, वापस मिस्टेक हो रहेगा एक मिनट, तो फिर मुझे जरा मैं 3.011 ले लेता हूं पूरा, ये तो बहुत मुश-, मुश-, बहुत मुश्किल हो जाएगी। वापस 55 के आसपास आ रहा है तो 0.11 ले लेता हूं, मतलब ये तो कंफर्म है कि 55 से काफी ज्यादा आने वाला है। चलो देख लेते हैं। बोला यहां पर 1 7 3 8 1, फिर उसके बाद 1 7 3 8 1, टक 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 टक, फिर 0 0 0 0, कट कुट कट कुट कट कुट, तीन एक कम तीन, तीन सत्ते इक्कीस को एक, कैरी गया दो, तीन तीन का नौ, दस ग्यारह को एक, तीन आठ चौबीस एक पच्चीस, तीन एक कम तीन, ऐसा कुछ आ रहा है। चेक कर बच्चे जरा, ये तो कुछ ज्यादा ही डेंजर आ गया। वापस देखो जरा, जीरो वाला बराबर क्या क्या मैंने, ये जीरो वाला बराबर क्या क्या मैंने, पहले जरा देखो, एक तो बराबर है, कट किया, फिर दूसरा वाला भी बराबर है, फिर तीसरे वाले में यहां पर, यहां पर कट, फिर आ जाएगा जीरो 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 जीरो, एक दो तीन चार पांच, मतलब यहां पर भी जीरो। अब यहां पर कट, यहां पर कट, यहां पर कट, यहां से चालू करेंगे, तीन एक कम तीन, तीन सत्ते इक्कीस को एक करेगा दो, तीन तीन का नौ, दस ग्यारह को एक करेगा एक, तीन आठ चौबीस एक पच्चीस, तीन आठ चौबीस एक पच्चीस को पांच करेगा दो, तीन एक कम तीन, तीन दो पांच, परफेक्ट। चलो अब देखते हैं, वन एट सात तीन दस जीरो करेगा वन, आठ तीन ग्यारह, आठ तीन ग्यारह एक बारह, बारह और तीन पंद्रह को पांच करेगा वन, आठ दो दस एक ग्यारह वन, यहां पर आ गया, देखो जरा यहां पर कितना आ रहा है, वो एक दो तीन आ गया, यहां पर पांच, यहां पे पांच, मतलब 55.3 के आसपास आ रहा है। अब यह आंसर बहुत मिक्स हो रहा है भाई, 50 50 50, चेक करो पहले, कहीं पर मल्टीप्लाई में डाउट हो रहा है क्या, एक मिनट जरा देख लेते हैं। नौ नौ इक्यासी को एक कैरी गया आठ, नौ नौ सत्तर तिरसठ, चौसठ पैंसठ छाछठ सड़सठ अड़सठ उनहत्तर सत्तर इकहत्तर को एक कैरी गया सात, फिर तीन नौ सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस। अच्छा यहां पे गड़बड़ हो रहा है, ये चौंतीस जाएगा, यहां पर गड़बड़ हुआ, बोलो चौंतीस आ गया यहां पर, ये समझा, यहां पे चौंतीस ले लो, ओके चौंतीस लिया तो ये पांच हो जाएगा। अच्छा ये पांच लिया तो फिर ये आंसर ऑटोमेटिक 55 से ज्यादा आ गया, मतलब हमारा राइट आंसर लगभग 60 के आसपास आ रहा है। नहीं समझा, नहीं समझा, क्या ये कंसेप्ट क्लियर हुआ सर? यहां पे दिक्कत कहां पर आई? यहां पर दिक्कत आई न्यूमेरिकल का एक्चुअल सॉल्व करते समय। यस ए क्यूब 35 पॉइंट नहीं, नहीं ये बच्चे ने बोला था, ये तो बराबर है शायद से, ये तो बच्चे ने स्टार्टिंग में बोला था बच्चा, ये सही है। यहां पे दिक्कत है, देखो एक बच्चे ने लिखा है सर 185 वाला राइट है, देख बच्चे 185 लेंगे, अब हमारा आंसर करेक्ट आएगा, अब हमारा आंसर 60 के आसपास आएगा, क्योंकि नंबर बढ़ गया ना, तो अल्टीमेटली आपका देखो ना अठारह तीन चौवन, one eighty five into three करेंगे तो ही आपको समझ में आएगा कितना आ रहा है। देखो सिंपल 185 इंटू थ्री करके देखो कितना आ रहा है, तीन पच्चीस पंद्रह को पांच, हासिल लगा एक, तीन अट्ठे चौबीस एक पच्चीस को पांच, ठीक है, तीन एक कम तीन, तीन दो पांच, देखो इतने पे आपको मिल गया, 185 पर ही आपको मिल गया। आगे 7130 बोलेंगे तो और ज्यादा आएगा, 56 58 के आसपास पहुंचेगा, जो 60 के काफी नजदीक रहेगा। समझ में आया? समझ में आया? फर्क देखना है दोनों में, दोनों में फर्क देखना है। राइट आंसर आपको ए मिल रहा है बच्चा, राइट आंसर आपको ए मिल रहा है because, because, because में मैंने ये मल्टीप्लाई किया। ये नंबर भी ज्यादा है, 7.1 भी ज्यादा है, वो देखो पहले ये लगभग 186 के बराबर हो गया। समझा समझा, यस यस यस। चलो अगला क्वेश्चन, मजा आ गया एकदम। क्या क्वेश्चन था भाई ये, देखो क्वेश्चन इजी था बट तकलीफ एक ही है कि इसके कैलकुलेशन में बहुत दिक्कत होने वाली है, बहुत दिक्कत होने वाली है। 59.9 विल बी करेक्ट है बच्चा, 59.9 करेक्ट है, टेंशन मत लो। केमिस्ट्री है कि मैथ्स है, हाँ यार यही तो दिक्कत है, यही तो दिक्कत है, ठीक है चलेगा, कोई डाउट टेंशन मत ले भाई, तू कैलकुलेटर निकाल और सॉल्व कर, सिंपल। एक बार कैलकुलेटर से सॉल्व करके देख ले, मैंने कैसे दिमाग चलाया देख। 185.7 ये दिख रहा है, यस सर। अगर मैंने इसको 186 इंटू थ्री ले लेता हूं, तीन चौका अठारह को आठ, कैरी गया एक, तीन अठे चौबीस एक पच्चीस, फिर तीन एक कम तीन, तीन दो पांच, 55.8, तो 55.8 आ रहा है हमारा, और ये 0.11 मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 56 57 आ सकता है। इस हिसाब से हमारा जो आंसर है 60 के आसपास आ सकता है, 52 भी आ सकता है सर, शायद 52 बजा, तो एक बार आप प्लीज चेक कर लो जरा, एक बार प्लीज आप लोग जरा चेक कर लो कि कितना आ रहा है आपका आंसर, आपका आंसर मल्टीप्लाई करके कितना आ रहा है यार, सिंपल एकदम, मल्टीप्लाई करके कितना आ रहा है, चलेगा। यस, अगर कैलकुलेटर में बी आंसर दिख रहा है, देखो यहां पर अगर कैलकुलेटर में बी आंसर दिख रहा है बच्चा तो बी मार्क कर, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर करेक्ट आंसर क्या है वो इंपॉर्टेंट है, आपको प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत टाइम वेस्ट होगा अननेसेसरी। चलेगा, बी आ रहा है कैलकुलेटर से किया, पक्का वाला पक्का। एक कुछ बच्चे ए बोल रहे हैं, कुछ बी बोल रहे हैं, यार तो मोबाइल से सॉल्व करके देखना पड़ेगा हमको, मोबाइल से सॉल्व करके देखना पड़ेगा। यस, ये वाला क्वेश्चन जरा देख लो, ठीक है। चलो कितना आ रहा है मेरा, ए आ रहा है, बी आ रहा है, मोबाइल से सॉल्व करके दिखा देंगे तुमको, टेंशन मत लो। चलो इस क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। विच ऑफ द फॉलोइंग, दिमाग चलाओ आंसर बताओ। Which from the following formula is used to find total volume, oh my god, total volume occupied by simple cubic unit cell. कुछ याद आ रहा है? कुछ याद आ रहा है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो बच्चे, आपका इंतजार है भाई, जल्दी जल्दी बोलो। What will be the right answer? पक्का वाला बी है, चलो बी है तो कोई दिक्कत नहीं, मैंने बी को भी सर्कल करके रखा है, ठीक है। चलो यहां देखो जरा, बिना किसी डाउट के राइट आंसर ए है। सर इस क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है? इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि आपको पता होगा शायद से कि पाई ए क्यूब बाय सिक्स जो होता है आपका टोटल वॉल्यूम आता है, याद है कि नहीं आपको? यस, तो ये बोला जा रहा है कि आपको formula use to find total volume occupied by simple cubic unit cell. समझ में आया? सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल की बात कर रहा है, तो ये जो आंसर है आपका सीधा सीधा ए आंसर करेक्ट आ जाएगा, क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट हमारे कंटेंट में दिया हुआ है। कोई दिक्कत, कोई डाउट? नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, अगला question, what is the total number of atoms present in BCC unit cell? Sir ये क्या नया सीन है, ये क्या नया सीन है, इतना इजी भी क्वेश्चन आता है क्या? कभी-कभी पूछ देंगे आपको, कभी-कभी पूछ देंगे कि बीसीसी जो यूनिट सेल है या एफसीसी जो है उसमें टोटल नंबर ऑफ एटम कितने होते हैं। बोलो जल्दी से आंसर, बोल बच्चे आंसर बोल जल्दी से बोलो। राइट आंसर है नंबर डी। चलेगा, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? अगला क्वेश्चन चमचमाता हुआ आपके लिए, आपकी खातिर। ये देख लो, ये क्वेश्चन का जहान यहां पर हाजिर है आपके लिए। फुल धमाल, फुल धमाल, फुल धमाल। देखो 8.7, 8.0, 7.5, 9.5 का मतलब है कि आप यहां पर नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, यहां पर नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। समझ में आया? समझ में आया? ये सर ऑप्शन ही गलत है, करेक्ट आंसर आ रहा है 55.9 आ रहा है। चलो कोई दिक्कत नहीं, अगर 55.9 आ रहा है तो भाई आपको फ्री के मार्क्स मिलेंगे, दोनों साइड में थोड़े वेरी करेंगे, ठीक है। तो 52 मार्क कर सकते हो, तब 52 आप मार्क कर सकते हो। तब अगर ऐसा आ रहा है ना तो एकदम बेफिक्र रहो, ठीक है। अगर इतना ज्यादा डिफरेंस आएगा तो आप एकदम बेफिक्र होकर आंसर मार्क कर दो 52, ठीक है। पक्का मोबाइल से सॉल्व किया ना, मैं एक बार देखता हूं क्योंकि मुझे भी फिफ्टी, 55 पॉइंट समथिंग मिल रहा है, बट मैं कंसिडरेशन कर रहा हूं कि शायद 60 के आसपास आ जाए, ज्यादा वैल्यू होने की वजह से। चलो, calculate the density of 0.05 gram element for sir ये तो काफी इजी लग रहा है सर, अरे इतना ग्राम दे दिया है, यहां पर पार्टिकल भी दे दिया है, कितना इजी हो गया, निकालो निकालो। A cube into N A. Sir N कितना है, ऊपर पढ़ो जरा, बीसीसी है तो 2 आ गया। एम कितना है 0.05 लेने का, ए क्यूब कितना है three three three, three point three into ten का पावर एट, ये ए का वैल्यू दिया है, तो क्यूब कितना होगा जल्दी से सॉल्व करके बताओ मुझे। इसका क्यूब आपके सहारे, 3.3 का क्यूब आप लोग बताएंगे, जल्दी बोलो। यस 30.24 क्यूब है पक्का बच्चा आदित्य, तेरे पर भरोसा कर लूं मैं, पक्का पक्का पक्का। सर एफसीसी में कितने, एफसीसी में 4 होते हैं बच्चा, एफसीसी में 4 होते हैं, इस बार के क्वेश्चन में आ सकता है, एफसीसी में 4 होते हैं, चलेगा। यस यस टॉपर वालों आ जाओ भाई, रिवीजन चालू है टॉपर वालों, अरे आ जाओ आ जाओ आ जाओ, एकदम फुल रिवीजन चालू है जबरदस्त तरीके से। यहां पर कितना आएगा 30 पॉइंट, पक्का ना, मैं तेरे पर भरोसा कर रहा हूं बच्चा। 30, एक बच्चा बोल रहा है 35.5, क्या बात है यार, तुम लोग यार एक क्यूब नहीं बता पा रहे हो। 3.3 इंटू 3.3, 9 9 9 9, 9 9 9 9, 18 को 8 कैरी गया 1, 10, इतना आ गया सर। वापस मल्टीप्लाई कर दो 3.3, बोलो तीन नौ सत्ताईस को सात, कैरी गया दो, तीन अठे चौबीस, चौबीस पच्चीस छब्बीस, तीन एकम तीन, कटकुट, फिर आ जाएगा सात छह दो तीन, thirty five nine, thirty five point nine आ रहा है शायद से, तो थर्टी फाइव पॉइंट नाइन करेक्ट है, चलेगा, थर्टी फाइव पॉइंट नाइन करेक्ट है भाई, मैंने सॉल्व किया तो मुझे उतना मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहां पर पार्टिकल डाल दो, थ्री पॉइंट टू इंटू टेन का power twenty into thirty nine point nine. देख बच्चे यहां पर नया क्या है न्यूमेरिकल में, क्यों लोग बोलते हैं कि सर इस बार का पेपर जेई जैसा आने वाला है या थोड़ा सा डिफिकल्ट आने वाला, क्यों बोलते हैं? क्योंकि पिछली बार का पेपर भी ऐसा आया था और ये पिछली बार का क्वेश्चन है। For your kind information, calculate the density of zero point zero five. ध्यान से देखिए ना, इतना आपको मास दिया है, ये क्या दिया है, मास दिया है। Element forming BCC crystal, calculate the density बोला है zero point zero five element having BCC, BCC मतलब एन इक्वल टू टू आ गया। क्या ये बात समझ में आई? आगे बोला है having edge length unit cell this much, इसका मैंने क्यूब निकाला थर्टी फाइव पॉइंट फाइव नाइन आ गया, तो जहां पर एक क्यूब रहेगा वहां पर मैंने ये डाल दिया। क्या ये बात क्लियर है एकदम? अब बोल रहा है एनए का वैल्यू, तो भाई इतना ग्राम मास इतने एटम में, तो इतना ग्राम मास मोलार मास और इतने एटम में, समझा? समझा अभी कैसे दिमाग में चलाना एकदम बढ़िया से? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी है तो बोल दो। इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी फोर भी लगा देना भाई, ऐसा ना हो कि माइनस ट्वेंटी फोर कहीं पीछे छूट जाए। पांच दूनी दस, जीरो पॉइंट वन आ गया सर, कितना आ गया zero point one divide by three point two, ten का पावर देखो ये टेन का पावर ट्वेंटी, टेन का पावर माइनस टू है, माइनस कितना आ गया भाई, माइनस फोर आ गया, into thirty point thirty nine point nine आ गया। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे? क्या मैं इसको ऊपर लेके जाऊं, क्या मैं इसको ऊपर लेके जाऊं? ये बन जाएगा एक दो तीन चार इंटू जीरो पॉइंट वन, मतलब हमारा आंसर आ गया एक हजार। यहां पर आ गया थर्टी टू, यहां पर आ गया थर्टी नाइन पॉइंट नाइन, तो ये बंदा हो गया एक हजार। क्या बात है, एक हजार divide by thirty three point two, thirty nine point nine. क्या ये बात एकदम क्लियर है? क्या ये बात एकदम क्लियर है? बोलो, कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी किसी को भी कोई डाउट है बच्चे? नहीं सर। आगे जरा देखते हैं, आगे जरा देखते हैं हम क्या करने वाले हैं। अब हम इसको जरा सॉल्व कर लेते हैं। एक हजार divide by three point two into thirty nine point nine, इसको जरा दो से कट करते हैं, कितना आ गया पांच सौ, ये कितना आ गया वन पॉइंट सिक्स, फिर कट किया जीरो पॉइंट एट, फिर कट किया ढाई सौ, क्या बात है। फिर इसको हमने क्या किया, यहां सॉल्व कर दो, ढाई सौ divide by zero point eight into thirty nine point nine. Check कर बच्चे कितना आ रहा है, चेक कर जरा। तो अगर हम बोलेंगे ढाई सौ को आठ से करने के लिए, आठ तिरिक का चौबीस, एक जीरो, आठ एक कम आठ, देखो जरा, आठ एक कम आठ, दो, आठ दूनी सोलह, काफी ज्यादा जाएगा, आठ बजे चालीस, thirty one point eight five मतलब तीन सौ बारह आएगा कट करने पे, ये तीन सौ बारह के आसपास आ रहा है, तो हो गया तीन सौ बारह point five divide by thirty nine point nine. अब मेरे दिमाग में एक आइडिया आ रही ना कि अगर मैं तीन सौ बारह को सीधा सीधा चालीस से डिवाइड कर दूं, बोलो अप्रोक्सीमेटली, हाँ बच्चे एग्जैक्टली, क्योंकि बहुत नजदीक आंसर जा रहा है, बहुत ज्यादा नजदीक जा रहा है, आप ट्रस्ट नहीं करेंगे, बहुत नजदीक जा रहा है, टेंशन मत लो। तो अगर मैं इसको लगभग लगभग तीन सौ बारह को अगर मैं चार से डिवाइड करूं, चालीस से डिवाइड करूं, कितना आएगा जरा देख लेते हैं हम लोग, एक अप्रोक्सीमेटली देख लेते हैं, ठीक है, तो समझ में आएगा हमको कितना जा रहा है। या अगर ये, या तो पूरा ही लेना पड़ेगा क्योंकि नंबर भी बहुत ज्यादा वेरी, वेरी कर दिया है, बट फिर भी देखते हैं कितना आ रहा है। चलो फिर भी देखते हैं कितना आ रहा है। तीन सौ बारह दशमलव पांच डिवाइड बाय अगर मैंने चालीस ले लिया, देख बच्चे कितना आ रहा है, देख जरा कितना आ रहा है, जल्दी बोल कितना आंसर आ रहा है, बोलो कितना आंसर राइट आ रहा है। Everyone in the chat box, फटाफट हंगामा मचा दो, जल्दी से बोल बच्चे कितना आंसर आ रहा है। वापस से देखो कैसे किया मैंने, डेंसिटी का फॉर्मूला नाम अपॉन नाव, नाम मतलब टू, एम मतलब मोलार मास मतलब zero point zero five, A cube हमको यहां पर सॉल्व किया thirty five point nine into ten का पावर माइनस ट्वेंटी फोर दिखाई दे रहा है। उसके बाद हमने क्या ले लिया यहां पर, ए क्यूब ले लिया। अब एन ए, एन ए का वैल्यू यहां पर चेंज करना पड़ेगा, क्यों सर, क्योंकि हमको ये दिया हुआ इतना एटम, तो थ्री पॉइंट टू इंटू टेन का पावर ट्वेंटी हमने ले लिया। आगे हमने इसको सॉल्व किया जीरो पॉइंट वन, ये बराबर है क्या, जरा चेक करो, जीरो पॉइंट वन बराबर है ना, zero point zero five into two, दो पच्चे दस बराबर जीरो, एक दो प्लेस पे डेसिमल, एक दो प्लेस पर जीरो पॉइंट वन बराबर है, ठीक है, नहीं तो मालूम पड़ा इसमें भी गड़बड़ हो गया, गड़बड़ घोटाला हो जाएगा भाई। ये आ गया हमारे पास जीरो पॉइंट वन, आगे आया three point two into ten का पावर ट्वेंटी, थर्टी नाइन पॉइंट nine into ten का पावर। अब ये वाला बंदा और ये वाले बंदे को मैंने सॉल्व किया तो टेन का पावर माइनस फोर आ गया। इसको मैंने धीरे से ऊपर ले लिया, बन गया दस हजार, लेकिन जीरो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करके बन गया हजार, थर्टी टू और ये अब इसको सॉल्व करो, सिंपल इसको सॉल्व करना है। सिंपल अगर बोलेंगे तो ये सब हटा दो तामझाम, सिंपल ये सब मैं हटा देता हूं, देखो सिंपल इसको सॉल्व करो, आंसर बताओ, काम खत्म। इसको सॉल्व कर बच्चा, आंसर बता सीधा एकदम, दिमाग चला जल्दी से, जल्दी बोल कितना आंसर आया। थर्टी फाइव पॉइंट नाइन रॉन्ग है सर, इसका आंसर रॉन्ग है, ये करेक्ट रॉन्ग है। थ्री पॉइंट थ्री इंटू क्यू कितना आ रहा है इसका, कितना आ रहा है बच्चा, ये रॉन्ग है तो यार हमारा सब रॉन्ग हो जाएगा। थर्टी फाइव पॉइंट कितना आ रहा था इसके पहले, क्योंकि इसके वजह से सब गलत होगा अपना। थर्टी फाइव पॉइंट नाइन थ्री इतना ही आ रहा था ना शायद से, हमने नाइन लिया था, नाइन थ्री आ रहा था शायद से। यस अभी राइट है नाइन थ्री, तो नाइन फोर आ रहा है क्या, thirty five point nine four into ten का पावर माइनस ट्वेंटी फोर। चलो ये रख के भी देख लेते हैं, ये रख के भी देख लेंगे भाई, टेंशन मत लो, टेंशन मत लो। इधर देख बच्चे, इधर देख जरा, इधर देख जरा, इधर देख। तो हमने ले लिया थर्टी, कितना है भाई, अच्छा इधर पे गलती कर रहा हूं मैं, मैं कब से थर्टी नाइन पॉइंट नाइन रख के कर रहा हूं सॉल्व। अरे यार वही तो मैं बोलूं, गलत कैसे आ रहा है।
फिर से फिर से फिर से फिर से। एक बच्चे ने बोला तो मेरे को दिमाग में आ गया क्या गलती हो गई मुझसे। 3.2 इंटू ए क्यूब हमने डाल दिया, एक सॉरी ए क्यूब का वैल्यू है 35.9, मैं कब से 39.9 ले रहा था। अब देखो अब, अब राइट आएगा 0.1, ये आ गया 3.2 इंटू टेन का power minus four into thirty five point nine, ठीक है। आंसर ऊपर चला जाएगा तो बन जाएगा 10,000, लेकिन एक प्लेस पे डेसिमल आ गया, डिवाइड बाय आ गया 3.2, इसको मैं ले सकता हूं 36, हमारे रेफरेंस के लिए काम आसान करते हैं आपका, तो ये बन जाएगा 1000 डिवाइड बाय 3.2 इंटू 36। अब इजी लग रहा है, अब इजी लग रहा है, मैंने गलती से 39.9 ले लिया था। यस, आप लोग कोई बोल ही नहीं रहे भाई। चलो 2 से कट किया, 2 से कट किया तो 500 आ गया, ये बन जाएगा 18, फिर 2 से कट किया तो 250 आ गया, ये बन जाएगा 9। अब हमको मिल गया 250 डिवाइड बाय 3.2 इंटू 9, इसको भी कट कर दो, 125 आ जाएगा 2 से कट करने पे, और ये बन जाएगा 1.6। सोलह नौ कितना होता है भाई, 144, तो 125 डिवाइड बाय सोलह नौ एक सौ चौवालीस होता है, 14.4 ले लो। अब इसको डिवाइड करो बच्चे, आपका आंसर आएगा अप्रोक्सीमेटली चौदह, चौदह, चौदह मान के चलो, चौदह अट्ठे कितना होता है, चौदह सत्ते, चौदह सत्ते कितना होता है, देखो जरा, चौदह गुणे सात ले लो, सात चौका अट्ठाईस को चौदह सत्ते अंठानवे, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, चौदह नौ एक सौ छब्बीस, मतलब ये अप्रोक्सीमेटली 8 और 9 के बीच वाला आंसर आ रहा है, 8 और 9 के बीच वाला आंसर आ रहा है, मतलब हमारा आंसर हो गया नंबर ए। समझा? समझा? सॉल्व करके देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, 8 पॉइंट समथिंग आएगा। समझा कैसे सॉल्व किया, कोई दिक्कत? यस यस भाई, मैथ्स यहां पे एकदम जबरदस्त वाला चाहिए, यस प्रैक्टिस धमाल वाली चाहिए एकदम। क्या बोलती पब्लिक, यस और नो? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। सर ऐसा क्वेश्चन लाओ ना सर, देख बच्चे मैं ओपनली बोल रहा हूं, जो करवा रहा हूं ना ये समझ ले कि तुझे फील आएगा अंदर से कि सर ऐसा लग रहा था कि आपने पेपर बनाया था, ऐसा तेरे को फील आएगा पेपर में। ट्रस्ट कर, ट्रस्ट कर, मैं बोल रहा हूं आपको, समझ में आ रहा है? इसीलिए एकदम बढ़िया वाला मेहनत करके जाओ यहां से। कैसे करा रहा हूं, क्या करा रहा हूं। Which of the following statement is not true about isomorphism? Not true बोला है, कौन सी बात सही नहीं है आइसोमॉर्फिज्म के लिए? देखो पॉलीमॉर्फिज्म क्या हमको समझ में आता है, आइसोमॉर्फिज्म क्या है देख लेते हैं। Compound like N A F and M G O, ये तो सही बात है भाई, आइसोमॉर्फिज्म दिखाते हैं। आइसोमॉर्फिज्म same morphology, isomorphism occurring in element is called allotropy, ये गलत है। एलोट्रॉपी नहीं तो पॉली आइसोमॉर्फिज्म में होता था। तो राइट आंसर फिलहाल बी लग रहा है, बट आगे भी देख लेते हैं। In isomorphism substance the chemical composition has same ratio, ये सही है। Isomorphism substance has same ratio, ये भी सही है। राइट आंसर नंबर बी हो गया। डिफेक्ट के ऊपर क्वेश्चन कभी-कभी निकलते हैं या फिर कभी-कभी इस टॉपिक के ऊपर भी क्वेश्चन निकलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, एक और चमचमाता हुआ question, what is the radius of a metal With simple cubic. Check कर बच्चे, 348 को 2 से डिवाइड कर, कितना हो जाएगा? दो एक कम दो, दो सते चौदह, दो चौका आठ। ये तो सर बहुत इजी हो गया सर, हमारे शिफ्ट में आना चाहिए। ये ले बच्चे, ये ले, समझ में आया? अगला question, which among the following statement is not true. ये भी नॉट ट्रू वाला है, नॉट ट्रू, इनकरेक्ट, ऐसे क्वेश्चन धड़ल्ले से आते हैं। देखो यहां पर जरा पढ़ते हैं पहले क्वेश्चन को, जरा पढ़ते हैं पहले किसके बारे में बोला है, मॉलिक्यूलर सॉलिड के बारे में बोला है। तो मॉलिक्यूलर सॉलिड क्या होता है? The constituent particles atoms are bonded single atom of the same substance, ये बराबर है। They have a low melting point, ये भी करेक्ट है। मॉलिक्यूलर सॉलिड होते हैं जो कि मीथेन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, इस तरह से। तीसरा, the molecular held together by various intermolecular forces, ये भी सही है, जिसमें लंदन फोर्स आता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग आती है, ये सब आती है। It is a good conductor of heat and electricity, ये आंसर झोल लग रहा है क्योंकि ये good conductor of heat and electricity कभी नहीं हो सकते, कभी नहीं हो सकते। यस और नो। अगला क्वेश्चन चमचमाता हुआ आपकी खातिर, यार जरा सॉल्व तो करो यार, ओ बंदे जरा सॉल्व करके तो दिखा। Calculate the volume of unit cell. देखो ये क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल मतलब ये एक क्यूब की बात कर रहा है सिंपल लैंग्वेज में, और क्या क्या दिया है, डेंसिटी दे दिया है, कोई बात नहीं, सिंपल बोला तो वन रहेगा, ग्राम सब कुछ दे दिया है। चलो सॉल्व करते हैं। डेंसिटी इक्वल टू नाम अपॉन नाव, समझा? ए क्यूब उधर ले लो, एन इंटू एम, ये ले वाह, ये ले जरा, ये ले, ये ले, कितना है सर? सिंपल बोला है, एक ले ले। मोलार मास कितना बोला है? मास तो देख पहले 95 ग्राम लिख लो। सर डेंसिटी कितना लेने का? अरे दिया है ना 9.5, और कितनी बार पूछेगा? एन ए बोले तो 2.5 इंटू टेन का पावर 23। देखिए यहां पर नया टाइप का न्यूमेरिकल समझा रहा हूं एकदम, जो इस बार आने वाला है, अरे गारंटीड है आने वाला है। रे मेरे भाई तू समझ क्यों नहीं रहा है? तू बोलेगा सर एन की जगह मैं 6.022 इंटू टेन का पावर 23 लिख कर आ गया, मेरा आंसर ही नहीं आ रहा था। तू गया क्योंकि तू लेक्चर बैठ नहीं रहा है यहां पर, जो लेक्चर बैठ रहा है, जो ध्यान दे रहा है, उसके दिमाग की नसों में चीजें बैठ रही हैं। क्या बोला मैंने कि ये जो कंसेप्ट दिख रहा है ना तुमको, इस कंसेप्ट में क्या बोला है बच्चा कि इतना ग्राम इतने एटम में, मतलब ये मोलार मास वाला हिसाब किताब हो गया, मोलार मास वाला हिसाब किताब हो गया। समझ में आया? समझ में आया क्या बोल रहा हूं मैं? इधर देख जरा, इधर देख जरा। अब क्या करोगे, अब क्या करेंगे सर? अब सॉल्व करेंगे। अब और क्या करेंगे? अगर मैं बोलूं 95 को, देखो मैं क्या कर रहा हूं ना, मैं फिलहाल थोड़ा सा जरा इसका एक दस इधर दे दो, एक दस इधर दे दो, तो ये बन जाएगा 95 नीचे बन जाएगा पूरा 95, ये बन जाएगा 25 और ये बन जाएगा 10 का पावर 22। टक टक कट गया, दिखाई दिया, आ गया one upon twenty five into ten का पावर माइनस ट्वेंटी टू। कर लगा है। अभी क्या करेंगे, इसको 100 लेने का, into hundred divide by hundred करने का, बोले तो ये ऊपर वाला क्या बन गया, प्रॉपर 100 बन गया, नीचे वाला 25 लेने का, इसको 2 ऊपर डालने का, क्या 10 का पावर 24 हो गया, 25 चौका 100। ये भाई ऐसा आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अरे सर आ नहीं रहा है, एकदम मैच हो रहा है, लेकिन एक गड़बड़ लग रहा है यार, इतना एक, एक गड़बड़ क्या लग रहा है, 10 का पावर का झोल हो रहा है क्या? एक मिनट रुको जरा, एक मैंने इधर दिया, एक मैंने दिया, अच्छा इधर 21 आएगा, sorry my fault my fault my fault, इधर 21 आएगा, इधर 21 आएगा, ठीक है अब सही है। 10 का पावर 21, उसके हिसाब से ये 10 का पावर कितना आ जाएगा, 2 जोड़ा तो 10 का पावर 23 आ जाएगा, 4 नहीं आएगा 23 आ जाएगा। क्लियर है? क्लियर है सबको, समझा गया? कंसेप्ट क्लियर है ना? तो फोड़ेगा। 10 का पावर माइनस ट्वेंटी वन ऊपर चला गया, अभी क्या किया, इंटू 100 किया, डिवाइड 100 किया, तो ऊपर बन गया 100, नीचे बन गया 25, और ये 10 का पावर 2, 10 का पावर 21, ऊपर जाके बन जाएगा 23, माइनस में था, ये माइनस में था, समझा? तो 4 इंटू टेन का पावर माइनस ट्वेंटी थ्री आ गया आंसर। ये देखिए राइट आंसर है, ये देखिए राइट आंसर है, समझा क्या? डी आंसर एकदम फोड़ दिया तुमने, समझ, समझ में आया कैसे किया? डी इज दी कुछ भी, यस। देखो जो बच्चा लेक्चर नहीं बैठा है स्टार्टिंग से या जो पहले से नहीं बैठा है उसको तो ब्लैंक जाएगा, क्योंकि वो सोच रहा है ना कि बस ये लेक्चर देख के ना मैं 45 ला दूंगा। अरे मेरे बच्चे तेरे को फॉर्मूला आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सर फॉर्मूला नहीं मालूम सर कौन सा होता है, तब तू क्या 45 लाएगा, तो क्या 45 लाएगा? 45 के बीच में तो डेसिमल डाल दे, तेरे को उतने मिलने वाले हैं। अरे मेरे भाई पहला काम है फॉर्मूले को लर्न कर। सर वो कहां से मिलेगा? अरे मेरा पहला लेक्चर देख रहे, इसी का लेक्चर देख, यही लेक्चर देख जाके, तू स्टार्टिंग में जाके देख जरा, पीछे ले पहले अपने, अ, कंटेंट को, पीछे ले, पीछे लेके देख, उधर पे, उधर पे देख, मैंने फॉर्मूला पूरा लिखाया हुआ है, वो फॉर्मूला पहले घिस डाल एकदम अच्छे से, घिस डालो एकदम अच्छे से, फिर देखो कैसे चमक आएगी। What is the two dimensional, two dimensional, वो भी कौन सा, स्क्वायर क्लोज वाला। अरे सर ये क्या होता है, ये इसकी बात कर रहा है, 1 2 3 4 5, फिर लेने का 1 2 3 4 5, इसको बोलते हैं क्लोज वाला पैटर्न। समझ में आया क्या? कर लगा भाऊ, ये हो गया हमारा। कितने लोगों से अटैच है सर? ये तो 4 लोगों से अटैच है, 1 2 3 4। अरे सर ये तो कोऑर्डिनेशन नंबर 4 बनाएगा, बस यही आंसर है अपना। इसका कोऑर्डिनेशन नंबर बोले तो 4। क्या बोल दी पब्लिक, क्या बोल रही पब्लिक, मजा आया क्या? अरे सर नया चैप्टर चालू कर दिया आपने। यस यस यस। तो भाई पहला चैप्टर हमारा यहां पर खत्म हो चुका है। पहला चैप्टर था, नो डाउट थोड़ा सा टाइम लगा होगा आपको। यस, एक बच्चा बोला सर 6 आएगा, डी आंसर मार्क करो। अरे भाई यही तो खास है, यही तो मजा इस चैप्टर के अंदर। आपको क्या बोला है पहले वो देखो जरा। यस, आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। ओके ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो कंसेप्ट आने वाला है वो है सॉल्यूशन का। सॉल्यूशन, सॉल्यूशन, मजा आ रहा है एकदम सर, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। चलेगा? पब्लिक किधर गई? अरे पब्लिक कहां गई भाई, बुला लो सबको। अब वो चैप्टर चल रहा है जिसमें बोलते हैं ना सबकी बैंड बजी रहती है। सर सॉल्यूशन मत पढ़ाओ सर, बहुत मुश्किल है। क्या आपको सॉलिड स्टेट में अंगार लगा? पहले जरा चैट में जरा बता दो एक बार, क्या आपको ऐसा लगा कि सर सॉलिड स्टेट तो जबरदस्त हो गया एकदम, मतलब अब हम खेलेंगे इसके साथ, अब हम इसके साथ खेलेंगे। सॉलिड स्टेट मतलब बोले तो धमाल। अब न्यूमेरिकल के साथ तो मैं एकदम गुल्ली डंडा खेलूंगा। क्या बोलते हैं गांव के लैंग्वेज में? गुल्ली डंडा। यस बोलो, फुल धमाल हुआ एकदम, मजा आया? यस यस यस। चलिए शुरू करते हैं सॉल्यूशन चैप्टर के बहुत ही प्यारे प्यारे कंसेप्ट को। फॉर्मूला ले रहा हूं मैं आपके लिए। हेनरी लॉ का फॉर्मूला होता है S equal to K H into P, जहां पे एस का मतलब है सॉल्युबिलिटी। नए न्यूमेरिकल में इनको चेंज कर दिया है, इसको कॉन्सेंट्रेशन भी बोला जाता है। तो इस साल के पेपर में अगर इसमें क्वेश्चन आया तो आपको बोलेंगे कॉन्सेंट्रेशन पता लगाओ। आप उधर ही क्वेश्चन को छोड़ देंगे, बोलेंगे सर हमको हेनरी लॉ में तो कहीं पर कॉन्सेंट्रेशन दिया ही नहीं है, यहां पर हमको कॉन्सेंट्रेशन पूछा था, ये क्या मैं क्या करूं, इसका मैं क्या करूं, यस इसका मैं क्या करूं, बोलो। एक बच्चा बोला सर लास्ट वाला नहीं समझा। अरे मेरे बच्चे, टू डायमेंशन कोऑर्डिनेशन, देख यहां पर two dimensional coordination number in square close. तुमको पता है टू डायमेंशन में दो बंदे आते हैं, एक आता है स्क्वायर क्लोज, दूसरा आता है हेक्सागोनल। ये किसकी बात कर रहा हूं? टू डायमेंशन में। जो तुम पढ़े थे ना टेक्स्ट बुक के अंदर, वो स्क्वायर क्लोज और हेक्सागोनल नहीं था, वो था एचसीसी, बीसीसी, एचसीपी, उस कैटेगरी की बात हो रही थी, उस कैटेगरी की बात हो रही थी। वहां पे आता था छह, आठ, बारह। इधर प्रेशर डालने का, इधर जरा ना प्रेशर डालना पड़ता है, समझे, इधर बहुत प्रेशर डालना पड़ता है तब जाके चीजें आती हैं। ऐसा हवे में नहीं आता अचानक से, बस तुम उठे और चल तुमको आ गया क्योंकि तुम लेक्चर बैठ रहे हो, ऐसा नहीं होता है, समझे? समझे क्या बोल रहा हूं मैं? अच्छा सर फिर हेक्सागोनल कैसा दिखता होगा टू डायमेंशन में? तो हेक्सागोनल के हमने ट्रिक क्या बताया था, याद करो याद करो याद करो, इसके गैप में डालने का। कुछ याद आया? कुछ याद आया? अच्छा ये गैप वाला यही था क्या? अरे रे हमारा केमिस्ट्री कितना वीक हो गया है सर।
फिजिक्स और मैथ्स के चक्कर में हमने केमिस्ट्री को इज्जत ही नहीं दी कभी। इधर देखो, अगर इसको पकड़ लेते हैं तो कितने लोगों से अटैच है? एक, दो, तीन, चार, फिर ये बंदा अटैच है पांच, ये अटैच है इससे छह, इस तरह से। तो ये बन जाएगा कोऑर्डिनेशन नंबर छह, जबकि ये बन जाएगा कोऑर्डिनेशन नंबर चार। अब समझ में आया? अब समझ में आया? अरे अब भी समझा, मैं तो इसको बारह करके आने वाला था। अभी समझा क्या? अभी समझा ना अच्छे से? यस, इतने क्वेश्चन इनफ है प्रैक्टिस के लिए, इतना क्वेश्चन इनफ है, क्योंकि अब ये वक्त नहीं कि तुम चार चार सौ क्वेश्चन एक एक चैप्टर पे करो, इतना टाइम नहीं है भाई। सिलेक्टेड पंद्रह अठारह कर लो, सिलेक्टेड क्वेश्चन पंद्रह अठारह कर ले बच्चे, बढ़िया बढ़िया वाले जो करा रहा हूं यहां पर, उसी में से घिस घिस कराने वाला, याद रख, उसी में से चमकने वाला है, उसी में से आने वाला है। समझा? समझा क्या बोल रहा हूं मैं? यस, चलो। पी मतलब pressure of the gas, K H मतलब हेनरी लॉ। रॉल्स लॉ का फॉर्मूला क्या होता है सर? बाइनरी सॉल्यूशन में P1 equal to P1 naught X one, P two होता है आपका P two naught X two. और अगर मैं डाल्टन्स प्रेशर की बात करूं या डाल्टन्स लॉ की बात करूं तो P equal to P one plus P two बन जाता है, सबको याद होगा ये। और इसके बेसिस पे हमको टोटल प्रेशर कुछ ऐसा मिल जाता है। और जब हम डेरिवेशन को आगे लेके जाते थे, यहां पर एक कंपोजिट वाला मिलता है आपको, ये कंपोजिट वाला अगर आपको याद होगा तो। और जब हम आगे लेके जाते थे इस डाल्टन प्रेशर को तो हमको कुछ ऐसा भी मिल जाता था, याद करो। देखो इस तरह से, थोड़ा सा वो भी दिखा देता हूं मैं आपको, चांसेस कम रहते हैं बट ठीक है, पता होना चाहिए। Total pressure equal to P one naught minus P one upon X two plus P one naught, ऐसा कुछ मिलता था आपको, याद है? याद है? कितने लोगों को याद है ये? ऐसा कुछ तो मिलता था, याद करो जरा, याद करो बच्चे, ऐसा कुछ मिलता था, याद है कि नहीं? यस बोलो, याद आया? बहुत बढ़िया। इधर देखो जरा, अब हम बोलेंगे ये वाला फॉर्मूला भी अपने को पता है, रॉल्स लॉ है, simple. Relative vapour pressure lowering काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, काफी इंपॉर्टेंट है भाई, छाप दो इसको, छाप दो। समझा? समझा? कोई डाउट? यस। आगे देखो, P one not equal to vapour pressure ये होता है, ऐसा फुल फॉर्म दिया हुआ है, ये बढ़िया से पढ़ लो एकदम, ये काम आएगा। वेपर प्रेशर लोअरिंग का सर और क्या है? तो वेपर प्रेशर के लिए देखो मोलार मास के टर्म में ये हो सकता है, H2 को अगर हम रिलेट करेंगे तो N2 अपॉन N1 होता है, बाद में हम इसको सॉल्व करते हैं, हम बोलते हैं कि ये N2 अपॉन N1 बन जाएगा। कुछ याद आया? उस हिसाब से हमारा नया वाला फॉर्मूला कुछ ऐसा बन जाता है। कुछ याद आया क्या? अरे सर एकदम याद आ गया, एकदम याद आ गया, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला question, equation for boiling point याद कर लो, delta TB equal to TB minus TB naught, और डेल्टा टीबी का फॉर्मूला केबी के टर्म में ये होगा, और इसको लेंगे तो भाई ये ट्रिक के साथ आता है, क्या बोलती है पब्लिक ट्रिक में? डेल्टा टीबी इक्वल टू वो आएगा, अपना टाइम आएगा, ओ ओ आएगा, वो आएगा, केबीसी खेलेगा, केबीसी बोलने का, ठीक है। और कितने रुपए जीतेगा? हजार रुपए जीतेगा। समझ में आया?
वो आएगा केबीसी खेलेगा, हजार रुपए जीतेगा, और वो हजार रुपए किसको देगा? मेरे को देगा। मेरे को बोले तो उसके साइड से मैं कौन? दूसरा बंदा। और W2 का उल्टा करने का W1। ये भाई क्या बोलती पब्लिक? सबको समझा मैंने क्या बोला? सबको समझा मैंने क्या बोला? जल्दी बोलो, जल्दी बोल बच्चे। क्या ये बात एकदम क्लियर है? क्या ये बात एकदम क्लियर है? एकदम कंसेप्ट में जा रहा है, एकदम दिमाग में जा रहा है। और उसके हिसाब से फिर M2 को मॉडिफाई करने का, M2 यहां आ गया, डेल्टा टी भी नीचे आ गया। देखो उसके हिसाब से ये आपका प्यारा प्यारा आंसर बन गया। समझ में आया? समझ में आया? अगला क्वेश्चन आपके लिए, डिप्रेशन। सर डिप्रेशन कॉन्सेप्ट नहीं है सर, डिप्रेशन हम हैं, हमसे बात करो सर, हम डिप्रेशन में, हमारी कोई भावना ही नहीं समझ रहा है, हमसे कोई बात ही नहीं कर रहा है, हम क्या करें? मेरे बच्चे मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं कि अगर तुम ये लेक्चर बैठ जाते हो डिप्रेशन तुम्हारा दूर हो जाएगा। अगर तुम ये लेक्चर का पीडीएफ ले लेते हो, एंड तक सॉल्व कर लेते हो, तुम्हारा डिप्रेशन केमिस्ट्री में दूर हमेशा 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 के लिए, जब तक तुम एग्जाम नहीं दोगे। एग्जाम देने के बाद फिर बात की बात है भाई, फिर तो तुम इंजीनियरिंग के मेरिट लिस्ट में नाम आ रहा है नहीं आ रहा है, वो सेकेंडरी बात होगी, ठीक है। चलो डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा? Delta T F equal to delta T F naught equal to delta T F equal to delta T F naught minus T F. और इसका अगर हमने ले लिया के एफ तो इस तरह से बन जाएगा के एफ इंटू एम। फिर वही सेम चीज, सेम चीज अप्लाई कर दो, के बी वाला फॉर्मूला यहां पर बस एफ एफ के रूप में ले लो, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म रख दो और एम टू को भी हम क्या करेंगे, रोटेट कर सकते हैं इस तरह से। समझ में आया? समझ में आया? यस और नो? हाँ सर, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर बोले तो एमआरटी, सीधा सीधा, कहीं कहीं पे सीआरटी भी बोलते हैं, कंफ्यूज मत होना। और एम को रिप्लेस करेंगे तो वो इस तरह से भी बन जाता है, pi equal to W two into R T upon M two V, या फिर एम टू का फॉर्मूला इस तरह से भी बन जाएगा, पाई इंटू वी। समझ में आ रहा है? यस और नो? यस और no? Yes sir. Van't Hoff factor क्या बोल रहे हैं वैंट हॉफ वाले भाई साहब? तो वैंट हॉफ फैक्टर का ना ये सब तामझाम इतना नहीं करने का, अपने को सिंपल तरीका समझने का। वैंट हॉफ का फॉर्मूला क्या होता है मैं दिखा रहा हूं आपको। एक याद रखना, अल्फा मतलब आई, आई बोले तो मैं, मैं किधर ऊपर, और नीचे वाले बंदे नीचे, एन बोले तो नीचे, एन बोले तो नीचे, मतलब मैं बोले तो ऊपर, एन बोले तो नीचे। क्या? तो I minus one, N minus one, ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वैंट हॉफ फैक्टर के अंदर। सर और कौन सा इंपॉर्टेंट है? और जो तुमने पीछे पढ़ा था, जो तुमने पीछे पढ़ा था उसमें आई मल्टीप्लाई कर दो, खत्म, गेम ही चोर कर दो सीधा। अब एक डाउट कॉमन आ रहा है कि सर हमको पता नहीं चल रहा है डब्ल्यू कौन है, एम कौन है। तो अब देख बच्चे, इस चैप्टर में ना बहुत खास होने वाला है। जब आप बोलते हो डब्ल्यू वन, ध्यान से देखो जरा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंटेंट देने जा रहा हूं मैं। तो हम बोलते हैं मास ऑफ सॉल्वेंट। जब हम बोलते हैं डब्ल्यू टू, तब ये बंदा होता है मास ऑफ सॉल्यूट। जब हम लेते हैं एम वन, तब हम बोलते हैं मोलार मास, ध्यान से देख बच्चे, मोलार मास ऑफ सॉल्वेंट।
जब हम लेंगे M2 तब बोलेंगे molar mass of solute. Oh my god, ऐसा है क्या? जी हां ऐसा है। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? अरे यहां पर बैठा हर एक बच्चा समझ में आ रहा है? यस और नो? chemistry में 45 प्लस नहीं जा रहा है क्योंकि तू लेक्चर कहां बैठा है बच्चा मेरा, आज तो बैठ रहा है लेक्चर, अरे आज के बाद तेरा जाएगा 45 प्लस, तू देख बस यहां पर। यस, समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट, कहीं पर भी किसी को भी? मोलार मास का पूरा कंसेप्ट यहां पे क्लियर हो चुका है, फुल फॉर्म पूरा क्लियर है एकदम। बहुत से लोगों को फुल फॉर्म नहीं समझ में आता है, अब समझ में आ गया कि सर ये लोग क्या हैं, कौन से लोग क्या हैं, आज समझ में आ गया सर। अब यहां पर जो फॉर्मूला बताया था मैंने, ये भी याद रख लो, ये भी याद रख ले बच्चे, जहां पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का फॉर्मूला होता है। क्या आप तैयार हैं? क्या आप तैयार हैं? यस सर। सॉल्यूशन चैप्टर के मोस्ट मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस यहां पर आपके लिए आ रहे हैं। जैसे आपने सॉलिड स्टेट को फोड़ दिया, चुटकियों में आग लगा दिया, कंसेप्ट के साथ आप खेल रहे हो एकदम, वैसे ही सॉल्यूशन को भी करना है। क्या हर एक बच्चा एकदम तैयार मोड में है? क्या यहां पर बैठा हर एक बच्चा एकदम तैयार मोड में है? Yes sir, we are on fire, एकदम आग लगाने वाले मोड में। क्या बोलती पब्लिक? अरे यस और नो, यस और नो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। इधर देख बच्चे, इधर देख जरा। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर वन, चमचमाता हुआ क्वेश्चन, चमचमाता हुआ क्वेश्चन आपके एकदम खास तरीके से। Which among the following values of concentration has the same values of delta TB and KB? मतलब sir delta TB equal to KB into M होता है। हमको पूछ रहा है कि delta TB equal to KB कब होगा, तो हम बोलेंगे जब मोलालिटी वन होगा, मतलब वन मोलार वाले केस में, वन मोलार वाले केस में। राइट आंसर आ गया नंबर बी। कैपिटल एम मत मार्क करना, वो मोलारिटी हो जाता है। Capital M is like molarity, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। समझ में आया? समझ में आया क्या बोला मैंने? यस यस यस। चलो अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, चमचमाता हुआ क्वेश्चन है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन में ना भाई टाइम भी लगेगा। देखो आप यहां पे सॉल्यूशन चैप्टर भी खतरों वाला ही है, सॉलिड स्टेट से कम मत समझना, सॉलिड स्टेट से एक गुना ज्यादा ही रहेगा, क्योंकि इसके भी न्यूमेरिकल ना एकदम तहलका मचा देने वाले हैं। यस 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 यस। चलो calculate the molar mass of a solute when 1.6 gram of non volatile solute, मतलब नॉन वोलेटाइल बोला तो W2 बोलने का, कितना 1.6। क्वेश्चन देखो समझ में आ जाएगा। Dissolve in 86 gram of solvent बोले तो W1 कितना 86 ग्राम।
Lowers the freezing point by 0.34 K, बोले तो डेल्टा टी फ्रीजिंग पॉइंट बोला डेल्टा टी एफ कितना 0.34 के, समझा। आगे बोला है लोअर्स मतलब वही डिप्रेशन जैसा हो गया, और के एफ का वैल्यू भी दिया है, कितना दिया है 1.1 से, केजी में दिया है क्या, चेक करो जरा यहां पर। यस सर, जब कभी भी ये केजी में दिया जाएगा, बहुत ध्यान से सुनो, जो अभी नया वाला कंसेप्ट है ना बच्चा, वहीं पर लोग गलती करते हैं। जो अभी केजी में दिया रहेगा केएफ, अगर केजी में दे दिया है तब वो हजार वाला फॉर्मूला यूज करना है, और अगर केजी में नहीं दिया है, मान के चलो कि ये केजी यहां से गायब है, केजी नहीं दिया है, सिर्फ आपको केल्विन दे दिया है और ग्राम दे दिया है, तब हजार वाला फॉर्मूला यूज मत करना, हजार नहीं हटा देना, फॉर्मूला वही रहेगा लेकिन हजार वहां से गायब कर देना। 2023 के पेपर में इस टाइप का क्वेश्चन एक छप चुका है, ओपनली बोल रहा हूं, आप मुझे चैट में भेजेंगे भी, आप मुझे मैसेज करेंगे कि सर जैसा आपने बोला था वैसा ही आया था। अभी भविष्यवाणी कर रहा हूं मैं, अभी भविष्यवाणी कर रहा हूं, ये सच्चाई बता रहा हूं, गारंटीड क्वेश्चन उसमें से आएंगे, इस तरह के क्वेश्चन गारंटीड आने वाले हैं। ये समझा कब लगाना है कब नहीं लगाना है, क्लियर है एकदम। अब देखो जरा यहां पर, अब देखो जरा यहां पर क्या पता लगाना है sir, calculate the molar mass. Sir molar mass कैसे निकालेंगे? अरे यार तू मोलार मास के पीछे क्यों जा रहा है, तो नॉर्मल फॉर्मूले के पीछे जा। इधर देख जरा, delta T F equal to वो आएगा, केबीसी खेलेगा, हजार रुपए जीतेगा, वो हजार रुपए मेरे को देगा, डब्ल्यू टू का डब्ल्यू वन करने का, समझा। अभी किसमें इंटरेस्ट है, मोलार मास बोले तो एम टू में इंटरेस्ट है, क्योंकि क्या बोला है molar mass of solid M two, तो एम टू का फॉर्मूला क्या हो गया, M two equal to W two into K F into एक हजार divide by delta T F into W one. क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? जल्दी बोलो। ओ मेरे भाई, अरे कुछ बोलना मेरे भाई, ओ मेरे भाई इधर देख जरा, डब्ल्यू टू क्या है सर 1.6, के एफ क्या है सर 1.17 इंटू एक हजार divide by delta T F कितना है सर 0.34 ले ले भाई। आगे क्या दिया है डब्ल्यू वन एटी सिक्स, खतरों वाले न्यूमेरिकल से खेल रहे हैं, ये तो होना ही था, ऐसे ऐसे कंटेंट तो आने ही थे भाई। अपन इधर सोल्यूशन रख के टिक मार्क नहीं करने वाले हैं, रियल में सॉल्व करने वाले हैं, समझे कि नहीं? नहीं तो मालूम पड़ा एक प्रेस बटन दबाया ये सोल्यूशन आ गया, चल भाई इधर दिखा दे, ये इससे मल्टीप्लाई, अरे भाई ऐसा बताना बहुत ईजी होता है, ओपनली बोल रहा हूं। क्या होता है मालूम है तकलीफ, कि जब कभी भी तुम सोल्यूशन देखते हो ना तुम्हें सब आ रहा है, अरे सर क्या इजी है, क्या इजी है, क्या चमक रहा है ये, लेकिन जैसे ही तुम, जैसे ही तुम पेपर में लेके बैठते हो सेम क्वेश्चन, ट्रस्ट कर बच्चे, तेरे को कैलकुलेशन आता ही नहीं है, तेरे को कंसेप्ट आ गया है लेकिन कैलकुलेशन नहीं आ रहा है, कुछ भी कर ले नहीं आ रहा है, क्या करेगा? ये सच्चाई है। इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ऐसे ऐसे ना न्यूमेरिकल को सॉल्व करके देखो, कंसेप्ट समझने के बाद भी सॉल्व करो, वो देखो आ रहा है कि नहीं। एक मानो पड़ा एक क्यूब निकालने नहीं आ रहा है, बाकी तो छोड़ दो, बहुत दूर की बात है, एक क्यूब ही निकालने नहीं आ रहा है, समझा? समझा? इसीलिए एकदम दिमाग पे जोर डाल के रहने का, ठीक है। चलो यहां देखो जरा, अभी क्या करने का, सॉल्व करो इसको बढ़िया तरीके से सॉल्व करो। अगर ये हजार को मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा एक एक सात, ये वन सिक्सटीन सिक्सटीन हो गया, मतलब हमारा आंसर आ गया सोलह वन वन सेवन, नीचे है zero point three four into eighty six. बोलो इतना समझा? यस सर। आगे भी अपने को सॉल्व करना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी है अपने को, तभी अपने पास सॉल्यूशन के अलावा कोई चारा नहीं है भाई। मेहनत ही एक सहारा है। मल्टीप्लाई करो आप लोग जरा जल्दी से, छह सत्ते बयालीस को दो, कैरी गया चार, छह कम छह चार दस जीरो, कैरी गया वन, छह कम छह एक सात। चेक करो एक बार फिर से, छह सत्ते बयालीस को दो, कैरी गया चार, छह कम छह चार दस, छह कम छह, छह कम छह एक सात, ठीक है। फिर यहाँ पे सात एक एक, कितना आ गया जरा चेक करो, दो सात आठ एक, वन एट सेवन टू आ रहा है, वन एट सेवन टू। तो यहां पर आ गया one eight seven two divide by zero point eight six को थर्टी फोर से मल्टीप्लाई करो, चार छह चौबीस को चार कैरी गया दो, चार अठे बत्तीस तैंतीस चौंतीस, तीन छह अठारह को आठ, तीन अठे चौबीस एक पच्चीस, चार आठ चार बारह, पांच तीन आठ एक नौ दो, ठीक है। इसका आंसर आ रहा है twenty nine point three two four, twenty nine point three four ऐसा आ रहा है। अगर मैं मेरे आंसर को देखूं ना तो ऐसा लग रहा है कि मैं 1872 को मैं 29 से डिवाइड करके ट्राई कर सकता हूं, एक रफली रिस्क ले सकता हूं। तो 1872 को अगर मैं 29 से डिवाइड करूं, देखो जरा कितना आ रहा है, लगभग लगभग देख लेते कितना आ रहा है, 29 मतलब कि 30, तीन छह अठारह मतलब छह बार तो जाएगा, छह अठे छह, छह नौ चौवन को चार कैरी गया पांच, छह दूनी बारह, बारह पांच सत्रह, ठीक है। ये आ गया तीन, ये आ गया एक जीरो, तीन चौका बारह, लगभग चार बार जा रहा है, 64 के आसपास आंसर आ रहा है हमारा। आप चेक करो आंसर कितना मिल रहा है, मेरा आंसर 64 आया, आपका कितना आया? चैट बॉक्स में हंगामा मचाओ, ये इंपॉर्टेंट है बच्चा। बहुत से लोग क्या करते हैं, मैं आपको बता रहा हूं, 90% बच्चे लोग को लगता है ना कि अरे सर इतना क्या सॉल्व करने का, मेथड समझ में आ गया ना, बस अपन एग्जाम में करेंगे। और एग्जाम में ऐसे बच्चे जो होते हैं, एग्जाम में ऐसे बच्चे जो है ना नैया डुबा के आते हैं, वो नैया डुबा देते सीधा, बोलते सर मेरा ना एक भी आंसर जो है ना मैच ही नहीं हो रहा था, पता नहीं क्यों। फिर मैं एंड में ना सर वो रिव्यू में डाला था, लेकिन रिव्यू में बाद में चेक करने का टाइम ही नहीं मिला, बाद में मैंने छोड़ दिया। जेन्युइन सच्चाई बता रहा हूं, एकदम एक स्टूडेंट के दिल की बात बता रहा हूं, क्योंकि बच्चे लोग मेहनत नहीं करना चाहते, और जो मेहनत नहीं करेगा ना उसको सफलता मिलने वाली नहीं है, सफलता मिलने वाली नहीं है। अगर तुम सोच रहे हो शॉर्टकट करके जाओ, ठीक है, तो भाई इसका तो कोई शॉर्टकट खास है नहीं, ये इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, जो फॉर्मूला ओरिएंटेड होता है ना उसका कोई शॉर्टकट नहीं होता है, ठीक है। देखो यहां पर which of the following solution, ये थोड़ा सा मजेदार लग रहा है, which of the following solution has a minimum freezing point depression assuming complete dissociation. भाई इसमें से वो कौन बंदा है जिसका डिप्रेशन कम होना चाहिए, मिनिमम डिप्रेशन होना चाहिए। यहां पर एक प्रिंटिंग मिस्टेक लग रहा है, ये टू नहीं आना चाहिए था यहां पर, ठीक है, ये NaCl फॉर्मूला होता है। चलो देख लो जरा यहां पर, चलो बताओ फटाफट आंसर जरा बताओ जरा, मैं देख लेता हूं। What will be the correct answer, जल्दी से दिमाग चलाओ, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, फटाफट फोड़ दो, जल्दी बोल बच्चे। Yes yes yes, A answer, B answer, क्या बोल रहे हो, सी आंसर, भाई ए बी सी डी चारों आंसर, ऐसा कैसा हो गया? इधर देखो एक वर्ड यहां पर यूज किया है मिनिमम, अगर बोलता मैक्सिमम, अगर क्या बोलता मैक्सिमम, तो हम क्या बोलते हैं कि जो ज्यादा आयन बनाएगा वही आंसर होगा, क्योंकि मैक्सिमम फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन का मतलब होता है, मैक्सिमम फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन का मतलब होता है ज्यादा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होनी चाहिए। ये मिनिमम बोल दिया, उल्टा कर दिया, मतलब सर कम आयन जो बनाएगा, कौन कम आयन बनाएगा, केसीएल कम बनाएगा और एनएसीएल कम बनाएंगे, तो ए और सी में से एक आंसर होगा। लेकिन इसका अमाउंट है 0.2, जबकि इसका अमाउंट है 0.1, तो इसका मतलब कि सबसे कम ये वाले भाई साहब होंगे। राइट आंसर हो गया हमारा नंबर सी। क्या ये बात दिमाग की एकदम नसों में उतर गया? अब बहुत सारे बच्चे आके बगावत करेंगे, सर आपने हमको धोखा दिया। मैं बोला क्या हो गया सर, आपने जब हमको पढ़ा रहे थे तब तो आप बोले थे कि जो ज्यादा आयन बनाएगा उसको मार्क करके आना। बच्चा क्वेश्चन तो देख, पहला क्वेश्चन तो देख, क्यों मैंने ये क्वेश्चन लिया है, कुछ तो खास होगा इस क्वेश्चन में, यही खास है। सारे बच्चों को एक कॉमन चीज पता होती है, जो ज्यादा आयन बनाएगा उसको टिक मार्क कर देना, आंसर राइट है। बच्चा यही गलती तू भी करेगा, यही गलती तू भी करेगा। यहां पर बोला है मिनिमम फ्रीजिंग पॉइंट बोला है, मिनिमम फ्रीजिंग मतलब जो सबसे कम दिखाएगा, जिसकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी सबसे कम रहेगी। समझ में आया? अब समझ में आया? एकदम क्लियर है, एकदम क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला question, what is the molality, what is the molality of a solution when freezing point of a solution is lowered by, मतलब डेल्टा टीएफ की बात कर रहा है, डेल्टा टीएफ दे दिया है भाई 0.5 के एंड क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट मतलब केएफ दे दिया है, क्या दिया है 1.17 किलो केल्विन वाला दिया है। मोलालिटी पूछ रहा है मतलब एम पूछ रहा है। सर अरे सर ये क्वेश्चन को तो मैं फोड़ दूंगा। Delta TF upon KF, delta TF का वैल्यू है 0.5, केएफ का वैल्यू है 1.17। क्या ये बात समझ में आई? अरे एकदम समझ में आ रही सर, आगे बढ़ो आप, बिंदास आगे बढ़ो। इसको क्या करेंगे हम, इसको 50 कर देते हैं, 10 से मल्टीप्लाई करके 50 कर देते हैं, नीचे वाले को 11 ले लेते हैं, है कि नहीं? वेरिएशन तो काफी दिख रहा है मुझे, 11.7 मतलब 11.7 बोले तो 12 के आसपास। 50 अपॉन अगर मैं 12 करता हूं तो 25 अपॉन 6 हो जाएगा, 6 चौका 24, ऐसा कुछ आ रहा है क्या? हाँ सर एक आंसर तो दिख रहा है, कौन सा? पहला वाला आंसर दिख रहा है। नहीं वापस जरा देखो, मैं गड़बड़ तो नहीं हुआ ना? अच्छा ये 50 कैसे हो गया, तो पचा-, 5 आएगा, सॉरी, मतलब वही है 0.43 वाला आंसर मुझे फिलहाल मैच होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप चेक करो एक बार, देखो जरा यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर 100 से मल्टीप्लाई करूं, यहाँ पर भी 100 से मल्टीप्लाई करूं, तो ये भाई साहब बन जाएंगे 50, ये बन जाएंगे 117। एक काम करो, एक और 10 से ले लूं, एक और दस से मल्टीप्लाई कर देता हूं। क्यों सर इतना बड़ा नंबर क्यों ले रहे हो? वन वन सेवन इंटू टेन का पावर माइनस वन कर देंगे यार, इसको सॉल्व करो बस। तो ये हो गया पांच सौ डिवाइड बाय वन वन सेवन। अब ये शकल से लग रहा है चार बार जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस को आठ, करेंगे तो चार एकम चार दो छह, चार एकम चार, समझ में आया? दस में से आठ गया दो, नौ में से छह गया तीन, जीरो। देखो ये लगभग कितना जाएगा, दो या तीन बार जाएगा, ठीक है, दो या तीन बार जाएगा शायद से, दो या तीन जाएगा, मतलब फोर्टी टू या फोर्टी थ्री। तो राइट आंसर कौन आ गया बोलो? राइट आंसर कौन आ गया भाई, बिना किसी ज्यादा टाम झाम के बोलो सर राइट आंसर ये आ गया। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी? यस और नो? अरे बचे हुए चार सौ लोग कहां गए? नहीं सर उनको सिलेक्शन नहीं चाहिए, उनको सिलेक्शन नहीं चाहिए, कोई बात नहीं। मैं देखो पिछली बार भी जब मैंने लिया था ना लेक्चर, जो बच्चा एंड तक रुका था, जो बच्चा एंड तक रुका था, उसका मैसेज भी मुझे आया था कि सर हम आपके लेक्चर को पूरा शुरू से लेकर अंत तक देखे थे, हम नहाना छोड़ दिए थे क्योंकि उस दिन मैंने सुबह से चालू किया था। वो लेक्चर आज भी यूट्यूब पर अवेलेबल है, आप उसको देखना जरूर। ये सब होने के बाद जो है ना, एक बार नौ घंटे का लेक्चर टू एक्स की स्पीड में, थ्री एक्स की स्पीड में जरूर देखना, जहां पर पूरा सिलेबस मैंने कवर किया है। तो अलग से नौ घंटे का कोई आपको लेने की जरूरत नहीं है। यहां पर मैं जो क्वेश्चन ले रहा हूं वो ऑलरेडी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, तो इस साल क्या आने वाला वो मैं ऑलरेडी बता रहा हूं, लेकिन थोड़ा सा बस अपने आप को सेफर साइड के लिए नौ घंटे का भी लेक्चर देख कर जाना, फिर देख बच्चे क्या तू कहर मचाएगा, फिर देखना देख के तू कहर मचाने वाला है। अगला question, what type of solution is bronze? Bronze किस टाइप का सॉल्यूशन है? सर ब्रोंज तो एलॉय होता है, और एलॉय होता है solid in solid without any doubt. इसका मतलब मैं ये क्वेश्चन डाल रहा हूं, इसका मतलब मैं ये उम्मीद कर रहा हूं कि हर एक बच्चा, हर एक बच्चा जो टेबल दिया गया है आपको वो घिस कर आओगे, टेबल को घिस कर आओगे एकदम अच्छे से। कौन से टेबल को? सॉल्यूशन वाले टेबल को। अगला क्वेश्चन, ये रहा चमचमाता हुआ एक और बढ़िया सा question, calculate the solubility S निकालना है, के एच इंटू पी होता है। के एच कितना दिया है भाई? हेनरी लॉ कांस्टेंट 6.85 इंटू टेन का power minus four, mole decimetre cube ATM दिया है और ऊपर भी एटीएम लिखा है, मतलब देखो यहां पर एटीएम दिया है तो इतना दिक्कत नहीं आ रही है, इतना दिक्कत नहीं है। Calculate the solubility of a gas dissolve in 0.75 ATM if the solubility of water in and 1 ATM pressure is this much. ठीक है, मतलब ठीक है वही आपको दिया, कोई दिक्कत नहीं है। तो बोलो यहां पर केएच का वैल्यू दे दिया है, प्रेशर आपको पूछ रहा है 0.75 से निकालने के लिए बोला है। चलो सॉल्व करो, आंसर बताओ, सॉल्व करो, आंसर बताओ जल्दी से। 6.85 में 0.75 को मल्टीप्लाई कर बच्चा, जल्दी बोलो what will be the right answer, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ।
जल्दी बोलो। यस, अगर मैं रफली रफली पकड़ लूं 68 को, अगर मैं 70 ले लूं या 7 ले लूं, सात सत्ते उनचास, मतलब ये पॉइंट फाइव की वजह से ये ना 50 के आसपास लगभग आएगा, 50 के आसपास आएगा। देखो मैं कैसे दिमाग चला रहा हूं, ये ले लिया मैंने लगभग सात, सात सत्ते उनचास और ये पॉइंट फाइव है तो लगभग 50 के आसपास आएगा। 50 मतलब मेरा आंसर सीधा 51 वाला आंसर आ जाएगा, राइट। समझ में आया मैंने क्या किया? समझ में आया मैंने क्या किया? क्लियर है एकदम? कैसे दिमाग चलाया? आपको भी ऐसे दिमाग चलाना है, ठीक है। तो इसका आंसर लगभग 5.1 के आसपास आएगा, सॉल्व कर लेना। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा, calculate the molal elevation constant. Sir ये मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट क्या होता है बच्चा? ये के एच, ठीक है, या केबी की बात कर रहे हैं, तो ये केबी की बात कर रहे हैं, बॉइलिंग पॉइंट बोला ना आपको। व्हेन सोलह साठ gram of non volatile solid, मतलब के डब्ल्यू टू दिया हुआ, सॉलिड मतलब डब्ल्यू टू कितना दिया है 60 ग्राम, ठीक है। Having molar mass, molar mass मतलब, हैविंग मोलार मास मतलब एम टू बोला है, कितना 132 ग्राम। बोल रहे हैं in dissolve in 180 gram of solvent, dissolve in 180 मतलब डब्ल्यू वन दे दिया 180, चलेगा। आगे बोला बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन मतलब डेल्टा टीबी आपको दे दिया है 7 के, तो पूछ रहा है कि बताओ के बी क्या होगा। क्या आपको, अब आपको क्वेश्चन है कि सर हमको केजी में आएगा कि नॉर्मल में आएगा, हमको कैसे पता चलेगा, हमको कैसे पता चलेगा कि क्या, क्या करना है? तो देख बच्चे यहां पर आंसर में लिखा हुआ है KG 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 KG. KG का मतलब है कि हमको हजार लेना पड़ेगा, हमारे फॉर्मूले में हजार वाला वैल्यू लेना पड़ेगा, मतलब डेल्टा टीबी इक्वल टू वो आएगा, केबीसी खेलेगा, हजार रुपए जीतेगा, इसके बाद वो मेरे को देगा इंटू डब्ल्यू वन। समझ में आया? अब हमको किसमें इंटरेस्ट है? केबी में इंटरेस्ट है, तो केबी यहीं रहने दो, बाकी सबको शिफ्ट कर दो, केबी यहीं रहने दो, बाकी सबको शिफ्ट कर दो, divide by W two into एक हजार। क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर है सर? डेल्टा टीबी कितना है? 7, एम टू कितना है? 132, डब्ल्यू वन कितना है? 180। क्या बात है, सही। एम टू कितना है? डब्ल्यू टू कितना है? 60। आगे ले लो 1000। मजा आया? मजा आया, फुल मजा आया सर। आगे क्या करेंगे? एक जीरो कट गया, ठीक है। आगे देखो छह तिरिक अठारह, छह दहा में साठ, बराबर ना, एकदम सही सर। अब इधर देखो जरा, अब इधर देखो K B equal to seven into three into one thirty two divide by एक दो तीन ज़ीरो डिवाइड बाय एक हज़ार है भाई। मल्टीप्लाई करो, आंसर लेकर आओ, खत्म। सात तरीका इक्कीस आ गया देखो। तो 132 thirty two into twenty one कर दो। 132 four six two to सात सात दो, ऐसा कुछ आ रहा है क्या? यस सर कितने प्लेस पे डिस्मल आएगा? कहीं पर भी नहीं आएगा। एक हज़ार से डिवाइड करो, एक दो तीन, टू पॉइंट सेवन सेवन, एकदम करेक्ट आंसर आया सर। मज़ा आ गया इस आंसर को देख के। वाह भाई वाह वाह, क्या आंसर मैच हुआ है, क्या आंसर मैच हुआ है, वाह वाह, मज़ा आ गया देख के। फुल हंगामा हो रहा है, फुल हंगामा हो रहा है एकदम, ऐसा लग रहा है वसूल है सर, फुल वसूल है लेक्चर, वसूल भाई चालू है यहाँ पर, है कि नहीं? What is the osmotic pressure, मतलब बोले तो पाई, बोले तो pi of this solution prepared by dissolving. देखो यहाँ पर बहुत सारे इंफॉर्मेशन दे रहा है, तो हम थोड़ा सा रुक जाते हैं। Prepared by dissolving 8 gram solid, मतलब W2 की बात कर रहा है, कितना ग्राम? 8 ग्राम। वॉल्यूम दे दिया 6 डेसीमीटर क्यूब, जो कि 6 लीटर माना जाता है। वाटर एट 300 केल्विन, मतलब टेम्परेचर 300 के दे दिया है। आर का वैल्यू भी दे दिया है, देखो एटीएम डेसीमीटर क्यूब सब दिया हुआ है। तो अब हमको बोला है कि चलो बताओ ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है। I equal to M R T होता है, क्या ये बात पता है? यस सर, इसको हम N two upon V R T बोलते हैं। अब N2 को अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमको मिल जाएगा M W two upon M two V R T. Real में ये फॉर्मूला बन जाता है पाई का। समझा मैंने क्या किया? देखो pi equal to M R T होता है सर, एम को रिप्लेस करेंगे एन टू अपॉन we से, क्योंकि मोलारिटी मतलब मोल अपॉन वॉल्यूम होता है, और मोल, जो मोल होता है वो W two upon M two मतलब मास अपॉन मोलार मास। इस तरह से मेरा पाई का फॉर्मूला बन गया। अब इस पाई को क्या करेंगे, सिर्फ सॉल्व करना है, सिर्फ सॉल्व करना है। डब्ल्यू टू कितना है बस देखो और आंसर बताओ, आठ। एम टू कितना है सर, नहीं दिया है तो ऊपर पढ़ो, दिया रहेगा कहीं ना कहीं। देखो मोलार मास लिखा ना आपको सिक्सटी, लिख दो, समझा। वी कितना है सर, वी छह दिया है, ऊपर आर कितना है जीरो पॉइंट जीरो एट टू है, टी कितना है तीन सौ है। समझ में आया, मजा आ रहा है? इसका दो जीरो इसमें डाल दो तो एट इंटू थ्री बन गया, और ये जीरो पॉइंट एट टू था ना बच्चा, एक दो मतलब ये एट पॉइंट टू बन जाएगा। इसको बोलो तीन सौ साठ कर दो, तीन से कट कर बच्चे, तीन एक कम तीन, तीन दूनी छह, जीरो। समझ में आया? मतलब ये आठ आ गया, ये आठ पॉइंट टू आ गया और नीचे एक सौ बीस आ गया। और कुछ है तो बोलो। आठ अट्ठे चौसठ, काफी आसान तो लग रहा है यार मुझे, पता नहीं क्यों फीलिंग तो आ रही है, आ जाएगा मुझे लग रहा है। आठ अट्ठे चौसठ, देखो यहाँ पर आठ दूनी सोलह को छह, अस्सी लगा एक, आठ अट्ठे चौसठ, एक पैंसठ, साठ पांच पैंसठ, इतना आ गया। इसको एक सौ बीस से डिवाइड करो, देखो कितना आएगा। अगर मैंने बोला कि इसको इंटू टेन कर दो into ten into ten कर दो तो ये बन जाएगा six five six divide by बारह इंटू हंड्रेड कर दो। मतलब अब मुझे करके दिखाओ six fifty six divide by बारह कर बच्चे इंटू टेन का पावर माइनस टू। ये सॉल्व करो, उसमें दो प्लेस पे डेसिमल लगा देना, काम खत्म है आपका। देखो six fifty six divide by बारह, बारह पच्चे साठ, मतलब ये पांच वाला आंसर राइट रहेगा। पांच वाला कौन सा है? सी आंसर लग रहा है। फिर पांच आया, फिर छह, फिर बारह चौका अड़तालीस, कितना आ गया भाई? सोलह में से गया तो आठ, जीरो, फिर बारह, बारह सत्ते, बारह चौक बहत्तर, बारह सौ चौरासी, मतलब जीरो फाइव पॉइंट फाइव के एकदम नजदीक आ रहा है, फाइव पॉइंट फाइव के नजदीक आ रहा है। तो हमने क्या बोला कि फाइव पॉइंट फाइव को, फाइव पॉइंट फाइव नहीं सॉरी कितना आ रहा है भाई, फिफ्टी फाइव आ रहा है मेरे बोलने का मतलब, पॉइंट क्यों निकाल रहा हूं मैं, फिफ्टी फाइव आया मतलब, ठीक है, या फिफ्टी फोर बोल सकते हैं इस तरह से, फिफ्टी फोर पॉइंट सिक्स आ रहा है, जिसको हम बोल सकते हैं कि यार फिफ्टी फाइव के नजदीक आ रहा है। और फिफ्टी फाइव को सौ से डिवाइड कर दो, सिंपल, फिफ्टी फाइव डिवाइड बाय सौ कितना आ गया भाई, जीरो पॉइंट फाइव फाइव आंसर आ गया आपके लिए नंबर सी। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? फुल धमाल हो रहा है एकदम बढ़िया वाला। जो बच्चा साथ में बैठा हो उसको मजा आ रहा होगा कि सर क्या बात है, क्या बात है, एकदम मजा आ रहा है क्वेश्चन देख के। The molality of a solution, क्या बोला इसने? Molality of a solution if boiling point increase by 1.74, boiling point increase मतलब डेल्टा टीबी 1.75 बोला है। And the molal elevation constant is, molal elevation constant is मतलब केबी बोल रहा है, कितना है 5 के केजी मोल इनवर्स, केजी आ गया, मतलब आपको सिंपल फॉर्मूला अप्लाई करना है, केबी इंटू एम, मोलालिटी पूछा ना तो M equal to delta TB upon KB. Sir delta TB कितना है 1.75 डिवाइड बाय 5 कर दो, इससे इजी क्या आएगा यार, इधर देखो जीरो पांच तिया पंद्रह, फिर दो आ गया, पांच पांच पच्चीस, जीरो पॉइंट थ्री फाइव आंसर। ये ले भाई, ये ले, ये ले, ये ले, ये ले, ये ले, बोलो मजा आया, मजा आया कि नहीं बोलो? यस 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 यस, क्या बात है, ये हुई ना बात। 2000 लोग लगातार और 15,000 पब्लिक यहां पर आ चुकी है और लाइक सिर्फ 2500। ये क्या है भाई, क्या ये नाइंसाफी क्यों हो रहा है लाइक के लिए? 5000 लाइक होना चाहिए तो तुम सिर्फ 2500। Calculate the molar mass of a solid when 2 gram of solute dissolve in 80 gram of solvent. Data बना, आंसर चल के आएगा। देखिए यहां पर कैलकुलेट मास ऑफ सॉलिड तो ठीक है, when 2 ग्राम ऑफ सॉलिड मतलब W2 दो ग्राम। दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है? बोलो सर। MHT-CET में लॉक टेबल रहेगा? एक बच्चा पूछ रहा है, बच्चा लॉक टेबल रहेगा, पीसी स्क्रीन पर रहेगा, तेरे को हाथ ऊपर करना पड़ेगा, सर आएंगे तेरे को लॉक टेबल खोल के दे देंगे, या कभी-कभी लॉक टेबल स्क्रीन के ऊपर रहता है बट मिनिमाइज रहता है, तेरे को ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। अपने हिसाब से रिस्क मत लेना, हाथ ऊपर कर देना एक बार। यस, समझ में आया? समझ में आया क्या बोल रहा हूं? दिमाग चलाना। देखो डब्ल्यू टू कितना है? टू के जी है, टू ग्राम है। Dissolve in eighty gram, dissolve in eighty gram मतलब sir W one, W one, W one elevates the boiling point by this, मतलब डेल्टा टीबी की बात कर रहा है 0.5 के। मोलाल एलिवेशन केजी में दे दिया है, मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट मतलब 3.5 केजी में दे दिया है सर। और कुछ पूछ रहा है क्या? नहीं, और कुछ नहीं पूछ रहा है। चलो फॉर्मूला बनाओ फटाफट, फॉर्मूला बनाओ बच्चा। डेल्टा टीबी इक्वल टू वो आएगा, केबीसी खेलेगा, हजार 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 रुपए जीतेगा, एम टू डब्ल्यू वन। चलो सर हमको इंटरेस्ट है मोलार मास ऑफ सॉल्यूट, बोले तो एम टू में इंटरेस्ट है, मोलार मास बोलते हैं उसको। M two equal to W two K B into एक हजार divide by delta TB into W one. Sir W two कितना है? दो ग्राम, के बी कितना है? Three point five, sorry K F या के बी, के बी बोलेंगे, my fault, ठीक है, के बी है, के बी, के बी कितना है सर? थ्री पॉइंट फाइव इंटू एक हजार, डेल्टा टीबी कितना है? जीरो पॉइंट फाइव, क्या बात है। डब्ल्यू वन कितना? अस्सी लेने का पूरा, ये देखो ऐसा कट गया, दो चौका आठ करने का, समझा क्या? इसको कट के सीधा पच्चीस आएगा, ये भाई समझ में आ रहा है कि नहीं? इसको कट गया तो पांच, एक एक प्लस मतलब सात आ गया सीधा, डायरेक्ट सात आ गया, समझा? और पच्चीस सत्ते कितना होता है? पच्चीस सत्ते आंसर, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर। क्या बोलती पब्लिक? नहीं समझा? ओ भाई समझा क्या? ए आंसर आ गया, बोलो समझ में आया? फुल बवाल तरीके से आंसर हो रहा है भाई, एकदम चकाचक है कि नहीं? अगला क्वेश्चन आपके लिए, what is the amount of solute in solution if a solution is prepared dissolving solute in five, what is the amount of solute बोला है। देखो यहां पर फिर वही चीज बोल दिया है, फिर वही चीज मांग रहा है आपसे, बार बार एक ही चीज मांग रहा है। What is the amount of solute in solution, मतलब ये कहीं ना कहीं इस बार डब्ल्यू टू बोल रहा है, अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन बोला है, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट बोला है in solution. If it is prepared by dissolving solute in this much litre, मतलब वॉल्यूम हमको दे दिया है भाई कितना, 0.5 डेसीमीटर क्यूब बोला है, ठीक है। हैविंग ऑस्मोटिक प्रेशर पाई दिया है 0.2 एटीएम, कोई दिक्कत नहीं है। मोलार मास ऑब्वियस है एम होता है, जो कि हम 2 के रूप में दिखाते हैं, 360 है, और आर का वैल्यू भी दे दिया है क्या ये बात समझ में आई? यस सर। कैसे करेंगे? पाई इक्वल टू, अब तो हमको याद हो गया, मास बोले तो W2 समझने का, अपॉन M2 समझने का वी आर टी। सर हमको W2 पूछ रहा है तो क्या करूं मैं? आरती उतारूं? उतार लेते हैं आरती, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, मतलब pi M two V upon R T. समझा क्या? समझा क्या? नया नया तरीका लगा रहा हूं एकदम आपको उड़ाने का, ऐसा कैसा उड़ रहा है एकदम धड़ल्ले से, है कि नहीं? सब, सबको समझ में आ रहा है? आगे देखो जरा सर, पाई क्या है? पाई क्या है? पाई देख बच्चा 0.2 है। सर एम टू क्या है? एम टू थ्री सिक्सटी है। सर वी क्या है? अरे 0.5, अरे वाह है, ये 0.082 ले ले। टेम्परेचर बोले तो 300 केल्विन लेने का टेम्परेचर को, कहीं पे लिखा होगा पढ़ के ले, पढ़ के ले, 300 केल्विन लिखा है क्या कहीं पर? हाँ सर लिखा हुआ है, टेम्परेचर 300 केल्विन है। अब क्या करेंगे, एक जीरो यहां पे डाल दिया, पांच बन गया, पांच इंटू जीरो टू मतलब ये पूरा का पूरा zero point two into five, पांच दूनी दस मतलब एक आ गया, इंटू थर्टी सिक्स ले लो, इसको मल्टीप्लाई करो, इसका दो जीरो यहां पे डाल दिया, eight point two into three कर दो, सिंपल उड़ाने का इन सबको, बोले तो यहां से कट कर दो, बारह आ गया सर, पांच दूनी दस, इस तरह से एक प्लेस पे डेसिमल, मतलब ऊपर पूरा आंसर आ गया बारह, इसको सॉल्व किया तो कितना आ गया, एक आ गया, तो एक इंटू बारह बोले तो बारह, बारह डिवाइड बाय एट पॉइंट टू करने का, समझा, चार से कट करने का सीधा सीधा, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, बोले तो डेढ़, डेढ़ से थोड़ा कम आएगा भाई, देखो जरा कौन सा आंसर है, डेढ़ से थोड़ा कम बोले तो 1.46 चमक रहा है अपना आंसर, चेक करो, चेक करो, 1.46 अपना आंसर आना चाहिए, एकदम सिंपल। क्यों सर? अरे क्योंकि मैंने यहां पे कुछ तरीका तुमके लिए बताया रही, देख जरा यहां पर 8.2 दिख रहा है ना, तो 8.2 मतलब मैंने क्या ले लिया, चार से कट किया तो इधर 2.1 आना चाहिए एक्चुअल में, समझा क्या? लेकिन मैंने तेरे लिए क्या किया, थोड़ा सा अरेंजमेंट किया कि डेढ़ से थोड़ा कम आंसर आएगा, 1.46 दिख रहा है अपने को, सीधा मार्क करो, राइट आंसर हो गया नंबर ए। समझ में आया? क्या कोई दिक्कत है? क्या कोई कंफ्यूजन है? किसी को कोई डाउट है? जल्दी से बोलो। एक बच्चा है सर मोलालिटी और मोलारिटी में डिफरेंस बता दो सर, हम जहां पढ़ रहे थे ना सर वहां क्लियर नहीं हो पाया था। यस, तो सर हम क्या करें सर? इधर देख जरा, मोलालिटी का मतलब होता है moles of solute divide by molality बोला है तो बोलने का मास ऑफ सॉल्वेंट, वो भी केजी में, ये मोलालिटी होता है बच्चा। दूसरा है मोलारिटी, मोलारिटी क्या है sir? Moles of solute same रहेगा, लेकिन नीचे बोलने का volume of solvent, volume of solution आ जाता है।
वो भी किसका, वो भी किसका, लीटर में या डेसीमीटर क्यूब में। समझ में आया? ऐसी बात होती है। चेक करो जरा, चेक करो। इधर देख बच्चा, तेरे को सब लिख के दे दिया मैंने, तेरे को पूरा छाप दिया मैंने, पकड़ अभी। ऊपर वाले को N2 बोलते हैं, फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन। ऊपर वाले को हम क्या बोलेंगे, सब शॉर्टकट में क्या बोलते हैं, N2। ये पूरा N2 है, ये क्या है, पूरा N2 है। समझ में आया? नीचे वाले को V, ऊपर वाले को मास बोलते हैं। इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम W1 बोलते हैं। क्लियर है? कभी कभी हम W1 अपन हजार भी लगाते हैं जब इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करते हैं। यस, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। Calculate the molality of a solution having boiling point elevation this much and molal elevation constant this much. ये तो इजी लग रहा है, एकदम इजी लग रहा है सर, ऐसा लग रहा है कि फोड़ देंगे, बिल्कुल फोड़ देंगे। देखो यहां पर कैलकुलेट द मोलालिटी, एम पूछा है, boiling point elevation delta TB 1.74 और मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट 3 के, तो हम बोलेंगे delta TB equal to KB into M. क्या ये बात समझ में आई सर? केबी कितना है, 3 है ना बच्चा। मोलालिटी कितना है पता नहीं, ये कितना है 1.74। अब क्या करेंगे, अरे अब हवन करेंगे, देखिए इधर पे 0.5 ले ले, समझा क्या, कैसे सर? अरे तीन पचे पंद्रह बोले तो दो आ गया, तीन अठे चौबीस, जीरो पॉइंट फाइव एट आ गया, समझा कैसा उड़ाया क्वेश्चन को? मतलब सर ये चांस इस बार क्या ये चांसेस ज्यादा इसके आने के, बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है, समझ में आया? 0.58 उड़ गया क्वेश्चन। अगला देखो, आइडेंटिफाई द फॉर्मूला। ये थोड़ा सा सॉल्यूशन बोल के इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन दिख रहा है, ठीक है, ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन हो गया यहां पर, बट ठीक है तुमको तो पता ही है यार, तुम क्या टेंशन ले रहे हो। लैम्डा इक्वल टू एक हजार into K upon C, this is the correct answer, ठीक है, चलेगा चलेगा चलेगा, ढूंढ लो कौन सा आंसर है, नंबर सी करेक्ट। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन आ गया बाय मिस्टेक से, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, विच ऑफ द फॉलोइंग, अरे विच ऑफ द फॉलोइंग, जल्दी बोल बच्चा, which of the following relation about relative lowering in vapour pressure is true. मतलब sir delta P upon P one not equal to अपन लिखते थे एच टू, याद है कि नहीं, और एच टू को हम बोलते थे N two upon N one. फिर इस तरह से हमारा आंसर होता था, ये हमारा आंसर होता था। कौन सा, कौन सा ये रिलेटिव लोअरिंग वाले में। चलो जरा देखते हैं कि ऐसा आंसर दिख कहां रहा है अपने को, कहीं पे दिख रहा है तो अपना मार्क कर देंगे, है कि नहीं। देखते हैं, ये तो बोला N two upon N one, ये तो झोल लग रहा है मेरे को, ये तो पक्का झोल लग रहा है। अच्छा अगर मैं बोलूं कि सर डेल्टा पी को रिप्लेस करो, आप बोलेंगे P one naught minus P one upon P one naught, क्या ये वाला बंदा और ये वाला बंदा सेम सेम है? यस सर। ऐसा आंसर दिख रहा है क्या कहीं पर? ऐसा आंसर कहीं दिख रहा है? अरे sir delta P upon P one naught, P one naught minus P one, अरे सर मार्क करो, बिंदास मार्क करो, भरोसा है अपने को, एकदम राइट रहेगा। क्या बोलती पब्लिक, यस और नो?
अगला question, oh my god, solution यहां पर खत्म हो चुका है और आपको मिलने वाला है एक बहुत प्यारा सा पांच मिनट का ब्रेक मिलने वाला है, मात्र पांच मिनट का ब्रेक चलेगा? यस यस यस। अभी कितना हो रहा है भाई? चार बज के पांच मिनट। यस सर, चार बज के पांच मिनट। तो हम मिलने वाले हैं, रिज्यूमिंग टाइम जो होगा आपके लिए, कहीं जाना नहीं भाई, चार बज के दस मिनट पे हम शुरू करेंगे। दो चैप्टर हो गया है और दो ऐसे चैप्टर में जिसमें ज्यादा कैलकुलेशन था, तो कम कैलकुलेशन वाले लोग तो ऐसे उड़ आएंगे, चुटकियों में उड़ आएंगे, टेंशन मत लेना। मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं, जाना नहीं, यहीं पर रहो, यहीं पर रहो, अभी मिल रहा हूं मैं तुरंत।
Hello everyone, yes this is Sovind sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर के अंदर। तो सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि फटाफट पहले आ जाओ, क्योंकि शुरू होने वाला है एक और, एक और जबरदस्त लेक्चर। एक बच्चा बोला सर पॉलीमर बायोमोलिक्यूल करवा दो। अरे मेरे बच्चे कल उसी का लेक्चर है, आज का लेक्चर तो पहले देखना जरा मेरे भाई। आज जो टॉपिक पढ़ा रहा हूं ना, 20 मार्क इसी में से आने वाले हैं। ये समझ लो कि आज का लेक्चर देखने के बाद आपके 15-17 मार्क एकदम डिक्टो फिक्स हो गए हैं। 15-17 मार्क इसी में से छपेंगे। बार बार बोल रहा हूं, अभी भरोसा नहीं कर रहा है। बोर्ड में बोला था, बहुत सारे लोगों ने भरोसा नहीं किया, बाद में पछताए सर गलती हो गई सर, आपके इंपॉर्टेंट पे मैंने भरोसा नहीं किया, सब वही सब आया था, बस देखा था लेकिन पढ़ा नहीं था सर, मुझे लगा किसी और का मैं छाप लेता हूं, कोई और बंदा था जिसके हम इंपॉर्टेंट पे भरोसा करके चले गए थे। यस, तो भाई यहां पर ओपनली यस एकदम रेडी पोजीशन में आ जाओ जल्दी से, सारे के सारे बच्चों आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ गांव वालों, अरे किधर हो? चलो ब्रेक टाइम आपका हो चुका है खत्म, पांच मिनट का ब्रेक हमने आपको दिया था बड़े प्यारे प्यारे तरीके से, और चार दस इस समय हो चुका है। यस, तो सर मुझे ये बता दो ये लेक्चर कब तक चलेगा, ये लेक्चर कब तक है? तो मेरा एक ही आंसर होने वाला है, कब तक है लेक्चर, कब तक है लेक्चर? जल्दी बोलो चैट बॉक्स में, जल्दी बोल बच्चे, लेक्चर कब तक है? जब तक है जान, जब तक है जान, जब तक है जान। चलो शुरू करते हैं। आयनिक इक्विलिब्रिया, ये रहा आपके सामने बेसिक से इंफॉर्मेशन, मजा आएगा आपको एकदम, ये फुल मजा आने वाला है। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का फॉर्मूला होता है alpha equal to, alpha equal to number of moles dissociated divide by total number of moles. मतलब अरे परसेंटेज कैसे निकालते हो, परसेंटेज कैसे निकालते हो सर? जो मार्क्स मिलता है उसको ऊपर टांग देते हैं, जितने में से मिलता है उसको नीचे टांग देते हैं, इंटू हंड्रेड कर देते हैं। वही तो यहां पर भी करना है, जितने लोग टूट गए ऊपर, जितने में से टूट गए नीचे, इंटू हंड्रेड किया तो परसेंट डिसोसिएशन आ जाएगा। समझा क्या? तो परसेंट डिसोसिएशन के लिए भी तुम बोल सकते हैं कि सर ये अल्फा इंटू हंड्रेड हो सकता है। क्या ये बात समझ में आई? डाइल्यूशन को, ऑस्टवाल्ड डाइल्यूशन का जो लॉ है भाई बहुत खास, बहुत खास। Alpha is directly proportional to square root of volume या inversely proportional to square root of concentration. Clear है? इसको जब हम थोड़ा सा सॉल्व करेंगे ना तो हमको ये भी मिलता है K A equal to alpha square into C, जहां पर alpha equal to K A upon C root के अंदर। इस तरह से भी बातें होती हैं। क्या ये बात क्लियर है एकदम? यस सर, जो आगे दिया गया है, टेंशन क्यों ले रहे हो इतना, आंसर दिया गया है, चलेगा? आगे बढ़े। Yes sir, K A equal to alpha square upon V या K A equal to alpha square into V, ऐसा हो सकता है। एच ए के लिए, मतलब एच ए के लिए H plus A, A minus H A होता है। एक और चीज मैं बता दूं, वीक एसिड में जो एच प्लस होता है उसका फॉर्मूला अल्फा इंटू सी भी बोला जाता है, या फिर हम बोल सकते हैं वीक बेस में जो ओ एच माइनस होता है उसका फॉर्मूला अल्फा इंटू सी भी कंसीडर किया जाता है। ये सब आपके एकदम जहन में होना चाहिए, चलेगा। इसके बाद जो के डब्ल्यू का फॉर्मूला है H plus into H minus equal to ten का पावर माइनस फोर्टीन, फिर P H plus P H equal to, ये फॉर्मूला ही मालूम होगा। पी एच का फॉर्मूला क्या है बच्चा? Minus log to the base ten, ठीक है। पी एच का फॉर्मूला क्या है sir? Minus log to the base ten O H. दिखाई दे रहा है? Relation between pH and pOH की बात करेंगे, pH plus pOH equal to fourteen. समझ में आया कि नहीं आया? यस सर, इधर देख बच्चे, इधर देख जरा। अगला हेंडरसन हैसेलबैच इक्वेशन क्या बोलता है? pH equal to P K A plus log to the base ten salt upon acid, जहां पर पी के आपका log to the base ten P K हो जाएगा। बेसिक बफर सॉल्यूशन के लिए सेम कंटेंट, बस बेस ले लेने का, सॉल्ट अपॉन बेस, और पीकेबी के लिए बिल्कुल पी एच के जैसा बताने का, minus log to the base ten K B. ये सब का सब क्या है, बेसिक फॉर्मूले दिखा रहा हूं। समझा? समझा क्या? सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट एकदम रेडी हो, एकदम रेडी हो? यस सर। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट के ऊपर क्वेश्चन निकलता है कि सर अगर बी एक्स ए वाई आ गया तो क्या करने का? मैं बोलेगा इधर देखो जरा, इधर देख बच्चे, मैं क्या बोलने वाला हूं आपको, अगर आपके सामने, अगर आपके सामने आ गया बी एक्स ए वाई अगर आ गया तो इसको जब हम तोड़ेंगे बी वाई प्लस, इसका क्रॉस होता है, ए एक्स माइनस क्रॉस होता है, ये कितनी बार एक्स बार, ये कितनी बार वाई बार, इसको सॉल्व करेंगे ना, यही चीज लोग कंफ्यूज करते हैं, सर हमको समझता नहीं क्या लेने का। बच्चा बी वाई प्लस लेने का, लेकिन कोएफिशिएंट को पावर डालने का मेरे भाई, ए को एक्स माइनस लेने का, कोएफिशिएंट को पावर डालने का। आधे बच्चे तो अभी भी कंफ्यूज है, सर हमको नहीं समझता है, हमको नहीं समझ रहा है कि आप क्या बोल रहे हो। अरे जो कोएफिशिएंट रहेगा ना पावर में डालने का, पावर में, पावर में, समझा? समझा अभी? यस और नो? यस आया समझ में क्या बोल रहा हूं मैं? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी? अब क्या करेंगे सर, अगर मैंने ले लिया केएसपी का दूसरा वाला फॉर्मूला तो भाई शॉर्टकट मारने का, x upon x, y upon y, s का पावर एक्स प्लस वाई। समझा क्या? एकदम दिमाग की नसों में बिठा दो, गारंटेड क्वेश्चन इसके ऊपर। अरे हंड्रेड एंड वन परसेंट है, आएगा ही आएगा। तो ये फॉर्मूले को एकदम याद करके जाओ, याद करके जाओ बच्चा, समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी? यस बोलो। एक एक चीज एकदम बढ़िया समझ में आ रही है, एक एक चीज एकदम बढ़िया समझ में आ रही है कि यस सर हम एकदम ट्रैक पर हैं, बहुत बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं हो रही है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। यस क्लियर है एकदम, पक्का पक्का? यस चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मेरा सॉल्यूशन चैप्टर छूट गया है, क्या आयोनिक से कंटिन्यू करूं? बिल्कुल कर बच्चे अनुराग, सॉल्यूशन का आयोनिक का कोई रिलेशन नहीं है, आप यहां से शुरू करो और आयोनिक जो है वो समझेगा आपको, और जो सॉल्यूशन है उसको बाद में देख लेना, चलेगा? आगे बढ़े, ओके चलो आगे बढ़ते हैं। क्या होने वाला है सर? अरे वही होने वाला है, वही होने वाला है। मोस्ट एक्सपेक्टेड questions. भाई बहुत मेहनत लगी है इस कंटेंट को बनाने में, तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप इसकी कद्र करेंगे, बहुत से लोगों के साथ में शेयर करेंगे, उनको बताएंगे और चैनल को सपोर्ट करेंगे। आपको पीपीटी में भी थोड़ा सा एक वैरायटी दिख रहा होगा कि हाँ सर मेहनत तो नजर आ रही है। पीपीटी में भी आपको दिख रहा होगा भाई क्वेश्चन का फॉर्मेट भी आप देख रहे होंगे, पैटर्न देख रहे होंगे, है कि नहीं? तो मेहनत तो नजर आ रही है, सही बात है। यस और नो? यस और नो? यस यस सर। चलो इसको जरा मैं बना लेता हूं, थोड़ा सा डिजाइन बना देते हैं इसको। क्या बोलती पब्लिक? यस। चलो आपको ऐसा फील आएगा कि क्या बात है सर, क्या बात है, क्या बात है, मस्त लग रहा है एकदम। चलो आगे जरा देखते हैं। ये हमारा ऑप्शन नंबर ए था। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है aqueous solution of ammonium chloride. Ammonium chloride question यहां पे लिख लूं, पहले मैं क्वेश्चन लिख लूं। यस सर, क्वेश्चन लिख लीजिए, क्वेश्चन लिख लीजिए। बोलो aqueous solution of ammonium chloride बोले तो NH4Cl, दूसरा बोला है पोटेशियम साइनाइड बोले तो KCN, तीसरा बोला है सोडियम फॉर्मेट बोले तो CH3COONA। अगर इन सबको मैं क्या कर दूं, हाइड्रोलिसिस कर दूं, अरे इनको मैं सोल्यूशन बना दूं, तो बताओ ये लोग क्या देंगे, क्या देंगे? देख बच्चा यहां पर बड़ा सिंपल काम है। इसको जब मैं पानी मिलाऊंगा तो ये क्या बनाएगा, NH4OH बनाएगा प्लस HCl बनाएगा। मतलब ये क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग एसिड आ गया। ये वीक बेस है, ये क्या है, वीक बेस है। तो मोरल ऑफ द स्टोरी क्या हो गया, स्ट्रॉन्ग एसिड आ गया। मतलब moral of the story acidic हो जाएगा। स्ट्रॉन्ग है ना इसलिए एसिडिक बन जाएगा। ये समझा? यस सर। KCN में ये क्या बनाएगा, ये क्या बनाएगा, KOH बनाएगा। ये क्या बनाएगा, HCN बनाएगा। दोनों के दोनों बंदे क्या दिख रहे हैं मुझे, ये स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग बेस, ये वीक एसिड। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या हो गया, बेसिक हो गया सर। स्ट्रॉन्ग जो आता है ना वही माना जाता है, जो स्ट्रॉन्ग आता है वही माना जाता है, स्ट्रॉन्ग वाले को मानेंगे। चलेगा। अगला, ये भाई साहब क्या बनाएंगे, ये भाई साहब बना देंगे एसिड और ये भाई साहब बना देंगे बेस। अरे सर ये तो वीक एसिड होता है, ये तो स्ट्रॉन्ग बेस होता है, इसका मतलब इसका नेचर बन जाएगा बेसिक, क्योंकि जो स्ट्रॉन्ग होता है वही आंसर आता है। तो हमारा राइट आंसर क्या आ गया, राइट आंसर क्या आ गया, बोलो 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 बोलो। यस, मेरी मां बोल रही है कोचिंग मत जा, दिनेश सर और SOVIND SIR का लेक्चर देख। अरे एकदम सही बोल रही है मम्मी, मम्मी की तो बात मान बच्चा कम से कम, है कि नहीं? यस, बहुत सारे पेरेंट्स हैं, आप ट्रस्ट नहीं करेंगे, सारे में ऐसा हुआ क्या भाई? अच्छा इसका फॉर्मेट ही चेंज हो गया, चलो कोई बात नहीं। देखो इसके फॉर्मेट में पूरा गड़बड़ हुआ है, क्योंकि आप टेंशन मत लेना, ऐसा मत बोलना सर ये ग्रीन वाला क्यों नहीं है, क्या ग्रीन वाला आंसर है, ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा जरा भी नहीं है, टेंशन मत लेना।
ठीक है, नहीं तो बोलेंगे सर ग्रीन वाला आंसर है क्या, पहले से आपने हाईलाइट करके रखा हुआ है, ऐसा नहीं है, ठीक है। चलो ठीक है, बॉक्स में डाल देता हूं आपके बस, आपके लिए बस। चलो फटाफट जरा दिमाग चलाते हैं। बोला है पीएच, अच्छा पीछे जरा देख लो भाई, ऐसा तो नहीं कोई क्वेश्चन छूट गया, नहीं बराबर है। पीएच इज 6.4 है, अगर पीएच कितना है बच्चा 6.4 है, दिमाग चलाओ पहले, अगर पीएच कितना है 6.4 है, what is the value of H plus, सोचो और आंसर दो। सर ऐसा कैसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप, पीएच हमको दे दिया है minus log to the base ten H plus, दिख रहा है? यस सर, हमको पीएच दे दिया है, कितना दिया है 6.4 minus log to the base ten H plus. मैं एक काम करता हूं, इसको शिफ्ट कर दो। देखो ऐसे केसेस में ना लॉग आपको बाय डिफॉल्ट यूज करने होंगे, ये माइनस आ जाएगा तो प्लस नहीं करने का, अरे सिंपल मैथ्स है। सर क्या बोल रहे हो, अगर कभी ऐसा हो गया कि ये वाला माइनस इधर चला गया तो हम तो प्लस करते हैं, हम तो बचपन से पढ़ रहे हैं, आप कौन सा मैथ सिखा रहे हो हमको, गलत गलत वाला मैथ सिखा रहे हो क्या, माइनस को शिफ्ट करो तो प्लस नहीं बोल रहे हो। अरे मेरे बच्चे ये माइनस जो है लॉग के साथ मल्टीप्लाई है, और मल्टीप्लाई वाला माइनस अगर कभी दूसरी जगह जाता है तो वो मल्टीप्लाई के बाद अगर डिवाइड होगा तो वो माइनस ही रहता है। समझ में आया? सागर बोल रहा है सर कब तक है लेक्चर, मेरा आंसर क्या होगा चैट बॉक्स में लिख दो तुम लोग। सा-, सागर बच्चे मैं लेक्चर कब तक लूंगा पब्लिक लिखने वाली चैट बॉक्स में, टेंशन मत ले यार, मैं जरा बता दो लेक्चर कब तक है, लेक्चर कब तक जरा बता दो। तो ये आंसर बन गया माइनस, यहां पे चला गया तो बन जाएगा माइनस ही रहेगा। अब इसको सॉल्व करने का minus six minus zero point four, समझ में आया, प्लस वन माइनस वन, बोले तो माइनस वन माइनस कितना हो गया भाई, माइनस माइनस कितना हो गया, माइनस सेवन हो गया सर, माइनस सेवन, और ये कितना आ गया प्लस जीरो पॉइंट सिक्स आ गया, समझा, मतलब आंसर आ गया minus seven point zero six, zero six आ गया, पॉइंट सिक्स लेने का इस तरह से, इतना आंसर आ गया हमारा फिलहाल, समझा। वापस देखो, वापस देखो, मैंने क्या किया, ये माइनस को इधर भेज दिया, ये माइनस को यहां भेज दिया, माइनस सिक्स पॉइंट फोर हो गया। माइनस सिक्स पॉइंट फोर को मैं ऐसे लिख दिया, देखो minus six minus zero point four, ऐसा हम लिख सकते हैं, जैसे माइनस फाइव को हम लिखते हैं माइनस थ्री माइनस टू, समझा, बिल्कुल वैसा ही मैंने ये किया, समझ में आया। अब इसमें मैंने प्लस वन माइनस वन किया तो ये माइनस वन और ये माइनस सिक्स मिलकर कितना हो गया माइनस सेवन, और ये प्लस वन जीरो पॉइंट फोर, देखिए यहाँ पे प्लस वन और जीरो पॉइंट फोर मिलकर कितना मिल गया जीरो पॉइंट सिक्स आ गया, इसमें प्लस में, तो ये प्लस में आ गया। तो हम बोलेंगे अगर ऐसा आ गया तो इसका मतलब होता है कि सेवन के ऊपर बार लगाने का, ये माइनस ना आगे नहीं लगाने का, जब ऐसा कभी आएगा ना तो माइनस के ऊपर बार लगाने का, बार। कुछ समझा क्या, कुछ गया दिमाग में? यस सर, अब समझा sir, log to the base ten H plus. अब क्या करने का, अब एंटी लॉग लेने का, इसलिए तुम्हारे बुक में देखो कुछ दिया हुआ है, क्या दिया है सर, एंटी लॉग 0.6 का वैल्यू दे दिया है ताकि तुम्हें यहां वहां भटकना ना पड़े।
यस, समझा समझा। चलो तो इधर क्या बोलने का, टेकिंग एंटीलॉग। अब मैं इतना इज्जत दे रहा हूं भाई, टेकिंग एंटीलॉग करके दिखा रहा हूं तुमको, तुम इतना इज्जत मत देना एग्जामिनर को। तुम्हारा जो रफ पेपर है वो जमा भी नहीं होगा उधर तुम्हारा, वो जमा करके वो लोग फेंक देते हैं भाई, कुछ देखते वक्त नहीं कोई। तुम इतना इज्जत मत दो, तुम सीधा बोलेगा 0.6 का बोले तो 3.9 इंटू टेन का पावर माइनस सेवन, ये राइट आंसर हो गया। देखो इसका आंसर आ गया 0.6 का 3.9, और उसके बाद जो आगे होता है ना बार के रूप में वो 0.7 के रूप में मल्टीप्लाई हो जाता है, 10 के रूप में मल्टीप्लाई, तो 3.98 सी आंसर एकदम सही है, सी आंसर एकदम सही है। समझ में आया? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, सॉल्युबिलिटी। यस किशोर भाई, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी भाई, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी। देख बच्चे, solubility of CaF2, solubility of CaF2, sir solubility बोले तो एस, तो हमको एस दे दिया है 0.078 ऐसा कुछ दिया है, ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब, मतलब सॉल्युबिलिटी मतलब कॉन्सेंट्रेशन जैसा। What is its solubility product, KSP बताओ क्या है। अब समझा, अब समझा क्या बोला है, बोलो समझ में आया इसने क्या बोला? कोई दिक्कत किसी को भी, कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन है किसी को, जरा देख लो पहले एक बार क्वेश्चन, क्वेश्चन देख बच्चे पहले और दिमाग चला, फटाफट आंसर पहले बताओ। I am waiting for you all, जल्दी से बोलो what will be the right answer for this question. Everyone in the chat box, जल्दी से हंगामा मचाओ। यस यस यस, जल्दी बोलो। आज ही बोलने वाले हो कि दो चार साल लगाओगे? फटाफट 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 राइट आंसर क्या होगा? आपको मौका मिल रहा है अपना टैलेंट दिखाने का। 95% वही होगा जो एंटीलॉग दिया रहेगा, 95% वही होगा। हाँ ये भी सच्चाई है, जो एंटीलॉग रहेगा वही आंसर होता है मोस्ट ऑफ। ये बात भी सही बोला बच्चे ने, क्योंकि एंटीलॉग अल्टीमेटली उसी का निकाल के करना होता है ऐसे क्वेश्चन में, सब में नहीं, सिर्फ उस टाइप के क्वेश्चन में। इसका आंसर बता बच्चे क्या होने वाला है, जल्दी बोल। Anyone in the chat box कोई बताएगा मुझे कि इसका राइट आंसर क्या है? चलो हम पहले क्या करते हैं, थोड़ा सा जरा दिमाग चलाते हैं कि हमको ना देखो यहां पर क्या दिया, मोलार मास आपको दे दिया है, वो भी किसमें, ग्राम पर मोल में। अब आपको मैं कुछ बताना चाहता हूं कि एक्चुअल में होता क्या है इसके अंदर। सॉल्युबिलिटी कभी ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब नहीं आता है। जैसे कि अगर मैं सॉल्युबिलिटी की बात करूं ना, तो हमने पढ़ा हुआ है कि सॉल्युबिलिटी एक तरह से कॉन्सेंट्रेशन होता है जो मोल पर लीटर आता है। अगर आपको याद होगा सॉल्यूशन चैप्टर अभी अभी हमने पढ़ाया, अभी अभी मैंने ताजा ताजा आपको बताया, तो सॉल्युबिलिटी क्या होता है, मोल पर लीटर होता है। अब यहां पर ये मोल गायब है एकदम, मोल तो है ही नहीं पिक्चर में, ग्राम पर मोल है, लेकिन यहां पे ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब दिया है। मतलब सर यहां पे ना कुछ तो झोल है। झोल क्या है कि सॉल्युबिलिटी सही तरीके से दिया नहीं है। तो पहले मैं क्या करूंगा, पहले मैं सॉल्युबिलिटी को क्या करूंगा बच्चा, ठिकाने लगाऊंगा। पहले मैं क्या करूंगा, सॉल्युबिलिटी को क्या करूंगा, ठिकाने लगाने वाला हूं। मतलब मैं ग्राम पर, ये जो आपको दिया है ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब जो दिया है, पहले मैं उसको लिख लेता हूं। तो मेरा आ गया 0.078 ग्राम डेसीमीटर माइनस थ्री डिवाइड बाय, ध्यान से देखना यहां पर, 78 ग्राम मोल इनवर्स। अब जरा दिमाग चलाना, ग्राम ग्राम कट गया, ये मोल इनवर्स जब ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा जरा बोलो, नॉर्मल मोल बन जाएगा। मतलब S equal to 0.078, ये भाई साहब बन जाएंगे नॉर्मल मोल, ये भाई साहब बन जाएंगे डेसीमीटर क्यूब डिवाइड बाय 78। कुछ समझ में आ रहा है सर? ज्यादा तो नहीं, थोड़ा बहुत आ रहा है। इसको कट करने कितना आ गया, 0.001 आ गया, मतलब आंसर आ गया हमारा 0.001, मतलब 10 का power minus three mole पर डेसीमीटर क्यूब। अच्छा तो सर एस का वैल्यू इतना आया, यही तो इसके अंदर राज है। जो इस राज को समझ गया वो बन जाएगा राजदार। क्या बोलती पब्लिक? सर आंसर तो नहीं मैच हुआ। अरे रुकना जरा, वो आ रहा है आंसर, तेरा आंसर आ रहा है, मैच होगा तो ठंड जरा रख। अब क्वेश्चन जरा पढ़, अब तो समझ में आएगा। बोले solubility of CaF2 is this much gram per decimetre cube, what is its solubility product. मतलब किसकी बात कर रहा है सर? ये केएसपी की बात कर रहा है। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट मतलब कौन? केएसपी की बात कर रहा है। क्या मैं केएसपी को आराम से सॉल्व कर सकता हूं? यस सर। कैसे? केएसपी इक्वल टू एक्स का पावर एक्स, वाई का पावर वाई, एस का पावर एक्स प्लस वाई। समझा सर? एक्स कौन है सर? अब अपना दिमाग चलाना। अगर ये CaF2 लिखा हुआ है, आज के बाद से एकदम याद कर लो, पहला जो नंबर होगा ना वो हमेशा एक्स का नंबर होगा, और जो दूसरा नंबर होगा ना वो हमेशा वाई का नंबर होगा। मतलब, मतलब केएसपी निकालना ना तो 1 का पावर 1 करो, 2 का पावर 2 करो, और एस का पावर, एस मतलब कौन? एस मतलब कौन? 10 का पावर माइनस थ्री, उसका पावर 1 प्लस 2 करो। ओ माय गॉड, माय गुडनेस, मतलब दो दूनी चार इंटू टेन का पावर माइनस थ्री का पावर थ्री। अरे सर मैं तो सर इसके पहले मार्क करने वाला था, बी आंसर मार्क करने वाला था, मैं खुश हो गया था कि मेरा आंसर आ गया, मैं खुश हो गया मेरा आंसर आ गया। लेकिन सर नहीं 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 नहीं, अब समझा सर लोग क्यों बोल रहे हैं MHT-CET 2023 अलग लेवल का होने वाला है। ऐसा क्वेश्चन करवा रहा हूं ना मैं, ऐसा क्वेश्चन करवा रहा हूं तुम्हारे लिए, करवा रहा हूं कि नहीं करवा रहा हूं? जल्दी बोलो भाई। ऐसे क्वेश्चन लोग छूते नहीं है, कौन टच करेगा, इतना दिमाग कौन चलाएगा? अपन करेंगे इजी इजी वाला। क्या इजी इजी वाला, ताकि रपा रप ऐसे अंडरलाइन करने का, ये देखिए आंसर आ गया, चल निकल। इसमें तो दिमाग लगाना पड़ेगा, इसमें तो सोल्यूशन बताना पड़ेगा, इसमें तो कंसेप्ट बताने पड़ेंगे। अपने को किधर आता है कंसेप्ट, अपन तो छापते हैं। चलो यहां देखो जरा, ये समझा, ये समझा, कोई दिक्कत हुई किसी को कहीं पर भी, किसी को भी?
यस यस यस, हर एक बच्चों को राइट मिला। बहुत सारे बच्चे बोले सर मेरे को राइट मिला, बहुत बढ़िया भाई, ये बहुत मजेदार कॉन्सेप्ट था, ट्रस्ट करो बहुत मजेदार था, जितनी तारीफ की जाए उतनी कम। हमेशा याद रखना, आज के बाद से याद कर लो, आज के बाद से याद कर लो, solubility is like a concentration. मैंने इसके पीछे भी बताया था आपको, सॉल्युबिलिटी जो होता है ना, इट्स काइंड ऑफ कॉन्सेंट्रेशन जैसा होता है, मोल पर लीटर या बोल सकते हो मोल पर डेसीमीटर क्यूब। समझ में आया? तो ये यूनिट होना ही चाहिए, अगर ये यूनिट नहीं है तो उसको कन्वर्ट करो उस यूनिट में, इसलिए मैंने इसको, इसको डिवाइड किया उस, उस, उस रूप में बनाने के लिए। यस, अब समझ में आया? अब क्लियर है एकदम? यस सर, 0.1 प्लस 0.4 क्या बोल रहा है भाई, 0.1 कहां से आ गया सर? क्वेश्चन में माइनस सेवन, अरे भाई तेरा मैथ्स इतना वीक है, अभी मैं क्या करूं, हे भगवान। इधर देख रहे बच्चे, तेरे लिए खास एकदम, इधर देख, मैंने बोला 6.4 जो है ना माइनस में है, माइनस में, किसमें? माइनस में। देख जरा, खास तेरे लिए बता रहा हूं, इसको तोड़ेगा तो क्या बनेगा, minus six minus zero point four बनेगा। ये समझा क्या? ये समझा कैसे आया? जैसे कि मैंने यहां पे बताया माइनस फाइव को हम लिख सकते हैं माइनस थ्री माइनस टू या माइनस फोर माइनस वन लिख सकते हैं, वैसे ही हम इसको लिख सकते हैं minus six minus zero point four. अब इसमें प्लस वन माइनस वन करो, प्लस वन माइनस वन। अब जरा ये व्हाइट वाला मार्कर देख, ये जिसको मैं साथ में ले रहा हूं उसको देख जरा, ये कितना हो गया पूरा मिला के, ये कितना हो गया माइनस सेवन हो गया, और ये प्लस वन और ये कितना हो गया सर, ये प्लस जीरो पॉइंट सिक्स हो गया। तो अब कितना आ गया, सेवन माइनस में आ गया, पॉइंट सिक्स लगा दे, सिक्स मतलब जीरो पॉइंट सिक्स। अभी समझा? अभी समझा? इतना कोई नहीं बताएगा, डर मत, ठीक है। एक बच्चा बोला सर डायरेक्ट अगर मैं केस भी लगा दूं तो गया, तब तू गया बच्चे, तब तू भटकती आत्मा बन जाएगा सर, लेकिन आंसर तो उतना ही आएगा। नहीं बच्चा 78 अलग होता है, यहां पे 78 गायब, इधर कहां 78 आ रहा है, समझे? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, आपके खास फरमाइश के ऊपर। चलो, the dissociation constant of 0.1 M, dissociation constant of 0.1 मतलब कॉन्सेंट्रेशन तो दे दिया 10 का power minus one M. Weak acid is dissociation constant बोला है, मतलब के ए की बात कर रहा है, 1.6 इंटू टेन का पावर माइनस सिक्स बोला है। What is its degree of dissociation? Alpha बताओ, क्या बताया था अल्फा का फॉर्मूला? के ए अपॉन सी रूट के अंदर, ऐसा कुछ था कि कुछ और था? था तो सर ऐसा ही कुछ, चलो देख लेते हैं। अगर मैं इसको ऊपर लेके चले जाऊं तो अब ये क्या बन जाएगा, देखो 1.6 इंटू टेन का पावर ऊपर क्या तो क्या हो जाएगा प्लस, प्लस बोले तो माइनस फाइव, मैंने क्या किया इंटू टेन इंटू टेन कर दिया, क्यों सर? अरे इंटू टेन करेंगे तो ये भाई साहब बन जाएंगे 16 और ये बन जाएंगे 1, मतलब टेन का पावर माइनस सिक्स, और रूट आ जाएगा बाहर चार इंटू टेन का पावर माइनस थ्री। समझा क्या? समझा कैसा किया मैंने? आंसर हो गया नंबर ए। कुछ गया दिमाग में? कुछ गया दिमाग में? यस सर, यस और नो?
चलो, the solubility product, the solubility product of BaSO4 is 3.6 into 10 का पावर। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट बोला है, ध्यान से सुनो, सॉरी द सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट नहीं, सॉल्युबिलिटी बोला है सिर्फ, और मोल पर डेसीमीटर क्यूब दे दिया, मतलब ये प्रॉपर आंसर है, इसमें जरा भी तामझाम नहीं है, एकदम करेक्ट है। What is its solubility product? Product, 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 क्या लिखेंगे? एक्स का पावर एक्स, वाई का पावर वाई, एस का पावर एक्स प्लस वाई। आपको पता है ये कितना वैल्यू है? 1 है, ये भी कितना है? 1 है। 4 मत लिख देना, अरे बी ए टू प्लस होता है, ये टू माइनस होता है, तो दोनों कट गए तो कोई आयन यहां पर बचा ही नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया? तो एक्स और वाई कितने मिलेंगे? 1 1 मिलेंगे। X equal to 1 and Y equal to भी 1 आया, मतलब सर 1 का पावर 1, 1 का पावर 1, एस का मतलब 3.6 इंटू 10 का पावर ऐसे 2 ले लो। समझा अभी? अभी समझा? यस सर, अभी समझा सर। तो ये पूरा 1 हो गया, खत्म कर दो। ये 36 इंटू 36 मतलब 3.6 इंटू 10 का पावर माइनस 10 आ जाएगा। अब तीन तिरिक का 9, चार चौका 16, मतलब इसके आसपास का आंसर आएगा। और क्या, तीन तिरिक का 9, चार चौका 16 बोले तो सॉल्व करके देखना पड़ेगा ना, सॉल्व करके देखना पड़ेगा। क्या बोलती है पब्लिक? सॉल्व करो जरा एक बार। 3.3.6, 3.6 मल्टीप्लाई करो, 3.6, 3.6 जरा मल्टीप्लाई करो बच्चे, कितना आ रहा है? 3.6, 3.6 मल्टीप्लाई करो, जल्दी से मल्टीप्लाई करो। चुटकियों में सॉल्व होने वाले सम को उड़ा दो, उड़ा दो एकदम। मल्टीप्लाई करोगे? कर ही लेते हैं, ठीक है, करके देख लेते हैं यार कितना आ रहा है। आपको क्या करना है, छह चार के छत्तीस को छह करेगा तीन, छह चार छत्तीस अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, करेक्ट। तीन चौक अठारह को आठ करेगा वन, तीन तरीका नौ एक दस, देख भाई छह नौ दो एक, बारह दशमलव नौ छह कितना आया? 12.96, मतलब अपना आंसर एकदम राइट होने वाला है। अरे भाई बारह दशमलव वन नाइन सिक्स का मतलब 13 के आसपास। ए आंसर को फोड़ दो, लेकिन सर कैसा दिखाता हूं तेरे को मैं। इंटू टेन का पावर माइनस टेन, इधर कितना बोला है 9, तो इसको इंटू टेन कर, डिवाइड बाय टेन कर। देख यहां पर मजा देख, 1.296 इंटू टेन का पावर माइनस नाइन, मजा आया, which is equal to 1.3 into ten का पावर नाइन। बोल फोड़ा कि नहीं फोड़ा तूने? अरे सर अब समझ में आ रहा है, अब समझ में आ रहा है क्या आंसर हो रहा है। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, मजा ही आ गया, वाह वाह वाह, है कि नहीं? यस, चलेगा।
Which among the following an example of basic, basic buffer solution? Basic, basic, basic. इसमें से कौन बेसिक बफर सॉल्यूशन का एग्जांपल है? आपके लिए मैं इंतजार कर रहा हूं। बेसिक बफर सॉल्यूशन किसको बोलते थे हम लोग? कुछ याद है? कुछ याद है? मैं याद दिलाता हूं। बेसिक बफर सॉल्यूशन का कंडीशन क्या था? तो हम बोलेंगे बेसिक बफर सॉल्यूशन का मतलब होता है, हमने बोला था वीक बेस प्लस वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉम्बिनेशन वाला सॉल्ट। सही बात है। तो वीक बेस कौन है? इसमें से वीक बेस ढूंढ लो, आपका काम बन जाएगा। Weak base, weak base, weak base, ये Na2CO3 भी बेस होता है, बट OH के रूप में ढूंढना है अपने को। OH के रूप में ये नहीं है, ये OH के रूप में दिख रहा है, ये वीक बेस है और कोई नहीं। तो सी आंसर को मार्क कर दो बिना टाइम वेस्ट किए। सी आंसर को मार्क कर दो बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि हमको वीक बेस ढूंढना था बस। प्लस उसके साथ सॉल्ट रहेगा, तो बाय डिफॉल्ट सॉल्ट है ही आपके पास, आपके पास सॉल्ट है ही, तो राइट आंसर हो गया नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी फरमाइश पर, आपकी फरमाइश पर क्वेश्चन नंबर पता नहीं, बट चलो जो भी है बोलो। What is the value of OH minus if H3O plus is given as this much? यार ये तो काफी इजी लग रहा है। अरे यार ये तो हम फोड़ देंगे सर, अरे गारंटीड है फोड़ दूंगा मैं, पक्का बोल रहा हूं फोड़ दूंगा। देखो कैसे, इधर देख बच्चे, सर हमने पढ़ा हुआ है। कहां पढ़ा है भाई तूने? अरे आपके लेक्चर से पढ़ा है कि H प्लस और OH माइनस का कॉम्बिनेशन 10 का पावर माइनस फोर्टीन होता है। क्या ये आपने पढ़ा है? बिल्कुल पढ़ा होगा, बिल्कुल पढ़ा होगा। अरे ये तो कंपाउंड में है यार, इतना क्या टेंशन ले रहे हो। हमको बोला OH माइनस, चैप्टर में था बच्चा ये, 10 का power minus fourteen divide by H plus कर दो, H plus मतलब H three O plus, 10 का power minus fourteen divide by two into ten का पावर माइनस फाइव, ये ऊपर चला गया सर, तो वन इंटू टेन का power minus fourteen plus five आ गया, डिवाइड बाय टू कर दो, डिवाइड बाय टू बोले तो जीरो पॉइंट फाइव इंटू टेन का पावर माइनस नौ आ गया। ऐसा कुछ दिख रहा है सर? ऐसा कुछ दिख तो रहा है। पांच वाला आंसर लग रहा है, सी वाला आंसर राइट लग रहा है। एक काम करो, पॉइंट दस दस ले लो यहां पर। ये भाई साहब जब दस से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया, पांच बन गए, और ऊपर वाला टेन का पावर टेन बन जाएगा, मतलब राइट आंसर आ गया फिलहाल के लिए फाइव इंटू टेन का power minus ten is the correct answer. Check करो और फोड़ दो आंसर को। राइट आंसर नंबर सी। मजा आया? मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यस यस यस। ओ भाई चैट में जेन्युइन आंसर बस टाइप करो, जेन्युइन आंसर टाइप करो, छपरीगिरी चलेगी नहीं यहां पर। बोलू क्या, बोलू क्या, जल्दी बोलो, कहो तो बोल दूं। यस चैट में पहले बोल दो फिर मैं बोलता हूं। तुम्हारे लिए खास लिखा है मैंने, उनके लिए जो तड़ी पार हो गए हैं यहां पर एकदम। जल्दी बोलो। यस एकदम रेडी रहो, मजा आने वाला है, फुल धमाल होने वाला है। चलो कैलकुलेट डिसोसिएशन कांस्टेंट बोले तो बोले तो जल्दी बोलो। यस, डिसोसिएशन कांस्टेंट मतलब के ए कैलकुलेट करना है। सी का वैल्यू 10 का power minus two, weak mono acid degree of dissociation दे दिया है फाइव इंटू टेन का पावर माइनस फोर। सर के ए का आंसर क्या होता है? अल्फा स्क्वायर इंटू सी लेने का। अल्फा बोले तो 5 का स्क्वायर करो इंटू टेन का पावर माइनस टू, पांच पच्चे पच्चीस इंटू टेन का power minus eight into ten का पावर माइनस टू बोले तो पच्चीस इंटू टेन का पावर माइनस टेन बोले तो टू पॉइंट फाइव वाला आंसर राइट है, खत्म। Into ten divide by ten, two point five into ten का पावर माइनस नाइन। समझा? कैसा उड़ा ना सर क्वेश्चन, कैसा चुटकी में उड़ा ना क्वेश्चन। यस और नो बोल दू, बोल दू, ये उनके लिए है, ये उनके लिए जो पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, छपरीगिरी कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? छपरीगिरी। क्या कर रहे हैं? छपरीगिरी। मत कर तू छपरीगिरी, नहीं मिलेगी नौकरी, नहीं मिलेगी छोकरी, और लेके घूमेगा टोकरी। ए भाई क्या बोलती अनारकली, क्या बोलती पब्लिक, जल्दी से बोलो, फुल धमाल। ओके तो चलो आगे बढ़ते हैं। डिसोसिएशन कांस्टेंट आपकी खातिर एकदम, dissociation constant of acetic acid क्या दिया है सर? 1.8 इंटू टेन का power minus five. Yes, yes और नो? ओके, डिसोसिएशन कांस्टेंट दे दिया हमको, मतलब के ए दे दिया है, समझा? Calculate the concentration of acetic acid. Sir concentration पूछ रहा है सर, ये क्या होता है? अरे सी पूछ रहा है यार। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन आपको दिया है टू इंटू टेन का पावर माइनस टू। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? यस यस यस, मजा आ गया। अरे भाई फुल याद रखो, यहां पर याद रखो, आपका यहां पर अटेंडेंस एकदम कंपलसरी होना चाहिए। रीजन सिलेक्शन चाहिए अपने को, सिलेक्शन चाहिए, समझे क्या? छपरीगिरी नहीं मांगता अपने को। यस, ये तो याद रखो, फिर वो रैप तुम्हारे लिए फिट बैठेगा, एकदम परफेक्ट बैठने वाला है, याद रखो इस बात को। चलो इधर आ जाओ सर, क्या करेंगे? हवन करेंगे, हवन करेंगे, हवन करेंगे, इस तरह से सॉल्व कर दो। सी इक्वल टू बन जाएगा के ए अपॉन अल्फा का स्क्वायर। सर के ए क्या होता है? 1.8 इंटू टेन का power minus five divide by alpha का स्क्वायर ले लो सर, टू इंटू टेन का पावर माइनस टू का स्क्वायर ले लिया, तो 1.8 इंटू टेन का पावर माइनस फाइव, दो दूनी चार कर दिया, चलेगा? कट कर इसको जरा, जीरो पॉइंट चार चौका सोलह, चार पच्चे बीस। सर ऐसा कुछ आ रहा है? जीरो पॉइंट फोर फाइव वाला आंसर है क्या? अरे बिल्कुल है ना यार, तू टेंशन क्यों ले रहा है, तू टेंशन क्यों ले रहा है? इधर देख, जीरो पॉइंट फोर फाइव इंटू टेन का पावर माइनस वन आ गया, जब इसको ऊपर भेजेंगे तो, तो मतलब राइट आंसर आ गया जीरो पॉइंट फोर फाइव। देख कितना तरीके से उड़ रहा है आंसर, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? सर ऐसा क्वेश्चन आएगा क्या इसमें से? अरे ऐसा ही आने वाला है, ऐसा ही छपेगा, तू सुन जरा ध्यान से, समझा क्या? ऐसा ही आने वाला है, बस तुम एकदम अलर्ट मोड में रहो। अगला क्वेश्चन देखो, इन द रिएक्शन बताओ इसमें से कॉन्जुगेट बेस पेयर कौन है? अरे यार ये क्वेश्चन कम टाइम पर ज्यादा लग रहा है, नहीं? इतना इजी क्वेश्चन, इतना इजी क्वेश्चन कैसे हो सकता है सर? कैसे आप इतना इजी क्वेश्चन दे सकते हो? चलो दिखाता हूं मैं आपको कैसे दे सकता हूं, देखो जरा ध्यान से। In the reaction HCl plus NH3 में मैंने NH4Cl मिलाया, कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर। बच्चा ये अभी भी ना बहुत सारे लोगों के लिए सरदर्द बना हुआ है। कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर तो आएगा इस, इस बार के पेपर में, गारंटीड है, बट अभी भी बहुत सारे बच्चों के लिए सरदर्द बना हुआ है। यस, क्यों सर, क्यों सरदर्द बना हुआ है वो नहीं समझ में आ रहा है, वो नहीं समझ में आ रहा है सरदर्द कैसे बना हुआ है। बच्चा एसिड बेस जो कॉन्जुगेटेड होता है ना, उसमें लोग समझ नहीं पाते कि हमको लेना किसको है। हमको उस बंदे को पकड़ना है जिसमें मैं H मिला भी सकता हूं और उसमें से H निकाल भी सकता हूं। सिर्फ एक ही नहीं पकड़ने का, सिर्फ एक ही नहीं पकड़ने का। लोग क्या करते हैं, H डाल दिया, हाँ सर H डालने पे ये कंपाउंड कुछ ना कुछ तो बन जा रहा है। क्या बोलेंगे, हमको H डालना भी है और H को निकालना भी है, ऐसी प्रॉपर्टी होनी चाहिए उसके अंदर। समझा क्या मतलब सर? अभी HCl के अंदर हम H डाल सकते हैं क्या? नहीं डाल सकते हैं। किधर से डाल सकते हैं H बताओ? डालेंगे तो H2Cl बनेगा, ऐसा कोई कंपाउंड होता ही नहीं है। बिल्कुल सही पॉइंट है इस बात में। हमको बोला क्या है, हमको बोल रहा है कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर बोला है। देखना पड़ेगा जरा, पहले यहां पे जरा लिख लेते हैं एसिड बेस, यहां पे ले लो इसको, मतलब ये आपका HCl है ना, NH3 base है तो ये एसिड बन जाएगा और यहां पर बन जाएगा आपके लिए बेस। चलो डिफरेंस कितने का होना चाहिए उसके अंदर, H, एक H का डिफरेंस होना चाहिए, एक H का डिफरेंस होना चाहिए कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर में, ठीक है। चलो जरा देखते हैं पहले HCl आपका क्या दिख रहा है बच्चा, HCl क्या दिख रहा है सर? HCl मेरा दिख रहा है, हमको पूछा क्या वो भी जरा देखो पहले, रिस्पेक्टिवली वाला हालत है। कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर मतलब पहला एसिड होना चाहिए, दूसरा बेस होना चाहिए। कॉन्जुगेट एसिड बेस बोला है मतलब एक एसिड एक बेस होना चाहिए। HCl मैंने ले लिया, HCl मेरा एसिड है, यस सर। इसके साथ में Cl जरा चेक करो क्या है, Cl बेस आ रहा है, Cl बेस आ रहा है, मतलब HCl एसिड है, Cl बेस है, दोनों में H प्लस का डिफरेंस है। इसको होल्ड पे रखो, ये एक, एक, ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। दूसरा HCl और NH4 प्लस, जरा देखो HCl एसिड NH4 प्लस एसिड, ये नहीं चलेगा, ये बी आंसर पिक्चर में नहीं है, इसको निकाल दो। दूसरा देखो Cl माइनस और H NH3 बेस, ये भी नहीं चलेगा, ये भी पिक्चर में से बाहर है। अगला देखो जरा, अगला देख बच्चे, NH4 प्लस और HCl, ध्यान से देख जरा, NH4 प्लस यहां देखो जरा, ये भी नहीं रहेगा पिक्चर में। बहुत से लोग बोल रहे हैं ये वाला है, नहीं रहेगा क्योंकि दोनों बेस बेस आ गए, ये बेस ये बेस आ गया। हमको बोला कॉन्जुगेट एसिड बेस बोला है, मतलब एक एसिड होना ही चाहिए, बाय डिफॉल्ट है, बाय डिफॉल्ट है।
समझा? ध्यान से देखो जरा, NH4 plus बोला, NH4 plus कौन है भाई? एसिड। HCl भी एसिड है, देखो ये भी एसिड, ये भी एसिड। सर ये तीनों या तो एसिड एसिड है या तो बेस बेस है, हमको वो नहीं चलेंगे, हमको वो चलेंगे जहां पर एक H का डिफरेंस है फिलहाल के लिए। ये क्या कर सकता है, ये क्या करेगा, एक HCl है, इसने अपना H लूज किया तो क्या बन गया, इसने अपना H किया, उल्टा देखो जरा, ये क्या है, इसके पास HCl है, इसने अपना एक H क्या क्या लूज किया तो एसिड लूज करता है, और जो बेस होता है उसके पास H लेने की कैपेसिटी, मतलब उल्टा वाले केस में ये H लेगा, तो इसका मतलब कि ये हो गया आपके लिए कॉन्जुगेटेड एसिड बेस। तो राइट आंसर क्या आ गया, नंबर ए आपका यहां पर एक्यूरेट आंसर होगा कंपेयर टू अदर्स। अब आप बोलेंगे सर वो वाला कंसेप्ट क्या है जिसमें आप बोलते हो कि H प्लस लेना चाहिए देना चाहिए, तो अगर कभी ऐसा आ गया, ठीक है, मान के चलो कभी ऐसा आ गया कि H3O प्लस और HSO4 आ गया समझो, ठीक है, कौन रिएक्शन के रूप में नहीं, डायरेक्ट ऐसे आ गया, कौन इसमें से कॉन्जुगेट एसिड बेस का नेचर दिखाएगा। जैसे ये वाला बंदा है, H प्लस ले भी सकता है और H प्लस रिलीज भी कर सकता है। समझा मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो ये हमारा जो है ना बेस्ट एसिड, मतलब कॉन्जुगेट एसिड बेस का पैटर्न दिखाएगा। समझा अभी? अभी समझा मैंने क्या बोला? अभी समझा? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये समझा मैंने क्या बोला? ये दिमाग चलाया जरा, ये दिमाग चलाओ जरा मैं क्या बोल रहा हूं। ये तो काफी इजी था क्योंकि इसमें हमने बाकी लोगों को कैंसिल कर देगा तो हमको मिल गया ये आंसर, ठीक है। बट कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह से होता है ना जहां पर आपको लगेगा कि सर किसको पहचाने। अब जैसे HCl में हम दोबारा H प्लस नहीं डाल सकते हैं बाय डिफॉल्ट है, लेकिन इसमें तो हम डाल सकते हैं ना, इसको डालेंगे तो ये H2SO4 बन जाएगा देखो, और इसमें से निकालेंगे तो ये SO, मतलब ये अकेला एसिड बेस का कॉम्बिनेशन दिखा रहा है। मेरे बोलने का मतलब ऐसा था कि अकेला कौन है जो एसिड बेस दोनों दिखा रहा है, तो इस तरह से आ जाएगा। समझा अभी? अभी लॉजिक समझा थोड़ा सा। ऐसा क्वेश्चन आपको चांसेस रहेंगे आने के, ध्यान देना, यहां पर ए आंसर कोई दिक्कत नहीं। अगला क्वेश्चन आपकी खातिर ये रहा, दिमाग चलाओ आंसर पाओ, बहुत मजेदार है, ट्रस्ट कर बच्चे, ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। Sir what is the pH? pH का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है? Minus log to the base ten H plus, ये होता है पीएच का एक्चुअल मीनिंग। कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी? लेकिन सर हमको जो H प्लस दिया है ना उसमें थोड़ा झोल लग रहा है। क्या झोल है बच्चे, क्या झोल है तेरे को? अरे तेरे को क्या झोल लग रहा है वो तो बता। सर अगर मैं यहां पर इसको तोड़ देता हूं, H2SO4 को तोड़ देता हूं समझो, तब हम बोलेंगे हमको 2H प्लस मिल रहा है, जबकि हमको क्या दिया है, what is the pH of this much H2SO4, मतलब ये जो H प्लस है ना टू इंटू फाइव इंटू टेन का पावर माइनस थ्री लेना पड़ेगा, मतलब पांच दूनी दस इंटू टेन का पावर माइनस थ्री टेन का पावर माइनस टू आ गया सर। किसका वैल्यू आया? पूरा H प्लस का वैल्यू आया मतलब। तो जहां जहां पे H प्लस होगा ना वहां पे हम ये रखने वाले, पूरा H प्लस का वैल्यू एसिड के लिए ये आ गया। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई सबको? वापस से देखो, बहुत खास है ये, बहुत खास बंदा है। लोग क्या करते हैं जल्दबाजी में एकदम फाइव इंटू टेन का पावर माइनस थ्री सीधा इसका पीएच निकालना शुरू कर देंगे। ट्रस्ट कर बच्चे, ऐसा नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है। एच टू एस ओ फोर को तोड़ो, two H plus plus S O four मिल गया। ये H प्लस का वैल्यू एक का दिया हुआ है, हमको एच टू एस ओ फोर में ऐसा कितना होगा वो निकालो। एच टू एस ओ फोर में सोलह टेन का पावर माइनस टू, अब तो काफी इजी है। माइनस टू यहां आ गया, minus two minus two minus of minus two plus two, मतलब ये पीएच का वैल्यू आ गया प्लस टू। क्या ये कंसेप्ट एकदम दिमाग की नसों में जाके उतर गया? सर मजा आ गया, सर मजा आ गया एकदम। यस और नो? यस और नो? अगला question, which among the following, which among the following, which among the following is a salt of weak acid and weak base? भाई दोनों वीक एसिड वीक बेस से बनोगे, ऐसा कौन होता है सर जो दोनों वीक एसिड वीक बेस लेके चल रहा है? चलो दिखाता हूं मैं आपको। वीक एसिड पहला आंसर ही मुझे लग रहा है फिलहाल, दिखाता हूं मैं आपको। क्या ये वीक एसिड है? यस सर। क्या ये वीक बेस है? यस सर। यहां से H, यहां से OH, आंसर बन जाएगा, बोल दो C H three C O O N H four, मतलब राइट आंसर हो गया ammonium acetate, and that will be the correct answer, क्योंकि ये वीक एसिड वीक बेस से बना हुआ कंपोनेंट है। यस और no? वीक एसिड वीक बेस से बना हुआ कंपोनेंट है। अगला क्वेश्चन आपकी खातिर, monobasic acid, monoacidic base, sorry my fault, when weak monoacidic base is 1% dissociated, मतलब परसेंट डिसोसिएशन आपका 1% है, तो अगर मुझे अल्फा निकालना है तो वन अपॉन हंड्रेड, मतलब टेन का पावर माइनस टू, सिंपल। कॉन्सेंट्रेशन वो भी टेन का पावर माइनस टू मोलार, और बोला है what is the value of KB, KB equal to alpha square into C, बोले तो टेन का पावर माइनस टू का स्क्वायर इंटू टेन का power minus two, minus four minus two बोले तो माइनस सिक्स आंसर आ गया सर, राइट आंसर आ गया माइनस सिक्स वाला। किधर है भाई minus six? Number B correct answer. बोलो समझ में आया? नंबर बी करेक्ट आंसर। समझा कैसा उड़ाना क्वेश्चन ये, ऐसा लगा चालू होते ही उड़ गया। नहीं देखो जरा क्या उड़ाया क्वेश्चन को, मजा आया कि नहीं क्वेश्चन में? बहुत ज्यादा। अगला क्वेश्चन आपकी खातिर, देख लो, देख ले बच्चे क्या पूछ रहा है। बोल रहा है which among the following pair of solution does not form acidic buffer solution. इसमें से कौन वो बंदा है जो रियल में एसिडिक बफर सॉल्यूशन का कॉम्बिनेशन नहीं दिखाएगा? जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, जल्दी से बोलो, आंसर बोल बच्चा, आंसर बोल जल्दी से, कोई दिक्कत है तो बोल दो। ओ मेरे भाई, एसिडिक के लिए क्या कॉम्बिनेशन है?
कॉम्बिनेशन क्या है sir? Weak acid plus weak acid और स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट चाहिए इनको, यही कॉम्बिनेशन होता है। यस सर, यही कॉम्बिनेशन है ना, बिल्कुल सही, यही कॉम्बिनेशन है। चलो देखते हैं। पहला H three P O three, ये वीक एसिड है बच्चा, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें कुछ ऐसा होगा कि थोड़ा सा आपको शायद ये रहे कि सर हमको पता नहीं चल रहा, हमको रिलेट नहीं कर पा रहे, शायद ऐसा हो सकता है, ठीक है। जैसे ये वीक एसिड होता है, हमको पता है ये वीक एसिड है, ये सबको मालूम है ये वीक एसिड माना जाता है। याद है कि नहीं? याद है? बस वीक एसिड ढूंढो, आपका आंसर मिल जाएगा। H three P O four, H three P O four और N A, N A three आ गया तो ही समझ में आ रहा है कि ये सॉल्ट हो गया है, सीधी सी बात है। H three C O H है वीक एसिड है। एच टू सी ओ थ्री हमने पढ़ाया था, आपको लिखा के दिया है कि ये वीक एसिड में आता है। एच सी एल फोर ये भी मैंने आपको पी ब्लॉक में पढ़ाया था कि ये बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। रीजन मैंने बताया था कि इसका जो ऑक्सीडेशन है वो ज्यादा होता है। कुछ याद आया? कुछ याद आया? फिर से देख बच्चे, फिर से देख जरा। H C L O four, H होता है प्लस वन, सी एल का पता नहीं, फोर इंटू माइनस टू करते हैं, इक्वल टू जीरो करते थे, तो यहां पर आता था प्लस वन, यहां पर आता था plus one plus C L minus eight equal to zero, C L minus seven equal to zero, तो C L equal to plus seven आ जाता था। कुछ याद आया? मतलब हम यहां पर बोलने वाले हैं कि जो सी एल का वैल्यू आ रहा है वो प्लस सेवन आ रहा है। क्या आ रहा है? प्लस सेवन। और प्लस सेवन का मतलब ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, वीक एसिड नहीं है। ये हमने आपको पी ब्लॉक में पढ़ाया था, तो ये पी ब्लॉक का थोड़ा सा यूज कर लिया यहां पर। हमको बोला है acidic buffer solution weak acid में इंटरेस्ट है, वीक एसिड मिला नहीं तो हमारा राइट आंसर सी हो जाएगा। समझा? समझा क्या बोला मैंने? कोई डाउट? यहां पर अगर हम देखेंगे तो ये देखो जरा, चार दूनी आठ, आठ में से तीन गया पांच, तो पी यहां पर पांच आ रहा है, उसके कंपेयर में ये सात आ रहा है सीएल, तो इसका ऑक्सीडेशन ज्यादा, ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड रहेगा। हमको वीक वाला चाहिए था। ये समझा मैंने क्या बोला? सबको समझ में आया मैंने क्या बोला? यस यस यस, क्या बात है, क्या बात है। अगला क्वेश्चन आपके लिए सर, ये क्या है? ये क्या है भाई? बोल रहा है एट 298 केल्विन 0.1 मोलार सॉल्यूशन, मतलब ये बंदा बोल रहा है सी आपको 10 का पावर माइनस वन दिया हुआ है, वीक एसिड इज 1.23% आयोनाइज, मतलब अल्फा के टर्म में हम बोलेंगे तो 1.2 इंटू टेन का पावर माइनस टू आ जाएगा। What is the dissociation constant, K A बताओ। तो हम बोलेंगे K A equal to alpha square into C. Alpha square बोले तो 1.23 इंटू टेन का पावर माइनस टू, इसका स्क्वायर लो इंटू टेन का पावर माइनस वन लो। काफी कॉम्प्लिकेटेड हो गया भाई ये तो, कैसे करेंगे? 12 का होता है 144, पता कि नहीं आपको? 12 का कितना होता है? 144 होता है। अरे भाई 12 इंटू 12 कितना होता है? 144। तो 12.3 क्या तो 144 से ज्यादा ही आएगा, मतलब कि 1.5 वाला आंसर राइट हो सकता है। तो कैसे मैं तुक्केबाजी कर रहा हूं कम समय पे, ऐसे क्वेश्चन को ना आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है। बाद में रिव्यू में दोबारा उसको देखने का कि क्या दोबारा टाइम मिला ना फिर जब, तो करने का आराम से बैठ के। चलो मैं करके देखता हूं, रिस्क नहीं ले सकते अपन।
अपने पास टाइम की कहां कमी है? नहीं, तीन छह तीन छह चार दो, टक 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 टक, तीन दो एक। चलो देख लो, नौ, यस सर, छह छह बारह को दो कैरी गया वन, चार तीन सात तीन दस एक ग्यारह, एक पांच एक, परफेक्ट सर, एकदम सही बोला आपने। पंद्रह आ गया, पंद्रह आ गया, मतलब फिफ्टीन, अच्छा सॉरी दो प्लेस पे डेसिमल, चार प्लेस पे डेसिमल आएगा, तो वन पॉइंट फाइव आ गया भाई, माय फॉल्ट। वन पॉइंट फाइव इंटू टेन का power minus five into ten का पावर माइनस वन, मतलब आंसर आ गया वन पॉइंट फाइव इंटू टेन का पावर माइनस फाइव आ रहा है। कितना आ रहा है? माइनस फाइव। कैसे? टेन का power minus four into ten का पावर माइनस वन, टेन का पावर माइनस फाइव। चेक कर बच्चा, क्या ए आंसर एकदम मैच हो रहा है? बढ़िया वाला ए आंसर मैच हो रहा है? यस सर, राइट आंसर है नंबर ए, कोई दिक्कत नहीं। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? यस यस यस, चलेगा, आगे बढ़े। यस सर, चलो पैंतालीस मिनट केमिस्ट्री, पैंतालीस मिनट फिजिक्स, बिल्कुल सही, टाइमिंग सबको पता है भाई, बहुत बढ़िया। ओ माय गॉड, माय गुडनेस, एक और चैप्टर उड़ गया सर। चैप्टर का नाम आयनिक इक्विलिब्रिया, मतलब तीन चैप्टर उड़ चुके हैं। अब कितने चैप्टर बचे हैं? मात्र तीन चैप्टर। टाइमिंग कितना हो गया सर? पांच बज चुके हैं, मतलब चांसेस हैं साढ़े सात पौने आठ तक हमारा खत्म हो जाएगा, है कि नहीं? यस, ब्रेक नहीं मिलने वाला है, ब्रेक अभी मैंने दिया था। तो हम शुरू करने जा रहे हैं थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स, थर्मोडायनामिक्स। यस, चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं केमिकल थर्मोडायनामिक्स। मजेदार क्वेश्चन, मजेदार कंसेप्ट। केमिकल थर्मोडायनामिक्स का मैं लेने वाला हूं पहले फॉर्मूलेज, कि एग्जैक्टली इसके फॉर्मूलेज क्या होते हैं, कैसे हम इसके साथ डील करेंगे, क्या क्या कंटेंट है, बहुत मजा आने वाला है। देख ले बच्चे यहां पर, तुम्हें तो यार खुश होना चाहिए, मालूम है आप ट्रस्ट नहीं करोगे अगर ये सब चीजें ना, बहुत सारे बच्चे जो है ना, जो जेन्युइन बच्चे जो होते हैं ना, उनको अभी भी पता नहीं होगा शायद चैनल के बारे में, जो महाराष्ट्र में कहीं पर होते हैं, उनके यहाँ पर नेटवर्क वाली सुविधा नहीं होती है, मोबाइल नहीं है एंड्रॉइड, ठीक है, बहुत स्ट्रगल से वो जी रहे हैं और उनको ऐसी चीजें नहीं मिल रही हैं। आप ट्रस्ट नहीं करेंगे, आपको ऑफलाइन में भी आपका टीचर इतना नहीं कराया होगा कि भाई चल तू बैठ इधर पे, तेरे को मैं बारह बारह घंटे बिठाऊंगा, तेरे को तेरे को घिसाऊंगा मैं, ठीक है, आप समझ रहे कि नहीं? यस, तो आप ट्रस्ट ये आप रखो कि अगर आपको वो चीजें फ्री में मिल रही हैं, जेन्युइन चीजें मिल रही हैं, उसकी कद्र करो और मैक्सिमम लोगों तक शेयर करो, ताकि हमारा जो मोटिवेशन है वो ये पब्लिक है। यहां पर जो आप लोग जुड़े हो हमसे, वही हमारा मोटिवेशन है। दस लोग देखते हैं, हम खुद लेक्चर बंद करके निकल लेते हैं, चल भाई चलो पोर्शन हो गया करके हम निकल लेते हैं। लेकिन जब पब्लिक रहती है, जब लोग रहते हैं, तो वो जुनून, वो जोश जुड़ा रहता है कि नहीं अभी अपने को और करना है, अभी इससे भी अच्छा करना है, और अच्छा करना है, वो मजा आता है। आया समझ में? क्लियर है? यस और नो? सही बात है। तो अपने दिमाग में एकदम सेट कर लो, जो भी बच्चे यहाँ पर जुड़े हैं, गारंटी है कि उनको बहुत कुछ नया सीखने के लिए मिला होगा। बहुत सारी चीजें ऐसी मिली होंगी जिनको लगा यार क्या बात है सर, कुछ ऐसी चीजें हमको मिली जो शायद हम बहुत नेग्लेक्ट कर रहे थे चीजों को, लेकिन आज के लेक्चर के बाद वो कंसेप्ट एकदम क्लियर हो गया और बहुत अच्छे से कर पाऊंगा मैं। यस, चलेगा। चलिए शुरू करते हैं अगले कंसेप्ट को, शुरू करते हैं अगले कंसेप्ट को शुरू करते हैं। प्रेशर वॉल्यूम वर्क, पहला फॉर्मूला जो आता है प्रेशर वॉल्यूम वर्क का, W equal to minus P external into delta V होता है, जिसको हम बोलते हैं minus V two minus V one होता है, जहां पर फुल फॉर्म आपको दिए गए हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हम बात करते हैं रिलेशन की, जो बहुत खास रिलेशन है इन सब में, वो मैं यहां पे लिख देता हूं आपके लिए, जो आपको याद होना चाहिए एक्चुअल में। एक decimetre cube bar equal to hundred joule, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा तो बाकी सब बेसिक बेसिक है। जैसे एक डेसीमीटर क्यूब की अगर मैं बात करूं तो टेन का power minus three metre cube होता है, ये भी बहुत खास है, या हम इसको उल्टा भी ले सकते हैं, एक मीटर क्यूब जो है टेन का पावर थ्री डेसीमीटर क्यूब। खास इसलिए क्योंकि ये बहुत बार आएगा आपको, आप मतलब फ्रिक्वेंटली इसको ऑब्जर्व करेंगे बार बार। मैक्सिमम वॉल्यूम का फॉर्मूला दुनिया को पता है, आप लोग को भी पता कर लो कि अगर कहीं पर आइसोथर्मली रिवर्सिबली वर्ड बोला है और अलग अलग वॉल्यूम अलग अलग प्रेशर दिया है तो आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो मैक्सिमम वॉल्यूम का। सेम आप अप्लाई करेंगे प्रेशर के लिए भी, P one upon P two Boyle's law के हिसाब से, ठीक है। ये चीजें तो आपको दिख रही है, तो फुल फॉर्म दिया है बस। इसके बाद हम बात करते हैं इंटरनल एनर्जी, डेल्टा यू जो होता है U two minus U one होता है, और जो फर्स्ट लॉ होता है आपका, जो फर्स्ट लॉ होता है आपको ही पता है, वो Q प्लस W वाला नेचर दिखाता है, पता है कि नहीं। तो delta U equal to Q plus W। अब इसके ऊपर भी सिचुएशन निकलता है, ठीक है, हालांकि आगे दिया रहेगा शायद से, देखो यहां पर दिया है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, इस तरह से जो आपको पता होना चाहिए। साइन कन्वेंशन बाय डिफॉल्ट एकदम याद कर लो, एकदम मुंह पे याद करके जाओ कि W आपका माइनस तब होगा जब वर्क डन आपका सिस्टम करेगा, मतलब गैस एक्सपांड हो रही है तो गैस अपने आप से तो एक्सपांड हो रही है, मतलब सिस्टम काम कर रहा है, सिस्टम काम करेगा तो बाय डिफॉल्ट क्या रहेगा बच्चा आपका, एक्सपांशन होगा तो क्या होगा, माइनस आएगा, कंप्रेस होगा तो क्या आएगा आपका, पॉजिटिव आ जाएगा। वैसे हीट के लिए अगर एब्जॉर्ब हुआ तो प्लस, और ऐसे हम बोलेंगे माइनस आ जाएगा। चलेगा। Heat absorb by the system, देखो यहां पर आ गया heat absorb by the system, दिखाई दे रहा है, heat given out by the system तो माइनस आ जाएगा, ठीक है। एनर्जी एब्जॉर्ब बाय द तो ये सेम प्लस माइनस वाला लॉजिक सेम रहेगा। नेक्स्ट, आइसोथर्मल में डेल्टा यू आपका जीरो होता है क्योंकि डेल्टा टी जीरो होता है, ये आपके आगे के कंडीशन है जो आपको याद होना चाहिए। टेम्परेचर जब कांस्टेंट हो तो delta Q equal to minus W के बराबर, मतलब एक कंडीशन ओरिएंटेड है, ठीक है। एडियाबेटिक में इस तरह से होंगे delta U equal to W क्योंकि हीट जीरो हो जाता है, ठीक है। आइसोकोरिक वाले में आपको मिलेगा जहां पर डेल्टा यू सीधा क्यू के बराबर होता है, देखो डेल्टा यू क्यू के बराबर होता है, दिखाई दे रहा है क्योंकि वी जीरो हो जाता है। और क्यूपी वाले केस में भी आप इस तरह से लेते हो, चलेगा, ये इस तरह से लेते हो जिसको आप आगे इस तरह से रिलेट करके दिखाते हो। क्लियर है? तो ये सब एक दूसरे के इंटरनल फॉर्मूले हैं। डेल्टा एच होता है आपका, ये बेसिक एंथैल्पी का formula, delta U plus P delta V, जहां पर delta H equal to delta U plus delta N G R T होता है। इसके अलावा वर्क डन का एक अलग से फॉर्मूला होता है माइनस के रूप में। क्या? देखो ये वाला, ये भी कई बार आया हुआ है। इसके अलावा एकदम basic reaction, enthalpy of reaction तो बड़ा सिंपल है, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। लेकिन अगर मैं बोलूं कि बॉन्ड के लिए पूछा जा रहा है, बॉन्ड के लिए पूछा जा रहा है तो बॉन्ड के लिए फॉर्मूला बदल जाएगा। बॉन्ड के लिए क्या होगा बच्चा? रिएक्टेंट, देखो ये बॉन्ड एंथैल्पी है, रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट। समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट? एक एक चीज एकदम बढ़िया वाला कंसेप्ट लेके आ रहा हूं आपके लिए। यस, समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? एकदम बढ़िया वाला कंसेप्ट है। मतलब तुम चैप्टर में कुछ मत करो, ये सिलेक्टेड चीजें भी करके आओगे ना तो भी तुमको लगेगा क्या क्या एंड टाइम पे जो सर ने दिया ना एकदम रामबाण है, ब्रह्मास्त्र लग रहा है तुमको, एकदम ऐसा फील आएगा। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। बहुत मजेदार क्वेश्चन, जितनी तारीफ की जाए उतनी कम, बहुत धमाका क्वेश्चन है। और थर्मोडायनेमिक्स में तो भाई डाउट ना एकदम एंड एंड तक बना रहता है, एंड एंड तक डाउट बना रहेगा। What is enthalpy of combustion of ethane? Ethane मतलब C two H six, combustion मतलब ओ टू मिलाओ, क्या बनेगा? C O two plus H two O. C कितना है सर? सी दो है, दो से मल्टीप्लाई। एच कितना है? छह है, तीन से मल्टीप्लाई, तीन और चार सात हो गया, सेवन बाई टू करो, परफेक्ट हो गया। यस सर। अब हमको पूछ क्या रहा है, बोल रहे हैं what is the enthalpy of combustion of ethane if 1500 kilo joule heat is liberated in 15 gram. देखो जरा, देख ले बच्चे, 15 ग्राम में 1500 किलो जूल हीट लिबरेट हुआ, तो इस समय ईथेन जो हम ले रहे हैं वो कितना ग्राम है, पहले वो देख लो। बारह दूनी चौबीस, चौबीस छह तीस, ये तीस ग्राम है। तो पूछ रहा है कि what is enthalpy of combustion of ethane, मतलब ये नॉर्मल ईथेन का बताओ, मतलब ये पूछ रहा है आपसे कि तीस ग्राम में कितना होगा। आप बोलेंगे सर देख लो कितना होगा, पंद्रह दूनी तीस, सर तीन हजार आ रहा है, तो राइट आंसर आ गया तीन हजार। पहला आंसर आपके सामने, पहला आंसर आपके सामने। बोलो समझ में आया? बोलो मजा आया? कोई दिक्कत हो रही किसी को कहीं पर भी? फुल धमाल हुआ कि नहीं हुआ? बोलो मस्त मजा आ गया एकदम। अरे किधर गई भाई पब्लिक? अरे पब्लिक आ जाओ। अरे अभी तो थर्मो चालू किया है मैंने। थर्मो मतलब आग, आग लगा दो, आग एकदम फुल, अंगारे बरसने चाहिए चैट बॉक्स में, थर्मो लगा दो एकदम, थर्मल एनर्जी प्रवाहित होनी चाहिए एकदम चैट बॉक्स में। Which among the following property is true for state function? State function के लिए कौन सी बात आपको लग रही है कि सही है? जल्दी से बोलो बच्चे। Which of the following is true for state function? देख लो यहां पर ट्रू बोला है, ट्रू फॉर स्टेट फंक्शन बोला है। स्टेट फंक्शन के लिए क्या सही है, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। यस, स्टेट फंक्शन जो होता है पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, it depends only on initial state चलेगा। It does not depend upon initial and final states of system बोला है, ठीक है। Initial does not depend, depend on initial and final state, does not depend तो डिपेंड तो होगा ही, तो ये तो गलत हो गया, हमको ट्रू बोला है। It depends only on initial state, ये सही है। डज नॉट, एक मिनट, ये क्या बोला है, it depends on only initial, नहीं इनिशियल नहीं, फाइनल भी चाहिए अपने को। इट डज नॉट डिपेंड बोला, ये भी गलत है। It is independent on path, path के ऊपर डिपेंड नहीं होता है, ये पाथ इंडिपेंडेंट फंक्शन, भाई ये गलत हो गया आपके लिए। हमको क्या बोला है, एक मिनट रुको जरा, गड़बड़ हो रहा है क्या बार बार, रुको जरा, रुको जरा। ट्रू बोला है ना, it is independent on path, हाँ बराबर, पाथ के ऊपर डिपेंड नहीं होता है, सही बात है, पाथ के ऊपर ये डिपेंड नहीं होगा, बोला इंडिपेंडेंट ऑन पाथ, अरे भाई ये स्टेट के ऊपर डिपेंड होगा। Right answer number C correct है, right answer number C correct है। समझ में आया, समझ में आया? यस यस यस। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, देख बच्चे जरा, बोल रहा है कैलकुलेट डेल्टा आर एच, मतलब कैलकुलेट आपको रिएक्शन करना है। क्या करना है, रिएक्शन करना है। कौन सा रिएक्शन, ऊपर वाला रिएक्शन। एक काम करते हैं ना, ऊपर वाले रिएक्शन को हम नीचे दिया हुआ है, इसको सॉल्व कर दो, इसको ना ऐसे बच्चे सॉल्व कर दे, खुद दिमाग चला, इसको ऐड कर दो, ये कट जाएगा। देखो जरा, देखो जरा क्या क्या हो रहा है, इसके साथ ये कट गया, यस सर। ये two H two plus H two कितना हो गया, थ्री एच टू, देखो थ्री एच टू आया, हाँ सर। आगे बोला एन टू, देखो एन टू आया, यस सर। आगे मिलेगा टू एन एच थ्री आया, two N H three, yes sir. मतलब इन दोनों को सिंपली ऐड करना है, तो ऐड कर दो यहीं पर, यहीं पर ऐड कर दो। बोलो दो दो अठारह में से गया दो, नौ, माइनस में आ गया, ये राइट आंसर हो गया। मार्क कर भाई, मार्क कर, नंबर बी करेक्ट है। समझ में आया क्या, समझ में आया क्या कैसे करना है? यस, कुछ बच्चे मार्क करेंगे कुछ अलग ही, कुछ अलग ही मार्क करके आ जाएँगे, नहीं समझा। 92 आया भाई, राइट आंसर 92 है। अगला क्वेश्चन बी राइट है, बी कौन बोल रहा है राइट है भाई? बी, अच्छा बी आंसर राइट है, बराबर, ऑप्शन में बी दिया है। व्हाट इज वर्क डन, देख लो, अरे what is work done when a mole of a carbon monoxide is oxidized. Oh my god, CO को तुमने O2 मिला दिया, ये भाई साहब बन जाएँगे CO2, समझा? Yes, when a mole of carbon, carbon monoxide, मतलब इसमें तुमको डबल नहीं करना है, तो एक काम करो इसको हाफ ले लो। ये गैस होता है, यस सर, ये भी गैस है, यस सर, ये भी गैस है, यस सर। बोला है what is the work done, अरे वर्क डन का फॉर्मूला बताओ, W equal to minus delta N G R T, delta N G N two minus N one, इधर बोले तो वन और इधर बोले तो एक और पॉइंट फाइव, मतलब बोले तो वन पॉइंट फाइव बोले तो जीरो पॉइंट, समझा क्या? ये वन है और ये वन, वन पॉइंट फाइव है, ये पॉइंट फाइव है ना बच्चा, तो वन पॉइंट फाइव हो गया, मतलब जीरो पॉइंट फाइव आ गया। सही बात है, वन माइनस जीरो पॉइंट फाइव बोले तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव, सही बात है। चेक करो जरा, अगर मैं इसमें पुटअप कर दूं तो मुझे मिल जाएगा W equal to minus of minus, minus of minus zero point five, सही बात है।
इंटू आर बोले तो 8.3 लेने का सिंपल, टी बोले तो 300 पूरा लेने का। अब देखो जरा यहां पर ये मिल गया 0.5 इंटू 8.3 इंटू 300, एक जीरो इधर डालो, एक जीरो इधर डालो, मतलब भाई बन जाएगा 8, ऐसा बन जाएगा आठ बचे चालीस, तीन एक सौ बीस, एक सौ बीस बोले तो बहुत नजदीक आ रहा है ना, 120, 125 दो लोग आ रहे हैं। नहीं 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 नहीं, नहीं, जो दिख रहा है वही बोलो, बस जो दिख रहा है वही बोलेंगे। 120 आया, इतना जूल आया, इसको 1000 से डिवाइड करो, टक टक 0.12 किलो जूल, 0.12 आ रहा है क्या? वही आंसर राइट रहेगा। अरे सर 0.12 तो आ ही नहीं रहा है, ओ my God. रुको तब हम जरा वापस जरा जाएंगे पीछे, हम जरा पीछे वापस जाएंगे, कहीं पे गलती किया हमने, इसका मतलब कहीं तो माइनर मिस्टेक हुआ रहेगा। फिर से देख बच्चा, फिर से जरा देखो पहले, फिर से देख, फिर से देख, hold on hold on hold on, कहीं तो गलती हुई रहेगी, टेंशन मत ले, क्योंकि यहां पर किलो जूल भी बोला है हमको, कहीं पे बोला है क्या किलो जूल? नहीं, सब जगह जूल बोला हुआ है, सब जगह जूल बोला है, ध्यान देना अच्छे से। वापस देखो जरा, वन माइनस वन पॉइंट फाइव ये बराबर है, ये बराबर है सर। फिर से देख लो जरा, फिर से देख लो एक बार अच्छे से, वापस पुटअप करके देख लेते हैं, गलती ना होने पाए भाई अपने से। Minus of minus zero point five into R कितना है, 8.314 पूरा लेना पड़ेगा, इंटू 300, क्योंकि बहुत क्लोज आंसर आ रहा है, है कि नहीं? तो यह बन जाएगा आपका 0.5 इंटू 300 इंटू 314 आ गया। एक काम करो, इन दोनों को पहले सॉल्व कर दो, इसका 10 इसको दे दो, 100 इसको दे दो, तो ये क्या बन जाएगा 0.5 इंटू थ्री इंटू एट, तीन सौ, आठ सौ इकतीस हो गया। कितना हो गया? 831। चलेगा? यस सर। अब सॉल्व कर बच्चे, अब तेरे को आंसर जो मिलेगा वो लिख दे। अब सॉल्व कर, अब क्या आ रहा है सर? अब सॉल्व करो, अब आपको जो आंसर आएगा वो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, कहीं पर कोई डाउट नहीं है, आराम से आंसर आएगा। यस बोलो, तीन पच्चे पंद्रह, one point five into eight thirty one ले ले बच्चे, यही आंसर आना चाहिए। एट थर्टी वन इंटू पंद्रह, सीधा करें हम लोग, पंद्रह कम पंद्रह को पांच कैरी गया वन, पंद्रह तिया पैंतालीस, एक छियालीस को छह कैरी गया चार, पंद्रह एक सौ बीस, एक सौ बीस और चार एक सौ चौबीस। कितने प्लेस पे डेसिमल सर? एक प्लेस पे डेसिमल। देखिए यहां पर 1246.5। अब इसको हजार से डिवाइड करो, अब आएगा मजा, एक दो तीन, 1.246 which is nearly equal to 1.25। Right answer आ गया नंबर बी। समझा कुछ? समझा कैसे फोड़ा इस क्वेश्चन को? समझा क्या कैसे फोड़ा इस क्वेश्चन को? अरे नहीं समझा, दिमाग चला, दिमाग चलाओ, दिमाग चलाओ, तब आएगा मजा, तब आएगा मजा। इधर देखो जरा, अगला question, identify the equation from the following that indicates increase in entropy, that indicates increase in entropy. Sir ये क्या बोल रहा है? अरे वो कौन सा इक्वेशन है जिसमें एंट्रोपी बढ़ती है? सर एंट्रोपी तभी बढ़ेगी जब वो रायता फैलेगा, रायता फैलेगा, जब वो और ज्यादा पीछे हटेंगे। एक बच्चा बोला सर वन बाई टू क्यों किया? बहुत बढ़िया क्वेश्चन बच्चा, वन बाई टू क्यों किया? यहां पर क्या लिखा है पढ़ जरा बच्चा, व्हेन वन मोल, मतलब मुझे सी ओ, सी को ना एक ही रखना है, सी एक ही आना चाहिए। अगर मैं बैलेंस करने के लिए इसको दो से मल्टीप्लाई कर देता, दो दूनी चार, फिर इसको दो से मल्टीप्लाई करता, दो दूनी चार, दो दूनी चार, तब ये दो मोल हो जाता। हमको ऊपर पूछा एक मोल, इसीलिए हमको ओ को गायब करो, ओ को कम करो चलेगा, लेकिन सी को डिस्टर्ब नहीं होना, इसीलिए हमने वन बाई टू कर दिया, वन बाई टू कर दिया। समझ में आया? रायता कौन फैला रहा है सर? ये तो पढ़ना पड़ेगा। NaCl सॉलिड एक्वस में डाला तो एक्वस एक्वस, पहला आंसर तो राइट लग रहा है। लिक्विड से आइस, नहीं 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 नहीं, नहीं, गैस से लिक्विड, एटम से गैस, अरे नहीं यार, राइट आंसर ए होगा। इंक्रीज इन बोला है ना, इंडिकेट इंक्रीज इन एंट्रोपी, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए, for the following statement which of the following statement is correct according to first law of thermodynamics? First law of thermodynamics के हिसाब से कौन सी बात आपको लग रहा है कि एकदम सही है? जल्दी से बताओ और आंसर बताओ, जल्दी बोल बच्चे। यस यस, क्या बात है, क्या बात है गौरव भाई, बहुत बढ़िया एक लाइन बोल रहे हैं। स्टार्टिंग में लगा कि मैं सिटी को तोड़ दूँगा। यस गौरव, तुम्हारा मैसेज पढ़ रहा हूं भाई मैं। स्टार्टिंग में लगा कि मैं सिटी तोड़ दूँगा, बट सर अब लग रहा है सिटी मुझे तोड़ देगा। अरे भाई यही तो जिगरा है, इसी को तो तुम्हें काबू करना है, इसी के ऊपर तुम्हें विजय हासिल करनी है कि जब तुम्हें ऐसा लगने लगे कि तुम टूटने वाले हो, तभी तुम ऐसा उठो ना जबरदस्त तरीके से, ऐसा अंगार मचा के उठो एकदम कि कुछ भी हो जाए अब तो मैं छोड़ूँगा नहीं। बैठा हूं ना मैं तीन घंटे चार घंटे और बैठूँगा सर के साथ, इसके बाद भी बैठूँगा बुक लेके, वैसा होना चाहिए, तब आएगा मजा। ठीक है, चलो, which of the following statement is correct according to first law? चलो देखते हैं। फॉर हम लोग पहले फर्स्ट लॉ का इक्वेशन बना लेते हैं। Delta U equal to Q plus W, बोला है आइसोथर्मल, आइसोथर्मल में ये जीरो हो जाता है, तो W इक्वल टू ये नहीं हो सकता, ये गलत है। साइक्लिक प्रोसेस का मतलब होता है क्लोज चेंज जैसा, साइक्लिक मतलब क्लोज, क्यों? क्योंकि ये ऐसा जाएगा ऐसा आएगा, ऐसा जाएगा ऐसा जाएगा, मतलब अंदर ही अंदर घूमेंगे, इसको बोलते हैं क्लोज। आइसोकोरिक प्रोसेस की बात कर रहा है सिंपल लैंग्वेज में। आइसोकोरिक, आइसोकोरिक में क्या होता है भाई? आइसोकोरिक में पी डेल्टा वी होता है ना डब्ल्यू की जगह पे, तो ये पूरा जीरो हो गया, delta U equal to Q होना चाहिए। ऐसा आंसर है क्या? हाँ है, तो राइट आंसर हो गया number B. Number B correct information है। एडियाबेटिक में क्यू जीरो होता है। देखो एडियाबेटिक में क्या होता है, क्यू ज़ीरो होगा तो डेल्टा यू डब्ल्यू के बराबर होगा। आइसोकोरिक में ये गया तो माइनस नहीं आएगा, मतलब राइट आंसर हो गया आपके लिए, राइट आंसर हो गया आपके लिए नंबर बी। समझा नंबर बी कैसे आया? सबको समझा नंबर बी कैसे आया? कोई डाउट? कहीं पर भी अलग अलग कंडीशन ले लो, W equal to minus P delta V होता है ना, तो ये W आपका ज़ीरो मिल गया, बिकॉज डेल्टा वी क्या हो गया आपका ज़ीरो आ गया, समझा? इसीलिए डेल्टा यू जो होगा आपका Q के बराबर हो जाता है। क्लियर है? Number B correct answer. Cyclic मतलब क्या समझने का? सेम वॉल्यूम वाले। चलो अगला क्वेश्चन आपके लिए, an ideal gas expands from this much to this much. देखो मीटर क्यूब है, यस सर, इधर भी मीटर क्यूब है, यस सर, खुशियाँ मनाने का, बहुत रेयर केस में मीटर क्यूब नसीब होता है किसी को, है कि नहीं? यस सर। आगे क्या बोला है? बार बोला है, बार बार। और आगे क्या बोला है? वर्क डन इन जूल, मतलब झोल तो होने वाला है। चलो देख लेते हैं फिर भी क्या झोल हो सकता है। अगर मैं वॉल्यूम वन हमको दिया है टेन का power minus three metre cube, मुझे डेसीमीटर क्यूब लेना है, तो क्या करेंगे? टेन का पावर थ्री ऐड कर देंगे। ये कितना आ गया? ये भाई साहब कट जाएँगे, ये बन जाएँगे एक डेसीमीटर क्यूब। अब हम ले लेते हैं, सर ये डेसीमीटर में क्यूब ले रहे, क्यों ले रहे हो? क्योंकि bar into decimetre cube joule बनाता है, जूल, क्योंकि सौ जूल के बराबर होता है, तो मुझे रिलेशन तो मिलना चाहिए, नहीं तो मालूम पड़ा बाद में मेरे को रिलेशन ही नहीं मिलेगा। फिर ये टेन का power minus two decimetre cube है, इसको ले लिया डेसीमीटर में तो बन जाएगा टेन का पावर थ्री डेसीमीटर क्यूब, मतलब ये बन जाएगा टेन का पावर वन डेसीमीटर क्यूब। समझ में आया? समझ में आया? आप क्या करेंगे? W equal to minus P into delta V, minus P V two minus V one, दिखाई दे रहा है? Yes sir. माइनस पी क्या है? माइनस पी क्या है? माइनस पी है माइनस वन पॉइंट सिक्स बार हो रहा है। वी टू कितना है? दस, ये कितना है? वन, बराबर ना? आंसर आ गया minus one point six into nine, सोलह नवैया एक सौ चौवालीस होता है, तो आ गया फोर्टीन पॉइंट फोर। क्या आ गया बच्चा? ये डेसीमीटर क्यूब बार आ गया, डेसीमीटर क्यूब बार आ गया माइनस के रूप में। अब हमने क्या किया, इसको सौ से मल्टीप्लाई किया क्योंकि जूल में करना है, ये रूल है कि ये हटेगा तो ये जूल बन जाता है, तो ये बन जाएगा one four four double zero, but एक प्लेस पे डेसिमल आ गया, तो इसका राइट आंसर आ गया one four four zero joule minus में। समझ में आया? समझा कुछ? कुछ समझा गया? बहुत मजेदार क्वेश्चन था ये, बहुत मजेदार क्वेश्चन था। सी को लॉक करो सर, बिल्कुल लॉक कर दिया भाई, आपकी फरमाइश सर आंखों पर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए, work done on the system is, देखो work done on the system बोला है, मतलब वर्क डन जो है ना प्लस में आ गया, सर माइनस में कब आएगा? जब वर्क सिस्टम करेगा। And heat releases by the system, heat बाहर जा रहा है मतलब माइनस में आ गया। तो बताओ कि चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या होगा? कंफर्म क्वेश्चन है ये, पेपर में छप गया है, मैं पहले बता रहा हूं।
मतलब minus three hundred plus one fifty will be minus one fifty joule is going to be the accurate answer. Accurate answer. देख बच्चे, कोई डाउट है? कोई डाउट है? यस और नो? यस और नो? क्या बात है। सुनो पहले यहां पर, जरा सुन लो पहले। जिन बच्चों का टॉपर का लेक्चर है, बच्चा आप टॉपर का लेक्चर जाके अटेंड करो, कोई दिक्कत नहीं है। यूट्यूब आराम से आपको सफिशिएंट टाइम देगा। आप रात को या मिड नाइट जब भी आपके मन की मर्जी रहेगी आराम से जाके आप जो इस लेक्चर को देख, देख सकते हैं। आपको लाइव वाली फीलिंग आएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो जितने बच्चे हमारे टॉपर वाले हैं उनको लग रहा है कि सर अभी टॉपर का लेक्चर शुरू होने वाला है साढ़े पांच बजे, आप बेझिझक होके जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये आपका रिवीजन ही चल रहा है, कोई कंफ्यूजन नहीं, आप जाइए और अपना लेक्चर अटेंड कीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है बच्चा। यस, चलो आगे बढ़ते हैं। What is the enthalpy change, ये तो और मजेदार है। What is the enthalpy change of methane burns completely according to the following. देखो ये रिएक्शन दिया हुआ है, ये रिएक्शन दिया है बच्चा, ठीक है। अब इसमें जरा देख लेते हैं पहले इस रिएक्शन में क्या आ रहा है। इस रिएक्शन में ना ये मीथेन ना 16 ग्राम है, मतलब समझे 16 ग्राम मीथेन हमको minus eight zero two kilo joule दे रहा है। तो बस यहीं से दिमाग चला लो कि 4 ग्राम क्या देगा। समझ में आया? समझ में आया अभी कैसे आप उड़ाएंगे इस क्वेश्चन को? X equal to minus eight zero two into four divide by सोलह, कट किया चार आ गया, कट किया तो चार दूनी आठ जीरो, फिर डबल जीरो, फिर चार पचे बीस, मतलब इतना आंसर आ रहा है। तो 4 ग्राम के लिए आंसर ये आएगा minus two hundred point five kilo joule, right answer number C. समझा? समझा कि नहीं समझा? यस और नो? अरे यस और नो? यस, ओके। अगला question, expression for first law of thermodynamics, ये पूछ रहा है आपसे, ये आपसे जानना चाहता है डेल्टा यू इसका ये किस कंडीशन में होता है। हमने पीछे किया था, अभी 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 किया था। Delta U equal to Q plus W, W को ले लो जीरो तो हमारा आंसर बन जाएगा delta U equal to Q V, V मतलब होता है कांस्टेंट वॉल्यूम, कांस्टेंट वॉल्यूम मतलब आइसोकोरिक, आंसर आ गया आइसोकोरिक, कोई दिक्कत नहीं, समझा। Next question, next question, calculate change in internal energy. बहुत ज्यादा खास क्वेश्चन एकदम आ रहा है। Change in internal energy when 1060 joule of work is done on the system. ध्यान से देखो यहां पर 1060 joule of work is done on the system बोला है। ऑन द सिस्टम मतलब वापस ये भाई साहब प्लस में आ जाएंगे। और क्यू बोला है, क्यू बोल रहा है this much heat is gain, मतलब ये यूज हुआ, गेन मतलब आ गया, हीट आया। अब दोनों को ऐड कर दो, चेंज इन इंटरनल एनर्जी आपका आ जाएगा। कितना आ गया भाई?
जीरो छह पांच ग्यारह चार एक, चौदह सौ दस आ रहा है। यस सर, राइट आंसर आएगा नंबर डी। क्यों सर? क्योंकि बच्चा यहां पर बी नहीं आएगा। ओ मेरे भाई, अरे यार बोला है this much heat is gained. Gain मतलब उसने इतना एनर्जी लिया, ये नहीं बोल रहा है कि इतना एनर्जी दे दिया। गलती मत कर बच्चा, गलती मत कर। राइट आंसर सुनना है पहले। Work is done on the system, on मतलब कौन? ऑन द सिस्टम मतलब डब्ल्यू आता है पॉजिटिव में, और हीट इज गेन मतलब रिलीज्ड, नहीं गेन मतलब absorb. Heat of gain, gain, gain के नीचे लिख देता हूं मैं, गेन मतलब एब्जॉर्ब। क्यू भी आ गया पॉजिटिव में। समझा अभी? अभी समझा? अभी समझा? कोई दिक्कत? रेडॉक्स रिएक्शन का आना जरूरी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है बच्चा। रेडॉक्स और थर्मो का कुछ खास कनेक्शन नहीं है। Delta U equal to zero ऐसा किस कंडीशन में होता है? आइसोथर्मल में होता है। हमने पढ़ा था delta U equal to Q plus W. Isothermal जब आप लेते हो तब delta T equal to zero होता था, जो कि डेल्टा यू को जीरो बना देता था। तो राइट आंसर होगा आइसोथर्मल। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन डिफरेंस बिटवीन, ये क्वेश्चन फेमस है, एंथैल्पी चेंज का डिफरेंस निकालो जो आरटी वारटी के रूप में देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, मतलब छप गया पेपर में। जो मैं क्वेश्चन करा रहा हूं उतना भी अगर तुमने इज्जत से अपने आप से तुमको आ गया तो समझ लो कि तुम्हारा पेपर अच्छा ही जाने वाला है केमिस्ट्री का, ये समझ लो। बोला है डिफरेंस बिटवीन एंथैल्पी चेंज मतलब delta U, delta U and internal energy, sorry enthalpy change मतलब डेल्टा एच, तो delta H delta U plus delta N G R T, ऐसा होता है ना, इसको यहां ले लो क्योंकि हमको उसी का डिफरेंस पूछा है, तो हमको ये पूछ रहा है। अब delta N G R T क्या होता है, क्वेश्चन जरा पढ़ो। बोला है वन मोल ऑफ बेंजीन, बोला है बच्चा बेंजीन, बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है C six H six, O two मिला दो क्या बन जाएगा, ये गैस है, ये बन जाएगा सी ओ टू, ये बन जाएगा एच टू ओ लिक्विड, ये गैस है। अब इसको बैलेंस करो, यहां पर छह आ गया, यहां पर तीन आ गया, छह दूनी बारह, तीन पंद्रह, इसको फिफ्टीन बाई टू कर दो। क्या करेंगे इसको हम, एक बार चेक कर लो फिर से सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है, एक बार चेक करो बच्चे। सी सिक्स एच सिक्स, छह कार्बन, छह कार्बन, छह दूनी बारह, बारह तीन पंद्रह, छह हाइड्रोजन, छह हाइड्रोजन, ओ कितना हो गया टोटल पंद्रह यहां पर हो देखो ये कटेगा तो पंद्रह आएगा, वहां पर भी पंद्रह ओ हो रहा है, चेक करो जरा, हाँ सर पंद्रह ओ हो रहा है, तो ये हमारा आंसर आ गया। अब हम क्या करेंगे बोलो, यस बोलो, अब हम क्या करने वाले हैं, यस ब्लास्टर मूवी बच्चा, ये रिवीजन आपके लिए काम का है बच्चा। ए भगवान, इनको कोई बताओ। अरे समय अब उतना कहां रह गया है बच्चा, तू क्या सोच रहा है? इतना बढ़िया से करवा रहे हैं आपको, कोई दिक्कत नहीं है, सब लोग आके पढ़ो। हमने तो ओपन बोला है कि जितने भी बच्चे हैं, चाहे आप टॉपर पे हो, चाहे प्रो में हो, चाहे प्रीमियम में हो, चाहे आप किसी और प्लेटफॉर्म पे रहे होंगे, ठीक है, पेड बैच में, ये जो लेक्चर ले रहा हूं ना, सबके लिए यूनिवर्सल लेक्चर है, एकमात्र लेक्चर जहां पर आपको जबरदस्त तरीके वाला कंटेंट मिलने वाला है। समझा? समझा मैंने क्या बोला? उस तरह का कंटेंट आपको यहां पर मिलने वाला है, तो ये सबके लिए है। यस, चलो अब क्या करेंगे, अब इसको सॉल्व करो, अब इसको सॉल्व करो। क्या करेंगे भाई, तो गैस कितना मिल गया तुमको, 6 मिल गया, डेल्टा एनजी है ना, delta NG N two minus N one, N two कितना है 6, ये कितना आएगा 7.5, आंसर कितना आ गया माइनस वन पॉइंट फाइव, मतलब आंसर आएगा minus one point five R T, ये राइट आंसर है, minus one point five R T, B answer correct है। चेक करो, आंसर दो। बोलो समझ में आया? बोलो कोई डाउट है किसी को भी, कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन नहीं सर? तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, एक और चमचमाता हुआ क्वेश्चन आपके लिए। अ गैस एब्जॉर्ब्स, एब्जॉर्ब बोला है, एब्जॉर्ब बोला है, मतलब क्यू जो है ना आपको प्लस में आ जाएगा kilo joule, and it expands against atmospheric pressure and does work this much on surrounding. मतलब ये ना वर्क है जो सिस्टम काम कर रहा है, सराउंडिंग नहीं कर रहा है, सिस्टम काम कर रहा है। तो सिस्टम करता है तो हम बोलते हैं माइनस आ गया। तो बताओ change in entropy, change in enthalpy कितना आएगा? क्वेश्चन पढ़ बच्चा, वैल्यू ऑफ डेल्टा यू बताओ, change in internal energy, answer आ गया 1800 किलो जूल। कितना इजी है सर ये तो, मतलब चालू होते ही खत्म हो गया। राइट आंसर नंबर ए, समझा? अगला क्वेश्चन, अ सिस्टम एब्जॉर्ब्स, इसके ऊपर क्वेश्चन काफी निकल रहे हैं और डाला है मैंने ज्यादा, इसका मतलब ये है कि इसमें से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, तीन में से एक या दो क्वेश्चन गारंटीड बनेंगे। इस तरह के क्वेश्चन के ऊपर क्वेश्चन निकलने वाला है, ध्यान देना एकदम अच्छे से। और system absorbs this much, system absorbs मतलब क्यू एब्जॉर्ब किया 25 kilo joule and performs this much work on the surrounding, मतलब सर ये वर्क हमारा माइनस में आ जाएगा। तो डेल्टा यू निकालने के लिए बोला है, बराबर ना? डेल्टा यू मतलब वही चेंज इन एनर्जी। बोलो कितना गया, तीन, तेरह जूल आ गया। तेरह जूल प्लस में कि माइनस में? प्लस में कि माइनस में? सर प्लस में। प्लस वाले को हम क्या बोलते हैं सर, दैट मच डिफरेंस आया, मतलब वो इंक्रीजेस में आ जाएगा। किसमें आएगा बच्चा? इंक्रीजेस में आ जाएगा। तो राइट आंसर हो गया नंबर बी। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आ रही है? कोई डाउट है किसी को, कहीं पर भी, किसी को भी? एक और चैप्टर टाटा बाय बाय हो गया, एक और चैप्टर टाटा बाय बाय हो गया। बोलो मजा आ रहा है? साढ़े पांच हो रहा है, अरे साढ़े सात तक तो फोड़ देंगे यार, दो घंटे में दो चैप्टर उड़ जाएगा आराम से, क्या दिक्कत है? मजा आया क्या? मजा आया कि नहीं पहले वो बताओ। ऐसा लगा सर वसूल तो हो गया, मानना पड़ेगा, वसूल तो हुआ है लेक्चर।
यस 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 कितने बजे हमने चालू किया था? सर हमने कुछ दो बजे चालू किया था। अभी कितना हो गया? साढ़े तीन। कितने घंटे हो गए? सर ऐसे देखेंगे तो टाइमिंग के हिसाब से बोलेंगे तो करीब करीब साढ़े तीन घंटे तो हो गए। एग्री? यस सर बिल्कुल एग्री। तो साढ़े तीन घंटे हमने यहां पर लेक्चर ले लिए हैं और अभी लगभग दो घंटे तो जाएगा ही जाएगा, या शायद उससे थोड़ा पहले, है कि नहीं? ब्रेक दे दूं पक्का, लेकिन ब्रेक के बाद तुम गायब हो जाते हो यार, फिर मजा नहीं आता है, मजा नहीं आता है फिर। पक्का ब्रेक के बाद गायब नहीं होगे ना तुम लोग? यस। जिन बच्चों का टॉपर में मैथ्स है वो उनका मोस्ट वेलकम है, वो जाइए टॉपर का मैथ्स का जो रिवीजन है उसको कीजिए बच्चे, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे के सर टॉपर का लेक्चर होगा क्या हमारा? बिल्कुल होगा, टॉपर के दोनों लेक्चर मैं लेने वाला हूं। सर क्या बोल रहे हो, छह घंटे के बाद वापस चार घंटे, वापस तीन घंटे, दो घंटे, क्या बोल रहे हो? देखो हमारा जो प्रो बैच है जो साढ़े नौ से ग्यारह चलता है, सवा ग्यारह चलता है, वो भी लेक्चर, लेक्चर मैं लेने वाला हूं। और जो साढ़े सात से साढ़े आठ पौने नौ तक चलता है वो भी लेने वाला हूं, ठीक है। बस इतना सिर्फ फर्क इतना रहेगा कि शायद सात साढ़े सात का मैं सात चालीस सात पैंतालीस को चालू करूं, साढ़े सात तो ऑब्वियस मैं नहीं करता हूं, ठीक है। तो सात पैंतालीस से हम लेक्चर रखेंगे जनरली, और तब तक हमारा खत्म हो जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है। यस, तो टॉपर वालों तुमको तो भाई टॉपर बना के छोड़ेंगे। यस, तुमको तो हम टॉपर बना के छोड़ेंगे, कुछ भी कर लो, है कि नहीं? चलो बस आपका सपोर्ट चाहिए यार, अगर आपका सपोर्ट नहीं होता है तो मजा नहीं आता है। आप अपना सपोर्ट, अपना प्यार, अपना जज्बा जो है ना यहां पर एकदम जोड़ दो हमारे साथ, हम आपके लिए दिन रात एक कर देंगे एकदम, ठीक है। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, एकदम जबरदस्त तरीके वाली पढ़ाई चल रही है यहाँ पर, जबरदस्त जबरदस्त तरीके वाली पढ़ाई चल रही है, जबरदस्त तरीके वाली हम पढ़ाई आपसे करवा के लेंगे, बस आप हमारे साथ बने रहो, ठीक है। पक्का ब्रेक चाहिए क्या? टाइम बस ऐसे बस पक्का ब्रेक चाहिए, एक बार बोल दो जरा चैट में, ब्रेक ब्रेक ब्रेक। आओगे ना? पक्का वादा ले रहे हो मुझसे, आएंगे? चलो ठीक है। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से पहले, क्योंकि दो चैप्टर के बाद हमने, हमारा कितना चैप्टर हो गया टोटल? चार चैप्टर हो गया। दो चैप्टर पे ब्रेक दिया था, फिर दो चैप्टर पे ब्रेक दे रहा, फिर उसके बाद दो चैप्टर पे सीधा लंबा ब्रेक हो जाएगा, है कि नहीं? चलो खाना खाने का ब्रेक मत लेना भाई, साढ़े पांच बजे कौन खाना खाता है? तो यहां पर मैं आपको दे रहा हूं ब्रेक, ब्रेक टाइम जो आपको मिल रहा है, ब्रेक टाइम जो मैं आपको दे रहा हूं, अभी साढ़े पांच हो रहा है डॉट मेरे घड़ी में, तो पांच उनतीस मतलब ठीक है, फाइव थर्टी फाइव मतलब पांच मिनट का, सॉरी मैं यहां पर लिख देता हूं पांच से सात मिनट का ब्रेक देता हूं, सात मिनट का, ठीक है, सात मिनट का ब्रेक देता हूं। और हम रिज्यूमिंग टाइम जो होगा मेरा ठीक है, 537। अब आप बोलेंगे सर हम तो 40 को आएंगे, हम तो 40 को आएंगे सर। ऐसा मत करो यार, मैंने 3 मिनट आपको एक्स्ट्रा दे ही दिया पहले से ही, है कि नहीं? एक बच्चा बोला सर लास्ट क्वेश्चन समझा दो। लास्ट क्वेश्चन में क्या था भाई, ये देखना बच्चा, क्यू कितना है 25, कैसे पता चला सर? एब्जॉर्ब बोला है, एब्जॉर्ब मतलब प्लस, और W work on the surrounding मतलब सिस्टम ने काम किया, ऑन द सराउंडिंग, सराउंडिंग में काम हुआ लेकिन सिस्टम ने किया, तो माइनस, सॉल्व किया 13, 13 प्लस में आया तो इंक्रीजेस बाय 13, सिंपल चलेगा। चलो ये रहा आपके सामने प्यारा प्यारा इंफॉर्मेशन, तो फटाफट आ जाओ, एकदम मजा आने वाला है, फुल धमाल चल रहा है ऑलरेडी, आप दिख ही रहे हो, ठीक है, जबरदस्त तरीके से। चलो जाना नहीं है, जाना नहीं, इधर ही रहना।
Hello everyone, yes this is SOVIND SIR, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही प्यारे से लेक्चर के अंदर। तो अब यहाँ पर, अब यहाँ पर हम शुरू करने जा रहे हैं एक ऐसा चैप्टर जिसका खौफ तो भाई अलग ही है, अलग ही है। जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, क्योंकि ब्रेक के, के बाद आपने वादा लिया था, हमसे वादा लिया था, सर कुछ भी हो जाए हम आएँगे ब्रेक के बाद, हम आएँगे ब्रेक के बाद, अब हमें ब्रेक दे दो। तो भाई हमने ब्रेक तो दे दी है, लेकिन क्या आप अपने वादे पे खरे उतर रहे हो, वो एक बहुत बड़ा डाउट है। तो जल्दी से आ जाओ सब लोग, क्योंकि मजा आने वाला है, फुल धमाल होने वाला है, फुल अंगारे बरसने वाले हैं। एक नए चैप्टर की शुरुआत होने जा रही है यहां पर, जिसका नाम है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। यस यस यस, क्या बात है, क्या बात है, यस, बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छे। देखो कुछ लोगों को डाउट है कि सर मैं अगर यहां से शुरू करूं तो मैं कितने मार्क्स ला सकता हूं या कितने मार्क्स ला सकती हूं। बच्चा देखो क्या होता है मालूम है, जो बच्चा डे वन से पढ़ाई करता है ना, उसको पता होता है कि मेरे को कितने मिल सकते हैं, क्योंकि डे वन से उसको अपनी कमियां और अपने स्ट्रेंथ के बारे में पता होता है कि मेरा ये चीज वीक है तो मुझे इसको पॉलिश करना है, मेरा ये चीज कमजोर है मुझे इसको पॉलिश करना है, या मेरा स्ट्रांग है तो गलती होगी नहीं। जो स्टार्टिंग से मेहनत करता है, डे वन से कर रहा है, मतलब छह महीने पहले से कर रहा है, उसको अपनी कमियां पता होती है, उसके ऊपर वो काम करता रहता है, तो उसको पता है कि मैं कितना ला सकता हूं, मेरे को मिल जाएंगे 140, 149, 150, 160 मिल जाएंगे। जो सिर्फ एक सिलेक्टेड लेक्चर के भरोसे आया हुआ है ना, वो लक बाय चांस वाले हिसाब किताब में रहता है। लक बाय चांस क्यों बोल रहे हो सर? बच्चे जो मैं पढ़ा रहा हूं आएगा तो जरूर वैसा, लेकिन तू कर पाएगा क्या वो डाउटफुल तेरे लिए रहेगा, क्योंकि तूने प्रैक्टिस नहीं किया है। जैसे कि सॉलिड स्टेट के न्यूमेरिकल तो तू कर समझ लेगा कि हाँ डेंसिटी निकालना है, लेकिन जब आप सॉल्व करने जाओगे ना तो आपको 3.3 इंटू टेन का पावर माइनस एट का क्यूब निकालने में टाइम चला जाएगा। मालूम पड़ा कि उसको निकालते निकालते ही जो है कि आपको 5 मिनट हो गया, मल्टीप्लाई नहीं हो पा रहा है बराबर से। ये सच्चाई बता रहा हूं, थोड़ा सा आपको लग रहा होगा अरे सर क्या ऐसा बोल रहे हो, लेकिन सच है, ये सच है। तो हम सिर्फ इतना बोल सकते हैं जो अभी से शुरू कर रहा है, तो अगर कोई ये सोच रहा है सर अभी से शुरू करके मुझे कितने मिलेंगे, कितने मिलेंगे मत कर बच्चा, बस तू ये देख के हाँ हमको एक पैटर्न समझ में आ रहा है कैसे करना है। अब वो तेरे स्मार्टनेस के ऊपर है कि तू उसको कितना अच्छे से यूटिलाइज कर रहा है। अगर यूटिलाइज कर लिया, अगर तेरे को कैलकुलेशन आ गया या जो मैंने कराया वो तेरे को याद रहा एग्जाम तक, तो गारंटी है कि तेरे को बहुत बढ़िया मिलने वाला है, बहुत बढ़िया मिलने वाला है। तब तो, तो शायद ऐसा भी हो सकता है कि यार कम टाइम में भी आप अच्छा कर पाओगे। जो पहले से कर रहा है उसका श्योरिटी है कि वो अच्छा करेगा ही करेगा, उसमें डाउट नहीं है। तुम्हारे वाले में थोड़ा सा डाउट वाला हिसाब किताब है, थोड़ा सा डाउट वाला हिसाब किताब है, समझा समझा? तो कोई ये मत पूछो कितना मिलेगा, बस दिन रात एक करो, let's hope for the best, best to best होना चाहिए बस, और कुछ नहीं। ये इमॉर्टल बोल रहे हैं कि सर हमको वर्क डन पॉजिटिव और नेगेटिव नहीं समझ में आ रहा है। फिर से देख बच्चे यहां पर इमॉर्टल आपके लिए एकदम खास आपकी फरमाइश पर, अगर कहीं पर भी लिख दिया है work done by system, by system का मतलब ये ऑटोमेटिक हो जाता है कि ऑन सराउंडिंग, ये बोलने की बात नहीं है, ये बाय डिफॉल्ट हो जाता है। अगर सिस्टम काम कर रहा है, अगर मशीन काम कर रहा है तो कहां करेगा, सराउंडिंग ऊपर करेगा। बलून अगर एक्सपांड हो रहा है तो कहां हो रहा है, हवा बाहर के हवा के ऊपर एक्सपांड हो रहा है, उसके, उसको, उसके ऊपर काम कर रहा है, है कि नहीं? यस, सही बात है, यस और no. Work is done by system मतलब ऑन सराउंडिंग, तब वर्क जो होता है ना बच्चा नेगेटिव रहेगा, समझा? और अगर हमने बोल दिया कि सर ऐसा भी तो हो सकता है कि बाहर से कोई दबाव लगाए, मतलब अगर work is done by surrounding हो गया, अब कभी-कभी बुक में बाय सराउंडिंग नहीं लिखा होगा, बस ऑन सिस्टम लिखा होगा, मतलब अगर सराउंडिंग काम कर रहा है तो कॉमन सी बात है सिस्टम पर ही काम करेगा ना। अब मैं बलून को बाहर से एक्सपांड पचका रहा हूं, पचका रहा हूं मतलब उसको प्रेशर लगा रहा हूं, उसको कंप्रेस कर रहा हूं, तो अगर मैं उसको कंप्रेस करूंगा तो ऑब्वियस है ना यार बाहर से मैं कंप्रेस कर रहा हूं, मतलब बाहर के लोग आके उस सिस्टम को दबा रहे हैं, तो काम कहां पर हुआ, सराउंडिंग के द्वारा काम हुआ और सिस्टम पर काम हुआ, तो इसका जो वर्क डन होगा वो पॉजिटिव हो जाता है। समझा अभी? अब क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया। चैप्टर का नाम बोलो, चैप्टर का नाम बोलो, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। ये ले भाई, ये ले भाई, ये भाई किधर गए पब्लिक, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अरे इधर आ जाओ, फुल धमाल होने वाला है, फुल धमाल होने वाला है। सर स्लाइड 67 रॉन्ग है, नहीं बच्चा एसओ फोर टू माइनस होता है, वो मैंने करके देखा है, टेंशन मत ले, ठीक है रोशन, तुमसे ज्यादा हम स्लाइड चेक करते हैं, टेंशन मत लो।
यहां देखो इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस जी जो होता है ना, वन अपॉन आर होता है, पता है कि नहीं, रेजिस्टेंस का उल्टा होता है, जहां पर आर का मतलब रेजिस्टेंस माना जाता है, और रेजिस्टिविटी जो होती है जिसको हम रो बोलते हैं, उसका फॉर्मूला यहां पर आर के रूप में ऐसा होता है, जहां से हम बोलेंगे rho equal to R A upon L होता है। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? यस, कोई दिक्कत है, कोई डाउट है किसी को भी? बच्चा थर्मोडायनेमिक्स अगर जिसको ऐसा लग रहा है कि सर हमको डिटेल में सीखना है, एक बच्चा लिख रहा है सर गिब्स एनर्जी, तो बच्चा आप जाइए EKLAVYA BATCH का प्रॉपर लेक्चर देखकर आइए, डिटेल वाला, ये महा रिवीजन हो रहा है बच्चा। यहां पर हम जनरली एक फॉर्मूले की लिस्ट आपको दिए थे जिसके अंदर आपको मैक्सिमम चीजें मिल जाती हैं, और उसी के बेस पर हम क्या करते हैं, आपको जो मोस्ट एक्सपेक्टेड है गिब्स के चांसेस एक शायद किसी शिफ्ट में आ जाए अलग बात है, पर चांसेस कम रहेंगे। समझा बच्चा? समझा? क्योंकि गिब्स का जो कंटेंट है वो सेम कंटेंट आपको कहां मिलता है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में भी मिलता है, जहां से उसमें से निकलने के चांसेस ज्यादा होते हैं। समझा? रोशन बोल रहा है आपने प्लस टू लिखा है, सिक्सटी सेवन नंबर पे पीछे जाना पड़ेगा पक्का। चलो, बट उसकी कोई जरूरत नहीं है, वो एक्चुअली मुझे लग रहा है कोई जरूरत नहीं बच्चा। यहां पे देखो जरा, अच्छा ये टू प्लस लेवल, इसका कोई जरूरत नहीं है, वो मैंने देखा कि आप जो बोल रहे हो इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। हमको तो एच प्लस में इंटरेस्ट था, टू माइनस है। चलो thank you, but by the way, चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं। चलो आ चुके हैं हम लोग इस समय यहां पर, डन, देख लो, थैंक यू। और इसका कोई मतलब नहीं था। चलो रेजिस्टिविटी का समझ में आ गया, जहां पर एल मतलब होता है distance between the electrode, cross section area लेते हो। फिर इसके बाद हम बात करते हैं कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी का एक फेमस फॉर्मूला है one upon R into L. हम इसको इस रूप में भी देखते हैं, कंडक्टिविटी इक्वल टू जी, क्योंकि ये वन अपॉन आर जी बन जाता है, एल अपॉन ए, या फिर इसको हम इस रूप में भी देखते हैं, conductivity equal to one upon R into, इसको हम बोलेंगे सेल कांस्टेंट। क्या बोलेंगे? Cell constant. तो ये सेल कांस्टेंट के रूप में भी काम करने लगता है। तो ये बन जाएगा K equal to cell constant upon R के रूप में भी काम करता है। ध्यान देना इस बात को। तो ये इस रूप में भी देखने के लिए मिलता है। समझ में आया? समझ में आया क्या बोल रहा हूं मैं? अच्छे से दिमाग चलाओ। नेक्स्ट, मोलार कंडक्टिविटी, काफी फेमस फॉर्मूला है, लैम्डा इक्वल टू के इंटू वी, या फिर हम बोल सकते हैं thousand into K upon C. Centimetre दिख गया अगर कहीं पर भी तो सीधा ये फॉर्मूला यूज करना, जहां पे के का मतलब होता है कंडक्टिविटी और ये क्या बोल रहा है आपका वॉल्यूम होता है in terms of centimetre cube, concentration mole per litre cube करके रहेगा, जिसको हम कन्वर्ट करते हैं सेंटीमीटर में। नेक्स्ट, कोलराउश लॉ सबको पता है, सबको पता है, plus lambda zero plus plus lambda zero minus, ठीक है। तो ये डिटेल आपको मालूम ही है।
Degree of dissociation, alpha का फॉर्मूला क्या होगा? अल्फा का फॉर्मूला क्या होगा? देखो यहां पर क्या लिखा है भाई, जरा देखो ध्यान से। Lambda C upon lambda zero, क्या बोलेंगे? Lambda C upon lambda zero, मतलब, मतलब ये कि यहां पर lambda C upon lambda zero, समझ में आया? Lambda C upon lambda zero, क्या ये बात समझ में आई? Lambda C upon lambda zero, कोई दिक्कत है? ये फॉर्मूला याद करके जाओ अच्छे से। यहां पर लैम्डा सी का मतलब है molar conductivity at C concentration, और लैम्डा जीरो एट लिमिटिंग वाला बोल सकते हो, या फिर हम बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं, बोलो, हम बोल सकते हैं जीरो कॉन्सेंट्रेशन पे। के का वैल्यू एक नया फॉर्मूला आपके लिए, हालांकि यूज नहीं होता है, बहुत रेयरली यूज हुआ है। तो के equal to lambda square into C, फिर यहां पर lambda zero lambda minus lambda zero, तो ये आपका हो गया एक तरह से अल्फा। अगर इसको आप ध्यान से देखेंगे ना तो जो आपका अल्फा था ये देखो, ये वैसा ही कुछ देगा, लेकिन यहां पर क्या हो गया, लैम्डा सी का स्क्वायर ले लिया आपने। आप जरा याद करो, कुछ ऐसा याद आ रहा है के ए जैसा था, वैसा ही आपको यहां पर दिखेगा। तो ये नया फॉर्मूला है, बुक में नहीं है, ठीक है, तो रियली इसके चांसेस भी कम रहेंगे आने के। डिसोसिएशन कांस्टेंट का होता है सेल कांस्टेंट, जैसे मैंने आपको पीछे बोला था कि सेल कांस्टेंट जो है बच्चा वो एल अपॉन ए का फॉर्मूला होता है। एल मतलब लेंथ, ए मतलब एरिया। चलो ये जरा देख लो, ये बड़ा इंटरेस्टिंग होता है बहुत बार। The quantity of electricity passed, Q equal to I into T, बहुत प्यारा सा फॉर्मूला है, ठीक है। इसके बाद नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पास, कितने इलेक्ट्रॉन पास होंगे, तो Q upon nine six five double zero, nine six five double zero, जहां पर नाइन सिक्स फाइव डबल जीरो क्या होगा बच्चा, charge for one mole of electron या फिर वन फैराडे बोल सकते हैं। Number of moles of product form, कितने मोल्स होंगे, देखो यहां पर आपको सिंपल अगर मैं बताऊं मोरल ऑफ द स्टोरी तो नीचे लिख के देता हूं मैं आपको। जो मास होता है ना वो Q nine six five double zero into mole ratio into molar mass, ये समझना है। सर मोल रेशियो क्या होता है, यहां पे लिखा है मोल रेशियो, मोल रेशियो का फॉर्मूला ये दिया हुआ है, बोलो समझ में आया कैसे निकालते हैं मोल रेशियो। जैसे कि आ गया सी ए टू प्लस, इसमें दो इलेक्ट्रॉन डाल दिया, आंसर बन गया सी ए। तो मोल रेशियो क्या बोलेगा, बोलो मोल रेशियो बोलेगा कि सर मोल कितना है प्रोडक्ट का, एक, इलेक्ट्रॉन कितना है टू, आंसर आ गया one by two. Mole ratio ऐसा होने वाला है। समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी? यस। चलो नेक्स्ट हम बढ़ने वाले अगले कंसेप्ट की तरफ। मास ऑफ प्रोडक्ट जिसका हमने बात किया था अभी अभी, वो पीछे वही फॉर्मूला हमने दिखाया था, इसको ले लो, लेकिन अगर मैं उसको आगे थोड़ा सा मॉडिफाई करूंगा सब्सटेंस को तो हमको कंप्लीट फॉर्मूला ये मिल जाएगा। देखो इस तरह से अलोंग विथ मोलार मास भी मिलेगा, ठीक है। ये मोलार मास मल्टीप्लाई करना है, जैसे मैंने आपको पीछे बताया तो वही वाला लेना है यहाँ पर। क्लियर है? फॉर इलेक्ट्रोकेमिकल सेल आप दोनों को इक्वल भी करके दिखा सकते हो, ये भी आपको कहीं कहीं पर यूज होता है। EMF, EMF of a cell E cathode minus E anode होता है, जहां पर स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको बोलना होता है, एक रिडक्शन एक ऑक्सीडेशन दिखाता है, चलेगा। When potential difference is not specified, तब उसको हम क्या लेंगे, ऑक्सीडेशन और reduction potential. It means the given value is for reduction potential. ध्यान देना, ये आईयूपैक ने स्पेसिफाई किया था, ये आईयूपैक ने स्पेसिफाई किया था कि भाई अगर आपके पास कोई ऑक्सीडेशन नहीं दिया है, कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं दिया है, कुछ भी नहीं बोला, बस वैल्यू दे दिया, तो हम अल्टीमेटली उसको क्या लेंगे, रिडक्शन वाला ही लेंगे। ध्यान देना इस बात को, वो रिडक्शन ही माना जाएगा, मतलब कैथोड पे माना जाएगा। नर्न्स्ट इक्वेशन सबको पता है, E equal to E naught zero point zero, इसको भी मॉडिफाई कर देंगे, इसको मॉडिफाई कर देंगे आगे, तो मॉडिफाई करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो आगे दिया होगा शायद, देखो यहां पर दिया है, यस यहां पर दिया है, E equal to E naught minus zero point zero five nine two divide by N log product upon reactant. तो ये आपका फाइनल आंसर हो गया। चलेगा, कोई डाउट? नेक्स्ट के लिए बच्चे गिब्स एनर्जी का ये वाला फॉर्मूला आएगा, गिब्स एनर्जी यहां से पूछा जा सकता है, ये इंपॉर्टेंट है गिब्स एनर्जी का। फिर simple standard cell with constant, ये वाला फॉर्मूला है जहां पर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बोलते हैं। देखते चलो, देखते चलो, अब यहां से आने वाला है इस चैप्टर के, इस चैप्टर के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस MHT-CET। क्या आप एकदम तैयार हैं? क्या आप एकदम तैयार हैं? जल्दी से बोलो। सर इनऑर्गेनिक CHEMISTRY छोड़ रहा हूं तो कितने मार्क्स आएंगे? अरे कल का लेक्चर बैठ गया, तेरा भला हो जाएगा। कल इनऑर्गेनिक CHEMISTRY लेने वाला हूं, कल इनऑर्गेनिक और अप्लाइड छह चैप्टर साथ में लूंगा मैं। इनऑर्गेनिक और अप्लाइड कल लेक्चर मेरा होगा लगभग लगभग साढ़े, आ, चार बजे होगा मेरा, कल चार बजे होगा। लेकिन खास बात यह है कि इनऑर्गेनिक और अप्लाइड में इतना समय नहीं लगेगा जितना आज लग रहा है, क्योंकि आज हमें सॉल्व करना है। कल के लेक्चर में मेरे ख्याल से जल्दी जल्दी चैप्टर खत्म होंगे। उसका रीजन है कि कल हमको सिर्फ और सिर्फ आपका थ्योरेटिकल आंसर ही रहेगा, जो आंसर रहेगा स्ट्रेट फॉरवर्ड रहेगा, ऑन द स्पॉट वाला हिसाब किताब है। तो चैप्टर आप लोग एक बार पढ़ के आओ, मजा आएगा आपको, एकदम फुल मजा आएगा। चैप्टर एक बार पढ़ के आना कल, ठीक है? एवरीवन स्टार्ट किया जाए। ये रहा आपके सामने question. If KCl is conductivity, if KCl is conductivity of a standard KCl solution and R KCl is its resistance, then cell constant क्या होगा? सेल कांस्टेंट क्या होगा? देखो हमने बोला था कंडक्टिविटी का फॉर्मूला कि सेल कांस्टेंट अपॉन आर किया था, तो इस हिसाब से Cell constant equal to K into R होना चाहिए। क्या ऐसा आंसर कहीं पे दिख रहा है? क्या ऐसा आंसर कहीं पे दिख रहा है? देखना पड़ेगा सर, देखना पड़ेगा। Yes, right answer number C, एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट, एकदम करेक्ट। यस, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, दिमाग चलाओ आंसर पाओ, दिमाग चलाओ आंसर पाओ, कोई कंफ्यूजन नहीं भाई, कोई भी कंफ्यूजन नहीं। चलो अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, आपके एकदम सामने। देखो, the molar conductivity of cation and anion, anion, anion of salt BA at infinite solution are 180 and 200। तो बताओ what is the molar conductivity of salt BA at infinite. एक मिनट जरा देखने दो, ये बराबर है कि नहीं? हाँ बराबर है। क्या बोला है भाई? BA का जो केटायन और एनायन है, मतलब कि B प्लस केटायन, जिसका वैल्यू कितना दिया है बोलो? केटायन का कितना दिया है बच्चा? 180 दिया है, बहुत बढ़िया। A माइनस एनायन कितना दिया है बच्चा? 200 दिया है। क्या बात है भाई, क्या बात है, बहुत बढ़िया। तो बताओ कि मोलार कंडक्टिविटी कितना होगा? मोलार कंडक्टिविटी जो होता है वो lambda B plus plus lambda zero A minus आ जाएगा। अब इसका वैल्यू डाल दो, एक का 180 है, दूसरे का 200 है, आंसर आ गया 380। समझ में आया क्या कुछ? सर 380 दिया कहाँ है? देखो ये ऑप्शन थोड़ा सा आपको व्हाइट वाले बैकग्राउंड पे आ गया है, इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा शायद से, मुझे देखने दो जरा। हाँ ये थोड़ा थोड़ा मुझे लग रहा है शिफ्ट करना चाहिए था इस तरह से, या शिफ्ट हुआ होगा, लेकिन ये ठीक है, अब शायद एकदम परफेक्ट दिख रहा होगा आपको, मस्त एकदम। तो राइट आंसर कौन सा हो गया बोलो? राइट आंसर हो गया आपके लिए नंबर सी, एकदम एक्यूरेट आंसर हो गया। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत हो रही है किसी को कहीं पर भी? कोई कंफ्यूजन? चांसेस बहुत ज्यादा याद रखना। व्हाट क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, इसको तुम दिमाग चलाओ, आप दिमाग चलाइए, आंसर बताइए, बहुत ज्यादा इजी है, ट्रस्ट कर बच्चे, बहुत ज्यादा इजी है, बहुत ज्यादा इजी है, एकदम full, full easy, full easy, full easy, मतलब जल्दी से आंसर दो इसका, बोलो। What quantity of electricity is required. थोड़ा सा नहीं लग रहा है, गड़बड़ लग रहा है सर? नहीं, कुछ गड़बड़ नहीं है। बोला है ए एल थ्री प्लस को अगर 3 इलेक्ट्रॉन मैंने डाल दिया तो ये भाई समझ जाएँगे ए एल। हमको यही तो पूछा है, what quantity of electricity required for reduction of 3 moles of A L. अरे बाप रे, अभी कितना मोल है? सिर्फ एक मोल है, तो एक मोल में तीन इलेक्ट्रॉन, तो तीन मोल में कितने electron sir? Nine electron. Nine electron का मतलब नाइन फैराडे बोलने का, समझा? समझा? राइट आंसर नंबर ए एकदम सही है। कोई डाउट किसी को भी, कोई कंफ्यूजन? अगला question, which among the following is a primary reference electrode? दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, सबसे ज्यादा easy answer. Primary reference electrode, primary reference electrode, दिमाग चला बच्चा, क्या बोलेंगे इसके आंसर को? बोलो, देखो आंसर और बोलो। अब बोलो राइट आंसर क्या है? तो हम बोलेंगे sir right answer number A, S H E के आगे कोई रुकता नहीं है। एस एच ई से अच्छा कोई प्राइमरी इलेक्ट्रोड नहीं है जो रेफरेंस का काम करे, है कि नहीं? अगला क्वेश्चन देख लो, यहां पर देख लो, ये तो बहुत मजेदार है यार, मतलब क्वेश्चन ये तो बोलते हैं ना एकदम अंगार वाला क्वेश्चन है। थोड़ा सा मैं आपको टाइम दूंगा जरा दिमाग चलाने के लिए। यस, दिमाग चलाने के लिए पहले टाइम दूंगा, एक मिनट जरा। हाँ, अब, अब जरा दिमाग चलाओ, अब दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, अब दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, क्योंकि इसमें बहुत मजा है एकदम। फटाफट बोलो, what will be the correct answer? Everyone in the chat box. अंगारे लगाना है भाई अपने को, फुल धमाल करना है, फुल धमाल करना है। बोलो, आज ही करने वाले हो, आज ही करने वाले हो, जल्दी बोलो। यस, स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए। चलो इसको थोड़ा सा ऊपर लेते हैं। परफेक्ट, ओके, दैट्स गुड। चलो दिमाग चलाओ, आंसर पाओ, दिमाग चलाओ, आंसर पाओ। देख बच्चा यहां पे देखो क्या होने वाला है ना, यहां पर बोला what happened to the EMF of this cell when CD से CD2 प्लस बन गया, कॉन्सेंट्रेशन 1 मोलार बोला है, और एजी से एजी प्लस बन जाएगा, यहां पर दिया नहीं है, प्लस बनना चाहिए था, ठीक है। If the concentration of CD2 plus ion is increases by 5 times, तो बताओ कि आगे का आंसर क्या आएगा, आगे का आंसर क्या आएगा बच्चा? क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं, क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं कि आपको यहां पर बहुत सिंपल सा काम करना है। देखो यहां पर जो बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनो, थोड़ा सा दिमाग चलाना है कि मैं पहले इस इक्वेशन को क्या करता हूं मालूम है, पहले इसको मैं सॉल्व कर लेता हूं नॉर्मल इक्वेशन बना के, मतलब अगर मुझे सॉल्व करना हो तो कैसे करेंगे। देखो सीडी इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, बन जाएगा CD2 प्लस, आया समझ में? यस सर। एजी प्लस से, एक मिनट सॉरी, ये एजी प्लस से नॉर्मल बना होगा, एजी प्लस से ये नॉर्मल जा रहा है, तो ये भाई साहब क्या हो गए, एजी प्लस है, इनको इलेक्ट्रॉन हमने डाल दिया तो क्या बन गए, एजी बन गए। क्या इसमें मैं दो से मल्टीप्लाई कर दूं? यस सर। अब इनको हमने क्या किया, ऐड कर दिया तो ये बाहर चले गए। अब हमारा आंसर बन गया C D plus two A G. दिमाग चलाना जरा, यही सब गड़बड़ होता है। और यहां पर आ जाएगा C U two plus plus two A G. क्या इतना समझ में आया सबको? यस सर। अब मैं बोलूंगा कि what happened to the EMF of the cell बोला है, स्टैंडर्ड नहीं बोल रहा है, ईएमएफ बोल रहा है, जनरल। तो मैं बोलूंगा ई सेल इक्वल टू, देखो मेरे भाई जरा, ई सेल इक्वल टू, बोलो जरा क्या बोलेंगे हम? कुछ दिया गया यहां पर, कॉन्सेंट्रेशन दिया है हमको, कितना दिया है? वन मोलार, इसका भी कितना दिया है? वन मोलार दिया है। मतलब ये काम हमारे लिए थोड़ा सा आसान हो रहा है यहां पर। तो हम बोलेंगे zero point zero five nine two divide by N अगर मैं ले लूं, और यहां पे ले लूं लॉग के, जिसको हम बोलते थे, जिसको हम क्या बोलते थे बच्चे, प्रोडक्ट मतलब C U plus divide by C U, sorry A G power two आ गया। सही बात है। सबसे अच्छी बात बताऊं क्या इसके अंदर, सबसे अच्छी बात बताऊं क्या, देखो दिखाता हूं मैं आपको, अभी तो मजा आएगा, अभी तो मजा आएगा। देखो ये मेरा पहला इक्वेशन है, ये मेरा पहला इक्वेशन है, इसको पहला इक्वेशन ले लो, ये मेरा पहला इक्वेशन है जहां पर एजी भी वन प्लस है और सीडी भी वन प्लस है, मतलब वन मोलार है। मतलब अगर इसको मैंने वन वन ले लिया तो बाय डिफॉल्ट ये सब कट के जीरो हो जाएंगे, ये सब कट के जीरो हो जाएंगे। एक मिनट जरा, मैं ई नॉट तो लिया ही नहीं, ई नॉट ले ले बच्चे, E naught cell minus zero point zero five nine two divide by N, N मतलब दो ले लो, हाँ, टेंशन मत लो, एन मतलब दो लेने का, बट ये अभी नॉर्मल है तो इसको नॉर्मल ही रखो। Log to the base ten C U two plus upon A G one plus power two. इधर देख बच्चे, क्या ये सबको समझ में आया मैंने इक्वेशन क्या लिया? क्या ये सबको समझ में आया इक्वेशन मैंने क्या लिया? बोलो बोलो पहले, क्या ये इक्वेशन समझा कैसे लिया? हाँ सर, इसकी वजह से मुझे एन कितना मिला? सर टू मिला। क्या ये भी चीज समझ में आ गई? बोलो बेसिक फॉर्मूला क्या है? E cell equal to E naught cell minus zero point zero five nine two divide by N log to the base ten, product upon reactant, ये प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट पावर के रूप में आ गया। दिक्कत है कोई? नहीं सर। अब इसका वैल्यू कितना है सर? वन है, इसका वैल्यू भी वन है, तो वन का पावर वन, वन, वन का पावर टू तो भी वन, मतलब ये पूरा भाई साहब करके E cell equal to E naught cell आएगा। मतलब इसका जो आंसर आएगा, इसका जो आंसर आया ऊपर वाले कंडीशन के हिसाब से, हाँ, याद रखना, वो ई नॉट सेल इतना आ गया। अब ये इक्वेशन नंबर वन ले लो। अब मैं ये कंडीशन फॉलो करूँगा कि अगर हमने C D टू प्लस को इंक्रीजेज बाय फाइव टाइम्स कर दिया, मतलब जहाँ जहाँ सी डी टू प्लस है, दिमाग चलाओ, सी डी टू प्लस को अब हम सी डी नहीं रखेंगे, सी डी सी डी ना रहा, सी डी बन चुका है C D two plus five times. समझ में आया? तो सर कैसे करेंगे, इसी को तुम फिर से सॉल्व करेंगे। अब मैं दूसरा मार्कर ले रहा हूँ, देखो यहाँ पर, तो हम बोलेंगे E cell equal to E cell this minus zero point zero five nine two divide by two कर दो, log to the base ten, ये सी यू बन जाएगा five C you two plus, आया समझ में? और ये एजी का जो पावर है वैसे का वैसे ही रहेगा, तो ये तो वन हो गया, देखो ये नीचे वाला वन हो गया, ऊपर वाला क्या बन जाएगा, ये भी खत्म हो गया। अब कौन बचा, लॉग फाइव बचा। और इसीलिए तुम्हारे बुक में, तुम्हारे क्वेश्चन में लॉग फाइव का वैल्यू बड़ा प्यारे तरीके से दिया हुआ है। क्या ये कॉन्सेप्ट अब समझ में आ रहा है? क्या ये कॉन्सेप्ट अब समझ में आ रहा है? आपने दो कैसे लिया? बहुत बढ़िया बच्चे, आमिर काजी यहां देखिए जरा, सीडी जब अपना इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, अच्छा सीयू लिख दिया मैंने, सीडी जब अपना इलेक्ट्रॉन लूज करेगा बच्चा, सीडी जब अपना इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो टू प्लस, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया, टू प्लस आ गया। एजी वन प्लस है तो एक ही इलेक्ट्रॉन मांगेगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन दोनों इक्वल होने चाहिए। जब भी हम नेट सेल रिएक्शन बनाते हैं तो इलेक्ट्रॉन को हम क्या करते हैं, इक्वल करते हैं, इक्वल करते हैं, इसीलिए हमने दो से मल्टीप्लाई कर दिया। नीचे वाले में क्या किया हमने, दो से मल्टीप्लाई कर दिया, two electron two electron, tata bye bye, दोनों को ऐड कर दो, समझा? अब इसको क्या बोलेंगे, प्रोडक्ट, इसको क्या बोलेंगे, रिएक्टेंट। तो क्या बन गया, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, लेकिन दोनों का वैल्यू कितना है, वन वन, ये भी वन, ये भी वन, तो ये भी क्या हो गया, वन वन हो गया। तो पूरा लॉग का वैल्यू ही जीरो आ जाएगा, ये पूरा होल वैल्यू जीरो बन जाएगा। समझ में आया कैसे किया मैंने? ये होल वैल्यू जो है आपका पूरा इक्वल टू जीरो आ जाएगा। वाई? बिकॉज लॉग वन जीरो होता है, बिकॉज लॉग वन जीरो होता है। क्या ये बात समझ में आई? पहला कंडीशन, ये पहला कंडीशन आ गया। अब दूसरे में हमने क्या किया, इसको फाइव टाइम्स कर दिया। जब हम फाइव टाइम्स करेंगे तो ऑब्वियस है यार, log five C U two plus AG, अब हमको सी यू का वैल्यू वन होता है, एजी का वन होता है, छोड़ दो, पांच बचा वन अपॉन वन, वन आ गया, फाइव आ गया। लॉग फाइव का वैल्यू कितना है, जो दिया वो लिख दो, जो दिया है वो लिख दो। क्या करेंगे सर, देखो यहां पर अब हम बोलने वाले हैं, लास्ट टॉपिक चल रहा है, इसका आंसर हमारा आ चुका है। आपको बताने में थोड़ा समय जा रहा है, अदरवाइज मुझे तो पता चल रहा है कि भाई क्या आ सकता है। जीरो पॉइंट जीरो, दो दूनी चार, दोनों अठारह, दो छक्के बारह, चलेगा। इंटू लॉग फाइव का वैल्यू कितना है, जीरो पॉइंट सेवन ले लो, चलो काम तमाम करो, जीरो पॉइंट सिक्स नाइन नाइन तो जीरो पॉइंट सेवन ले लो। इसमें जो जीरो पॉइंट सेवन माइनस कर दे बच्चे, सॉरी मल्टीप्लाई कर रहा हूं मैं, रुको जरा, हाँ परफेक्ट है, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, इंटू जीरो पॉइंट सेवन मल्टीप्लाई कर दो। चलो देखते हैं ना अपन कितना आ रहा है, टेंशन क्या लेना है। Zero point two nine Zero point zero two nine, sorry, तो zero point zero two nine six into सात कर दो, कितना आया भाई? सात छह बयालीस को दो, कह गया चार, सात नौ या तिरसठ, चौसठ पैंसठ छाछठ सड़सठ, सात कैरी गया छह, सात दूनी चौदह, चौदह और छह बीस होता है सर, चौदह छह कितना होता है बीस, एक दो तीन चार पांच प्लेस पे डेसिमल, एक दो तीन चार पांच, zero point zero two seven है, मतलब टू वन के आसपास। अगर सेवन को मैं आगे शिफ्ट करूं तो टू वन बन जाएगा। ये क्या हो गया बच्चा, इतना आंसर हमारा क्या आ रहा है, माइनस में आ रहा है। देखो यहां पर, इधर देख बच्चे, इधर देख जरा, फाइनल आंसर देख, E cell equal to E naught cell minus zero point zero two one, इतना हमारा टोटल में से कम हो गया, ई नॉट सेल में से कम हो गया, मतलब हमारा आंसर क्या आएगा, तो हम बोलेंगे डिक्रीजेज बाय, पुराने के कंपेयर में क्या आ गया, कम आ गया। देखो ये अभी आप बोलेंगे सर वन वाला ज्यादा है कि टू वाला ज्यादा है, कोई मुझे सिंपल मैथ समझाएगा? इक्वेशन वन ज्यादा है कि टू ज्यादा है, दोनों में से किसका वैल्यू ज्यादा आएगा? सिंपल मैथ्स, सिंपल मैथ्स बोलो, वन ज्यादा है कि टू ज्यादा है? दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। आप बोले सर वन ज्यादा है, टू जो है ना बच्चा इतना अमाउंट डिक्रीज हो गया, कम हो गया उसमें से। समझा समझा, यस यस यस, बोलो सर बहुत टाइम जा रहा है। अरे भाई एक क्वेश्चन ऐसा आएगा, क्यों डाला है मैंने ये, मैं चाहता तो इसको निगलेक्ट करता था, इतना क्यों एक्सप्लेन करने का, मेरे को टाइम लगेगा, छोड़ो हटाओ इसको, हटा, बच्चों को एकदम प्यारा प्यारा मस्का मस्का देता हूं, बच्चे भी खुश हो जाएंगे एकदम। अपने को नहीं करना है भाई, ऐसे तुमको बहुत सारे बैचेस में हुआ रहेगा। कल हम ऐसे चेक कर रहे थे, देखो कैसा होता है ना, हमको बच्चे सामने से भेजते हैं, क्योंकि, क्योंकि जो बच्चा समझो केमिस्ट्री मेरे से कर रहा है तो फिजिक्स कहीं और से कर रहा है, ठीक है, या मैथ्स कहीं, अ, दिनेश सर यहाँ से कर रहा है, तो शायद केमिस्ट्री कहीं और से बायोकेमिस्ट्री से ले लिया, तो फिर वो बोलता है कि सर हमारा एकदम बेकार हो गया, हमको डेंसिटी के फॉर्मूले के क्वेश्चन दे रहे हैं, डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, उसका यूनिट क्या होती है, हमको ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। मैं बोला वाह, सीयू है ही नहीं रे बच्चा, सीडी है, सीयू कहां से आ गया, ये सीडी है, CD CD CD, don't worry, CD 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 CD, CU नहीं है, सीडी है, सब सीडी दिख रहा है, सब जगह सीडी है। और कुछ, और कुछ, तो हम ऐसे हल्के फुल्के क्वेश्चन लेके आपको खुश नहीं करना चाहते। यहां पर मैं आपको खुश करने नहीं आया हूं, यहां पर मैं आपको सिलेक्शन लेने आया हूं कि यहां से जो बच्चा पढ़ के जा रहा है ना उसका सिलेक्शन होना चाहिए, वो बोलना चाहिए कि यार जैसा बताया था सर ने, गारंटी मस्त मजा आ गया था एकदम। हाउ टू डिसाइड एन का वैल्यू, जितना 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 इलेक्ट्रॉन रहेगा बच्चा वही एन का वैल्यू होता है, जितना इलेक्ट्रॉन रहेगा वही एन का वैल्यू होता है, एन इक्वल टू टू। और कुछ, और कुछ, एक बार फिर से बता दूं कैसे किया मैंने, एक बार फिर से बता दूं, रफली बताऊंगा एकदम रफ, फटाफट देखो समझ में आ जाएगा। देखो पहले क्या आपको जो एक क्वेश्चन दिया ना उसका पहले आपने क्या किया, एक क्वेश्चन बनाया जिसको बोलते हैं नेट सेल रिएक्शन। सर ये जरूरी क्यों है, बोलो ये जरूरी क्यों है सर, ये क्यों जरूरी है? जरूरी इसलिए है जरूरी इसलिए है बिकॉज, बिकॉज ध्यान से सुनो जरा, बिकॉज हमको प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट चाहिए। हमको क्या चाहिए? प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट चाहिए। ध्यान से देख बच्चे, यहां पर प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? नेट सेल रिएक्शन ले लेना पड़ेगा। सीडी दो इलेक्ट्रॉन लूज किया, सीडी टू प्लस बन गया, एजी वन प्लस इलेक्ट्रॉन लूज किया, एजी बन जाएगा। लेकिन यहां तो सर दो इलेक्ट्रॉन है, तो दो से मल्टीप्लाई करो, दो से मल्टीप्लाई, दो से मल्टीप्लाई, दोनों कट गए, आ गया आपका नेट सेल रिएक्शन। अब नेट सेल में क्या बोलता है, जो एक्वस में रहेगा, जो आयन में रहेगा, उसी प्रोडक्ट को हम लेते हैं, उसी प्रोडक्ट को हम लेते हैं, चलेगा। तो हम क्या करेंगे, सी डी टू प्लस है सर, सी डी टू प्लस को हमने क्या किया, प्रोडक्ट ले लिया, एजी वन प्लस ये मेरा रिएक्टेंट हो गया। तो प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट पहली बार लेंगे, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट क्या लेंगे बच्चे, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट, ये सीडी है, C D two plus upon AG, ये पूरा का पूरा वैल्यू आपको दिया है यहाँ पर वन वन, तो ये सबका वैल्यू वन हो जाएगा। तो वन अपॉन वन खत्म, वन लॉग वन जीरो, तो ये पूरा होल वैल्यू जीरो बन गया। मतलब पहले क्वेश्चन में E cell equal to E cell आ गया, ई नॉट सेल आ गया। दूसरे में हमने क्या किया, यही सेम चीज रखा लेकिन यहां पर पांच ले लिया, वापस वन वन कट गया, पांच आया, पांच का लॉग आपको दिया हुआ है, सॉल्व किया इस पूरे में से, ये जो आंसर आया इसका सॉल्व करने में यहाँ पे दो लिया हमने एन का वैल्यू, तो zero point zero two nine आया, उसको हमने पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई किया, समथिंग आंसर आया, समथिंग हमने माइनस किया तो इतना आ गया, और ये इतना कम आ गया तो आ गया डिक्रीज आंसर आ गया। क्लियर है? चलेगा? कोई डाउट कहीं पर भी, कोई कंफ्यूजन? यस यस यस, कोई दिक्कत, कोई डाउट है? चलो आगे बढ़ते हैं, मजा आने वाला है, आगे बढ़ते हैं, मजा आने वाला है। चलो देखो यहां पर, यस ध्यान दे बच्चे, फुल धमाल होने वाला है। Calculate the mass of chlorine, calculate the mass of chlorine, क्या बात है, calculate the mass of chlorine. देखो मास आ गया ना तो मैं आपको तरीका बताऊंगा, एकदम शॉर्टकट बताने वाला हूं। मास निकालने का शॉर्टकट क्या है ये याद कर लो, molar mass upon electron into Faraday. अगर ये दिमाग चलाओगे ना तो आपको बहुत आसान लगेगा, चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा आपका आंसर। बट सर कैसे करेंगे, मोलार मास कितना होता है क्लोरीन का? 35.5 याद ही होगा शायद से। क्लोरीन के लिए इलेक्ट्रॉन कितना लगता है जरा चेक करो। क्लोरीन गैस बोला है तो हम ऐसे दिमाग चला सकते हैं कि अगर मेरे पास क्लोरीन आ गया तो यहां पर इलेक्ट्रॉन दो आ सकता है क्या, जरा चेक करो। देखो इस तरह से अगर मैं लेता हूं, ये सीएल है, मैंने इलेक्ट्रॉन ऐड किया, मुझे क्लोरीन मिलेगा, बट यहां पर दो दो से मल्टीप्लाई कर दिया, क्लोरीन गैस तभी तो मिलेगा। तो यहां पर मैंने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन ले लिया। Let's hope for the best कि फैराडे कितना आता है। चलो फैराडे को जरा देखते हैं, सॉल्व करते हैं कितना आ रहा है, थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। चलो सर बट फैराडे कैसे निकालेंगे, ये एक डाउट आ रहा है हमारे लिए। फैराडे हम कैसे निकालेंगे, ये एक डाउट आ रहा है। बोलो क्या करेंगे, तो हम बोलेंगे हमको आई दिया है क्या, आई दिया है, यस सर वन एम्पियर। टाइम दिया है क्या, यस सर nine six five double zero second दिया है। मतलब हम बोलने वाले हैं charge equal to I into T. ध्यान से देख बच्चे, Charge equal to I into T. I आ गया वन, टी आ गया नाइन सिक्स फाइव, आंसर आ गया नाइन सिक्स फाइव कूलम। चलेगा? चलेगा? कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन? तो क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं यहां पर कि एक फैराडे में nine six five double zero coulomb होता है, तो बताओ कि nine six five, nine six five coulomb में कितने फैराडे होंगे? तो हम बोलेंगे x equal to nine six five divide by nine six five double zero, ये कट जाएगा तो कितना आ गया भाई, वन अपॉन हंड्रेड, मतलब जीरो पॉइंट जीरो वन आ गया सर। इतना फैराडे आने वाला है। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? यहां पर NaCl दिया हुआ है, ये थोड़ा सा डाउट लग रहा है। NaCl है तो इसका मतलब कि क्लोरीन, क्योंकि NaCl भी दिया है, मतलब यहां पर आपको क्लोरीन में एक ही इलेक्ट्रॉन डालना पड़ेगा क्या? वो जरा डाउटफुल लग रहा है मुझे, वो जरा डाउटफुल लग रहा है। चलो देख लेते हैं, समझ में आएगा। कितना आ गया भाई, जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट कितना आ गया, फैराडे कितना आ गया, जीरो पॉइंट जीरो वन आ गया। अब हम क्या करेंगे, अरे अब हवन करेंगे। देखो यहां पर जीरो पॉइंट जीरो वन ले लो, अब इसको, इसको मल्टीप्लाई करो, टू से डिवाइड करो, आंसर आना चाहिए। चेक कर बच्चे कितना आंसर आया, फटाफट बताओ। सर ऊपर सेवेंटी वन होगा। अच्छा ये गलती किया मैंने, ये गलती किया, राइट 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 राइट, क्योंकि हमको क्लोरीन सेवेंटी वन आएगा, क्योंकि थर्टी फाइव पॉइंट फाइव दो बार आएगा ना बच्चा, हमने इलेक्ट्रॉन दो लिया है, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव इंटू टू, क्योंकि ये सी एल टू है, देखो ये सी एल टू है, ये गलती हुई थी हमसे, और दो इलेक्ट्रॉन इंटू फैराडे आ गया जीरो पॉइंट जीरो वन। अब सॉल्व करो, seventy one divide by two into zero point zero one, solve करते जाओ, सॉल्व करते जाओ, इसको सॉल्व किया तो वापस थर्टी फाइव पॉइंट फाइव आ जाएगा इंटू जीरो पॉइंट जीरो वन, मतलब थ्री फाइव फाइव दो प्लेस पे डेसिमल, मतलब जीरो पॉइंट थ्री फाइव फाइव। क्या बात है यार, क्या बात है, ये चुटकी सा फॉर्मूला हमारा पूरा टेंशन दूर कर दिया। ये देखो, ये मैंने इस तरह से बना दिया, कोई दिक्कत, कोई डाउट? ये कैसे आया, मैंने नीचे सॉल्व किया, फैराडे कैसे निकालने का, समझा? यस, मोल रेशियो वाला फॉर्मूला यूज करोगे तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, बाकी कुछ नहीं है। वहां से भी कर सकते हो सर, उससे भी कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, वहां से भी पॉसिबिलिटी है। सर E इक्वल टू वन क्यों नहीं होगा? बहुत बढ़िया क्वेश्चन, E इक्वल टू वन क्यों नहीं होगा? बिकॉज यहां पर वही तो देखना है बच्चे, क्लोरीन गैस बोला है, जैसे कि सी एल माइनस वन है प्लस एक इलेक्ट्रॉन डालेंगे, रुको जरा, इलेक्ट्रॉन डालते नहीं, इलेक्ट्रॉन निकालते हैं। देखो सी एल है, अगर एक इलेक्ट्रॉन वो रिलीज करेगा तो वो सिर्फ सी एल बनाएगा, क्या बोला मैंने? सिर्फ Cl बनाएगा। हमको क्या चाहिए? हमको क्या चाहिए? हमको Cl2 चाहिए, क्योंकि यहां पर बोला क्लोरीन गैस चाहिए, हमको 2 चाहिए तो 2 लेना पड़ेगा, 2 लेना पड़ेगा। इसका मोलार मास 71 हो गया और ये आपका 2 इलेक्ट्रॉन है। और कुछ समझा? और कुछ, और कुछ, और कुछ? मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गया होगा। ये छोटा सा फॉर्मूला बस याद हो, ग्रीन वाला, आपका एकदम मजा आ जाएगा आपको। Identify the formula for cell constant. Cell constant बोलो, सेल कांस्टेंट क्या होता है भाई? L upon A, L upon A. Cell constant के लिए डी आंसर एकदम सही जवाब है, एकदम सही जवाब है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, calculate molar conductivity, calculate molar conductivity at infinite dilution for acetic acid if molar and this much is respectively. अच्छा, एक वैल्यू यहां पर मिस हुआ है, मतलब यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि एक वैल्यू जो है ना बच्चे वो मिस हुआ है। यस, तो ये न्यूमेरिकल शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि हम सही ट्रैक पे नहीं कर पाएंगे, उसका रीजन है कि एक कुछ तो मिस हुआ है यहां पर, ठीक है। ये क्वेश्चन शायद मुझे लग रहा है कुछ तो इनकम्प्लीट हुआ है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैं फिलहाल यहां से, क्योंकि देखो आप बोला है molar conductivity if for acetic acid, if molar, आगे बहुत सारा चीज मिस हो गया, चलो कोई बात नहीं, तो इसको मैं डिलीट कर रहा हूं, ठीक है। ये डिलीट है क्योंकि ये गलत क्वेश्चन आ गया है, गलत इन द सेंस कि आगे प्रिंट नहीं हुआ है, जो भी रहेगा इसमें, ठीक है। चलो, नहीं तो आप पीडीएफ में जाएगा तो आप अननेसेसरी आपको हेडेक आएगा, इसलिए मैं डिलीट कर दूंगा। इतना सारा मेहनत लगा इसके अंदर, एक एक चीज को सेट करना पड़ता है पूरा इंडिविजुअल। चलो, ये क्वेश्चन में इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन था। Next, identify the reaction that occurs at cathode during electrolysis. Oh my god, बोलो क्या है भाई? कैथोड पे क्या होता है सर? कैथोड पॉजिटिव नेगेटिव, और इलेक्ट्रोलिसिस बोला है, मतलब एप्पल वर्ड याद रखने का। एप्पल बोले तो एनोड बोले तो पॉजिटिव, और सोडियम पॉजिटिव है मतलब वो कहां पर होगा? कैथोड पर होगा सर। तो हम बोलेंगे इस पे सोडियम जाने वाला है, इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ मोल्टन NaCl में सोडियम जाएगा। राइट आंसर देख लो, सोडियम का रिएक्शन किधर हो रहा है, नंबर ए करेक्ट आंसर। बोलो समझ में आया? नंबर ए एकदम करेक्ट आंसर है। क्यों सर? क्योंकि भाई यहां पर लिख कर दिया है, देखो ना जरा, एप्पल का फॉर्मूले में ए एनोड होता है पॉजिटिव, पॉजिटिव पे कौन जाता है? नेगेटिव वाला बंदा जाएगा, तो इस पे कौन जाएगा? Cl2 जाएगा। और कैथोड बोले तो, कैथोड बोले तो, कैथोड बोले तो नेगेटिव वाला बंदा है, तो कौन जाएगा? पॉजिटिव वाला बंदा जाएगा। समझा? Next, a conductivity cell constant has this much value. आगे देख लो, आगे देख लो जरा, सेल कांस्टेंट कितना है सर? बी बोलती है सेल कांस्टेंट को, 0.5 centimetre inverse. When it is filled with this much NaCl, concentration दे दिया है, हालांकि जरूरत है कि नहीं वो बाद में बात देखेंगे। सोल्यूशन है जो रेजिस्टेंस दे दिया है, आर दे दिया है 3840, नहीं 384 ओम है। कैलकुलेट कंडक्टिविटी, मतलब के बोला है निकालने के लिए। अरे सर कंडक्टिविटी इक्वल टू Cell constant upon R होता है। चलेगा? Cell constant 0.5 divide by 384 समझा? आगे सॉल्व करो, बताओ आंसर कितना आएगा, बोलो। यस, समझा? अभी दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। मास आएगा बच्चा तो अलग पैटर्न होता है, मास आएगा ना बच्चा प्रेरणा तो अलग पैटर्न होता है, ठीक है। यस सर, ऑप्शन बी नहीं हो सकता क्या? ऑप्शन बी क्यों होगा भाई? ऑप्शन बी क्यों होगा? ये H प्लस वाला बच्चा यहां पर मोल्टन बोला है, मोल्टन, पानी नहीं बोला है, मोल्टन बोला है। मोल्टन बोलते हैं तो अब हम सोचते हैं H प्लस के बारे में, ठीक है, डन। चलो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? एक काम करो, ऊपर हजार से मल्टीप्लाई करो या दस हजार से करो, नीचे भी टेन का पावर फोर से करो। ये भाई साहब बन जाएंगे पांच हजार, दिखाई दे रहा है? नहीं, पांच हजार नहीं, पांच सौ भी चलेगा, है कि नहीं? पांच सौ भी चलेगा अपने को, कोई दिक्कत नहीं है, इतना बड़ा मतलब। इसमें क्या करो, एक दो तीन, हजार से मल्टीप्लाई करो, इसको टेन का पावर थ्री से मल्टीप्लाई करो, ऊपर बन जाएगा पांच सौ, नीचे बन जाएगा three eighty four into ten का पावर माइनस थ्री। सॉल्व कर पाओगे? यस सर। कैसे करेंगे? वन टाइम जाएगा, बाय डिफॉल्ट सबको पता है। फाइव हंड्रेड को डिवाइड किया थ्री एटी फोर से वन टाइम, दस में से चार गया छह, यहां पर आ गया नौ, नौ में से आठ गया एक, यहां पर आ जाएगा पांच, चार, चार में से तीन गया एक, जीरो ले लो, कितना आएगा भाई? चार तीन बारह, वन पॉइंट कितना थ्री आ रहा है, वन पॉइंट वाला आंसर मार्क कर दो। सात बार तो नहीं जाएगा, सात बार जाएगा क्या? नहीं, सात तरीका इक्कीस बहुत ज्यादा हो गया, तो ये कम से कम कितने बार जाएगा? तीन बार जाएगा, तीन तरीका नौ, परफेक्ट, तीन बार जाएगा, तो वन पॉइंट थ्री आंसर राइट है, मार्क कर दे बच्चे, वन पॉइंट थ्री इंटू टेन का पावर माइनस थ्री। समझा? समझा कैसे उड़ाया? वन पॉइंट थ्री। ओ मेरे भाई, अरे किधर गई पब्लिक? ऐसे सिलेक्शन नहीं होता है सर, हमारा तो ऐसे ही होने वाला है सर, हमको आदत नहीं है सर इतना ज्यादा बैठने की, आपको कैसे आदत है सर इतना ज्यादा पढ़ाने की? अरे यार तुम जब तक बैठेंगे नहीं तब तक अपन पढ़ाएंगे नहीं, तो तुम बैठे रहो यहां पर ताकि लेक्चर चलता रहना चाहिए। What is the current strength in ampere required to produce this much kilogram of copper solution of one hour? देखो मैक्सिमम चीजें तो हमको दे देंगे। अगर हमको बोला गया कि कॉपर सीयू, सीयू बोला है, देखो यहां पर सीयूएसओ फोर का मतलब होता है सीयू टू प्लस और एसओ फोर टू माइनस। हमको बोला है सीयू टू प्लस के लिए, तो ये हो गया तुम्हारे लिए कॉपर, चलेगा। ये ग्राम में दिया हुआ है, अब जबकि यहां पर ये किलोग्राम में दिया है, तो हम क्या करेंगे, कॉपर का जो मास है ना उसको डब्ल्यू बोलते हैं, तो वो हम बोलेंगे two point three seven into ten का पावर माइनस थ्री इंटू टेन का पावर प्लस थ्री, कट गया, आंसर आ गया टू पॉइंट थ्री सेवन ग्राम। क्या ये बात समझ में आई? यस सर। अब हम देखो क्या करने वाले हैं, अब हम बेसिक फॉर्मूला यूज करेंगे, W equal to I into T upon nine six five double zero into mole ratio into molar mass, ये सब यूज होने वाला है। अब क्या करेंगे, यहां पर ले लेंगे हम 2.37, ये मास है, आई अपने को चाहिए, टाइम बोला है एक घंटा बोला है, मतलब वन आवर मतलब क्या होता है सर, वन आवर मतलब होता है 60 मिनट इंटू 60 सेकेंड, 3600 सेकेंड आएगा। उसमें डालना पड़ेगा, बिल्कुल डालना पड़ेगा, 3600 सेकेंड डिवाइड बाय 96500, बिल्कुल करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। सर मोल रेशियो कैसे निकालेंगे, यहां पे देख बच्चे, इसका मोल रेशियो होता है, ये वन है ये टू है, तो इसका mole ratio on the spot यहीं पे लिखा, यहीं पे दिखा दो, जो मोल रेशियो हो सीधा सीधा क्या आएगा, वन बाय टू आ जाएगा। बोलो ये बात समझ में आई, बोलो ये बात समझ में आई, चलो कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन नहीं सर। तो मोल रेशियो कितना आ गया, मोल रेशियो आ गया सर वन बाय टू, बोल दो सीधा, मोलार मास 63.5। देखो अब सब आ गया यार, सब आ गया, फटाफट उड़ेगा। आप देखो दो से कट गया, 18 आ गया, है कि नहीं। इसको इसको मल्टीप्लाई कर दो और फिर उसको 965 से डिवाइड कर देना। कैसे करेंगे देखो जरा, यहां पर देखो जरा रफ में, 63.5 इंटू 18, आठ बजे चालीस, जीरो करेगा चार, आठ तेरह चौबीस, चार अट्ठाईस को आठ करेगा दो, आठ दूनी आठ चार अड़तालीस, दो पचास, दिख रहा है, पांच तीन छह जीरो, आठ पांच तेरह को तीन करेगा वन, चार छह पांच ग्यारह, कितने प्लेस पे डेसिमल, एक प्लेस पे डेसिमल, तो 1143 आ गया सर। इसको मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया भाई, I into one one four three divide by nine six five, चलेगा 2.37 अभी है। तो हम एक काम करते हैं ना, आई यहीं पे रख लेते हैं, आई यहीं पर रख लेते हैं, तो हमको मिल जाएगा I इक्वल टू, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, 2.37 into nine six five divide by one one four three, समझा। अभी क्या करेंगे बोलो, 965 में वैल्यू कितना आ रहा है, वैल्यू तो है काफी नजदीक है, तो ज्यादा रिस्क नहीं ले सकते हम, ठीक है। तो इसको हमने क्या किया, 2.37 से मल्टीप्लाई कर दिया, सात पचे पैंतीस को पांच कैरी गया तीन, सात छह बयालीस, तिरालीस चौवालीस पैंतालीस को पांच कैरी गया चार, सात पांच तिरसठ, चौसठ पैंसठ छाछठ सड़सठ, दिखाई दे रहा है, तीन पचे पंद्रह को पांच कैरी गया वन, तीन छह अठारह एक उन्नीस, तीन नौ सत्ताईस एक अट्ठाईस, समझ में आ रहा है कि नहीं कैसे कर रहा हूं, दो पचे दस जीरो कैरी गया वन, दो छह बारह एक तेरह को तीन कैरी गया वन, दो नौ अठारह एक उन्नीस। देख भाई यहां पर क्या खतरनाक हो रहा है एकदम, पांच पांच दस जीरो कैरी गया वन, नौ एक दस सात सत्रह को सात कैरी गया वन, यहां पर छह एक सात, सात तीन दस आठ अठारह को आठ कैरी गया वन, नौ दस दो बारह कैरी गया वन। इस तरह से कितने प्लेस पे डेसिमल आ गया, एक दो प्लेस पे डेसिमल आ गया, मतलब आंसर फिलहाल हमको मिल गया है 2287। अब divide by 1143 कर दो, क्या इसका एग्जैक्ट डबल हो रहा है क्या ये? ऐसा मुझे लग रहा है, शायद मुझे लग रहा है एकदम एग्जैक्ट डबल हो रहा है। देखो देखो 1143 को 2 से मल्टीप्लाई करो, 6 8 2 2 2 2 8 6, एकदम करेक्ट, राइट आंसर आएगा 2 एम्पियर। क्या मजबूत आंसर आया सर, वाह वाह वाह, मजा आ गया देख के, मजा आ गया देख के, बहुत बढ़िया आंसर आया भाई, बहुत बढ़िया आंसर आया। ऐसा देख के लग रहा है कि सर वसूल है फुल, इतना मेहनत करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, इतना मेहनत इस आंसर के लिए करना पड़ेगा। टाइम आ गया, करंट आ गया तो भाई तेरे पास शॉर्टकट नहीं है। मास आया तो शॉर्टकट है, लेकिन टाइम और करंट आ गया तो मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसे क्वेश्चन मैं यूँ ही नहीं ले रहा हूँ, मोस्ट एक्सपेक्टेड में डाला है मैंने, कुछ तो खास होगा इसके अंदर, कुछ तो मेहनत लगने वाली इसके अंदर। तो आपसे रिक्वेस्ट है करके जाओ ऐसे क्वेश्चन, ठीक है। अगला question, what is the standard cell potential of a cell having reaction. इस रिएक्शन में स्टैंडर्ड सेल क्या होगा? देखो इजी तो लग रहा है देख के, क्या बोलेंगे, जीरो से प्लस बन गया और ये भाई साहब प्लस से जीरो बन गए, बट इसमें रेफरेंस इलेक्ट्रोड आता है ना अपना, याद है कि नहीं रेफरेंस इलेक्ट्रोड का लॉजिक याद है कि भूल गए? हाँ सर याद तो है। तो हम बोलेंगे E naught cell equal to E naught copper minus E naught H two, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो है ना आपका वो प्लस टू से जीरो बन जा रहा है, मतलब ये रिडक्शन दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है? रिडक्शन दिखा रहा है। समझ में आया? अब ये हमको पता है कि ये कितना दिया है, जीरो पॉइंट कितना दिया है बच्चा, जीरो पॉइंट कितना दिया है, देखो 0.340। और एच टू का जो होता है ना भाई वो बाय डिफॉल्ट जीरो ही होता है, ये अपने दिमाग में सेट कर लो। ई जीरो एच हमेशा जीरो ही होता है, ये रेफरेंस इलेक्ट्रोड है। आंसर आ गया जीरो पॉइंट ये वोल्ट, इतना आंसर आ गया। This is the final answer, this is the final answer. समझ में आया? नंबर बी करेक्ट आंसर है। सबको समझा कैसे किया मैंने? कोई डाउट कहीं पर भी? अगला question, which of the following, एक मिनट यहां पर भी कुछ झोल है, यहां पर एल होना चाहिए, एल, ठीक है, ये एल है, एच आई जैसा आ गया है बट वो एल है एक्चुअल में। चलो इसको तो मैं करेक्शन कर दूँगा, ये एल है, ठीक है। तो यहां पर आ गया आपके लिए एल टू। चलो L two S O thrice, मतलब which of the following expression is correctly represent molar conductivity. बड़ा इजी है यार ये तो, बहुत ज्यादा इजी है सर। कैसे करेंगे देखो, अगर ये मुझे सॉल्व करना है तो मैं बोलूँगा lambda zero A L three plus, sir A L तो दो है तो दो से मल्टीप्लाई कर दो, plus lambda zero S O three two minus three से मल्टीप्लाई करो, ये आंसर राइट होना चाहिए। देख लो यही आंसर राइट है, चेक कर बच्चा। टू ए एल किधर दिया है, two L three plus three L, right answer number D. समझा? समझा? कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट कहीं पर भी? अगला question, how many moles of copper, are produced, how many moles of copper. देखो आप बोलेंगे सर कॉपर का मोल कैसे निकलेगा, सर मोल कैसे निकालेगा, मोल का तो फॉर्मूला ही नहीं बताया, मैं बता रहा हूँ। मास निकाल लो, आपका काम बन जाएगा, क्योंकि मास का फॉर्मूला होता है मोल से रिलेटेड। दिखाऊं, ये देखो, mole equal to mass upon molar mass. बोल मजा आया? अरे सर अगर मोल मिल गया तुमको, मतलब अगर तुमको मास मिल गया तो mass upon molar mass, molar mass दिया है, डिवाइड करो मोल आ जाएगा। समझा कैसे उड़ाना है क्वेश्चन को? अब समझ में आया सर, अब समझ में आया। एक काम करते हैं, फिर मास निकालेंगे, और मास निकालने का तो नसीब से आपने फॉर्मूला दे दिया हमको, हमारी किस्मत यहाँ पे चमकने वाली है क्योंकि रिजल्ट फटफट आने वाला है। मोलार मास कितना है? 63.5। इलेक्ट्रॉन कितना है? देखो एक चीज ध्यान देना, CuSO4 में दो इलेक्ट्रॉन यूज होता है। फैराडे कितना है पता नहीं, फैराडे हम यहां पर बनाएंगे, फैराडे यहां पर बनाएंगे। Q equal to I into T। I कितना है बच्चा? I कितना है? 5 एम्पियर। T कितना है? 100 मिनट। 100 मिनट मतलब 60 से मल्टीप्लाई कर, 6000 सेकंड, छह पच्चीस तीस, ध्यान देना यहां पर 30, फिर 3 जीरो और इतना कूलम आ गया। अब दिमाग चलाओ, एक फैराडे में 96500 कूलम, तो बताओ कि 30,000 कूलम में कितने फैराडे। एक्स इक्वल टू 30,000 divide by nine five double six, ऐसे ऐसे कट कर दिया। अब आंसर आ गया 300 डिवाइड बाय ये। एक रफली अगर मैं देखूं तो मेरे ख्याल से ये रफली रफली अगर मैं देखूं, बहुत ज्यादा बट रफली देख भी नहीं सकते क्योंकि मोल से डील करना है, बहुत ऐसे ही छोटा बहुत आंसर आ रहा है। तो हम एक काम करते हैं, इसको पूरा का पूरा यूज कर लेते हैं। 300 965 है, 2 से कट किया 150 आ गया, ठीक है। 63.5 इंटू डेढ़ सौ डिवाइड बाय 965 चलेगा। अब इसका एक डेसिमल यहां डाल दिया तो ये बन जाएगा 60, इस तरह से बन जाएगा। 5 से कट कर दो, थोड़ा इजी हो जाएगा हमारे लिए। पांच एक कम पांच, पांच दूनी दस, पांच सते पैंतीस, फिर से देख पांच एक कम पांच, तेरह बचेगा, पांच दूनी दस, तीन बचा, पांच सते पैंतीस, पांच एक कम पांच, चार बच गया, पांच नौ पैंतालीस, एक बच गया, पांच तीन पंद्रह, चलेगा। क्लियर है एकदम? यस सर, एकदम क्लियर है। अब क्या करेंगे, अब तुम्हारे ऊपर है जैसा तुमको लेना है। देखो क्या ले सकते हैं हम लोग, इसको इसको मल्टीप्लाई करके 193 से डिवाइड कर देते हैं, काम एकदम आसान हो जाएगा। देखो 127, देख बच्चे 127 को 15 से डिवाइड करो, कैसे करेंगे, पांच सते पैंतीस को पांच कैरी गया तीन, पांच दूनी दस, तीन तेरह को तीन कैरी गया एक, पांच एक कम पांच एक छह, सात दो एक पाँच जीरो छह दो आठ एक नौ, कितना आ गया? इतना कुछ तो आ रहा है, वन नाइन जीरो फाइव ऐसा कुछ तो आ रहा है। डेसिमल है क्या? बिल्कुल डेसिमल नहीं। फिर से देखिए एक बार फिर से देख लेते हैं। पाँच सात पैंतीस को पाँच, चार तीन, पाँच दो दस, तीन तेरह, पाँच एक पाँच एक छः, परफेक्ट। सात दो एक, टंग टंग टन, अच्छा एक मिनट, सात छः दो आठ एक नौ पर बराबर है। तो यहाँ पर आंसर आ गया one nine zero five divide by one nine three. दिखाई दे रहा है कितनी बार जाएगा? ये लग रहा है जीरो पॉइंट नाइन ऐसा कुछ आएगा शायद से, सॉरी नौ, नौ या कुछ ऐसा आएगा। जरा देख लेते हैं, डिवाइड करके भी देख लेते हैं। डिवाइड करके यहाँ पे देख रहे हैं one nine zero five divide by one ninety three, दिखाई दे रहा है? यस सर। कितनी बार जाएगा? नाइन बार तो दिख रहा है शकल से, नाइन बार तो जाएगा जाएगा, क्योंकि दस बार तो ज्यादा हो जाएगा, नौ बार जाएगा। One nine three divide by nine, नौ थ्री सत्ताईस को सात करेगा दो, नौ नौ इक्यासी, बयासी तिरासी को तीन, करेगा आठ, नौ एक कम नौ, आठ सत्रह, समझा? सत्रह आ रहा है, नहीं, नौ एक कम नौ आठ नौ, एक मिनट फिर से देखो, नौ थ्री सत्ताईस को सात कैरी गया दो, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस होता है। एक मिनट मेरा यहाँ पे गलती है, मतलब फिर से देख बच्चे, फिर से देख जरा, वन नाइनटी थ्री टाइम्स नाइन ले रहा हूं, नौ थ्री सत्ताईस को सात कैरी गया दो, नौ दूनी अट्ठारह दो बीस, जीरो कैरी गया दो, है कि नहीं? फिर नौ एक कम नौ, दस ग्यारह, सही हो रहा है कि नहीं यार? एक मिनट जरा फिर से देखने दो, ऐसा लग रहा है बहुत छोटी वैल्यू आ रही है। वन नाइनटी थ्री नाइन, नौ थ्री सत्ताईस को सात कैरी गया दो, नौ नौ इक्यासी, अच्छा नौ नौ अठारह में ले रहा हूं कब से, <laughs> मैं बोल रहा हूं ऐसा कैसा आ गया, इतना छोटा वैल्यू कैसे आ रहा है? फिर से देख बच्चे, नौ थ्री सत्ताईस को सात कैरी गया दो, नौ नौ इक्यासी, बयासी तिरासी को तीन कैरी गया आठ, नौ एक कम नौ, नौ और आठ सत्रह, आठ नौ सत्रह होता है, बराबर है। तो वन सेवन थ्री सेवन आ गया, माइनस करो, पंद्रह में से सात गया आठ, यहां पर आ गया नौ, नौ में से तीन गया छह, यहां पर आ जाएगा आठ, आठ में से गया एक, फिर ले लो जीरो। अब कितनी बार जाएगा? अब शकल से लग रहा है कि सर ये आठ बार तो जाएगा, बराबर ना? माइनस वन नाइनटी थ्री करके देखो आठ बार जाएगा क्या? चार, तेरह में से नौ गया चार, यहां पर छह पांच, परफेक्ट, आठ बार जाएगा। तो नाइन पॉइंट एट आ गया मास। मास कितना आया इसका? मास कितना आया बच्चा? नाइन पॉइंट एट आया, इतना मास आ गया। अब हमको मोल बोला है निकालने के लिए, तो मोल का formula mass upon molar mass. Mass कितना? नाइन पॉइंट एट, मोलार मास कितना? सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव। अब इसको वापस से डिवाइड करो, नाइनटी एट डिवाइड बाय सिक्स थर्टी फाइव। समझा? समझा कैसे करेंगे? देखो यहां पर, अब इसको फिर डिवाइड करो, नाइनटी एट डिवाइड बाय सिक्स थर्टी फाइव ले लो, जीरो पॉइंट जीरो वन टाइम तो जाएगा, कंफर्म है। सिक्स थर्टी फाइव, दस में से पांच गया पांच, यहां पर कितना आ गया सात, सात में से चार गया तो चार आ जाएगा। यहां पर कितना आएगा भाई? यहां पर कितना आएगा? यहां पर नौ में से गया तो तीन आएगा, फिर जीरो, छह पच्चीस तीस, मतलब जीरो पॉइंट वन फाइव के आसपास आ रहा है। तो राइट आंसर आ गया आपका नंबर बी। कुछ गया दिमाग में? कुछ गया दिमाग में? बोलो, मजा आया?
सर ये तो मतलब लेवल का भाई, ये लेवल का है, ये तो मानना पड़ेगा, ये एकदम फुल लेवल का क्वेश्चन था। एक बच्चा अभी भी वंदना तिवारी मुझे सर दो कैसे आया? बच्ची पढ़ाई लग रहा है अभी चालू की बच्ची ने, आज पहला दिन है बच्चा तेरा एंट्रेंस का। हाँ सर आज ही बुक खोली मैंने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का। सी यू एस ओ फोर दिख रहा है? Yes sir. C U S O four में सी यू टू प्लस होता है, जब दो इलेक्ट्रॉन देंगे ना तो सी यू बनता है, इसीलिए एन इक्वल टू टू लेते हैं, इलेक्ट्रॉन दो लेते हैं। और कुछ, और कुछ बच्चे फिर से देखो जरा, फिर से देख बच्चे, मास निकालने का तरीका, molar mass into electron into Faraday. Faraday कैसे निकाला हमने? ये देखो ये फैराडे का वैल्यू आ गया, ये पूरा जो था ना हमारा, ये फैराडे का वैल्यू था, मैंने फैराडे का वैल्यू क्या किया, फैराडे की जगह पे डाल दिया, इसकी जगह पे क्या डाल दिया, ये डाल दिया पूरा, ये दिख रहा है। सॉल्व किया हमने, हमको कितना मिल गया, 9.8 ग्राम हमको मास मिल गया। अब mass upon molar mass, mass upon molar mass, इसको सॉल्व किया तो कितना आ गया, 0.15 आ रहा है, 0.15 इज द आंसर। समझा कैसे उड़ाया, समझा कैसे उड़ाया? ये दीपक सब बता दिया भाई तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए रिपीट कर रहा हूं। अगला question, how many Faraday of electricity. खुश हो, खुश हो जाओ, खुशियां मनाओ, बोलो। मास दिया है? यस सर मास दिया है, तो फॉर्मूला अप्लाई करने का, mass equal to molar mass upon electron into Faraday. Electricity required to liberate 12 gram of hydrogen gas. 12 gram of hydrogen बोला है, दिमाग चला बच्चे। मास बोला है 12 ग्राम, मोलार मास हो गया 2, क्योंकि हाइड्रोजन गैस होता है, अच्छा नहीं, हाँ बराबर दो, दो हो गया मोलार मास, इलेक्ट्रॉन भी 2 आएंगे, इंटू फैराडे कट कर दो, एफ इक्वल टू 12। कुछ समझा, कुछ समझा? चुटकी में कैसे उड़ाया क्वेश्चन को, समझा कैसे उड़ाया? राइट आंसर है, राइट आंसर है नंबर ए। भाई एक बच्चा बोला सर शॉर्टकट नहीं है, इसको तो पता नहीं चल रहा है कि शॉर्टकट है। बच्चा अगर तू रियल में मास निकालेगा ना तो हमारी किडनी अतड़ी सब बाहर आ जाएगी, अगर रियल वाले मेथड से निकालेगा तो। ये शॉर्टकट मेथड है जहां पर तुमको कुछ नहीं करना था, molar mass divide by two into बस ये करना था। बच्चा कैलकुलेशन डिफिकल्ट जा रहा है, न्यूमेरिकल तो बड़ा चिंदी है एकदम, बहुत ही चिंदी था। समझा क्या बच्चा धीरज? अरे ये कुछ नहीं है, मोलार मास निकाला divide by two into this number, अगर ये नंबर आपको आ गया तो फटाफट हो जाएगा सॉल्व। ये तो एकदम तुमको शॉर्टकट बता रहा हूं सर। इसका लॉन्ग कट क्या है? लॉन्ग कट ये वाला फॉर्मूला है, लॉन्ग कट तो मैंने दिखाया नहीं तुमको। इधर देखो लॉन्ग कट देखना है तुम लोग को, इधर देखो, ये ले बच्चे लॉन्ग कट फॉर्मूला में दिखा देता हूं, जैसे तुमको दुनिया बताने वाली है। W equal to I into T nine six five double zero mole ratio into molar mass, इन सब में सब पुटअप करो, फिर सॉल्व करो, फिर सॉल्व करो, तब पता चलेगा आपको लॉन्ग कट मेथड क्या होता है, शॉर्टकट मेथड क्या होता है। ये तो मास का एकदम चिंदी मेथड निकाल दिया मैंने। ये देखो अगला फैराडे निकालने का मेथड कितना इजी हो गया। सर इसका लॉन्ग कट मेथड क्या है? लॉन्ग कट मेथड भाई बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, आई निकालना पड़ेगा। देखो इसका लॉन्ग कट मेथड ऐसा होता है, W equal to Q upon nine six five double zero into mole ratio into molar mass. पहले आप सब पुटअप करके पहले क्यू निकालो, जब क्यू मिलेगा तब हम बोलेंगे इतने क्यू में, मतलब इतने जो भी रहेगा, इतने कूलम में इतना, तो इतने में कितना, तब ऐसे करके फैराडे निकलेगा। बट मैंने आपको क्या किया, ऐसे चुटकी में सॉल्व करवा दिया। ओ माय गॉड, तो भाई इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री यहां पर खत्म हो चुका है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री खत्म हो चुका, मतलब सर विद इन एक घंटे के अंदर हमारा केमिकल काइनेटिक्स उड़ जाएगा, क्योंकि उसके न्यूमेरिकल बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं। केमिकल काइनेटिक्स काफी इजी होता है कंपेयर टू इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। सही बात है? यस, टॉपर बैच में रिवीजन नहीं होगा? अरे बिल्कुल ना यार, अभी इसके बाद वहीं पर लेक्चर है। संग्राम आ जाना वहां पर भाई। टॉपर बैच में सब फोड़ दिया हमने, सिर्फ इलेवेंथ के रिवीजन करवा रहे हैं आप। ऐसे तो हमने सब फोड़ दिया। टॉपर प्रो में हमारा पोर्शन पूरा क्लास इलेवेंथ क्लास ट्वेल्थ बढ़िया से करवा के एक एक चैप्टर को हमने तीन तीन चार चार पांच पांच छह छह लेक्चर दिए हैं। ठीक है, इलेवेंथ का तो भाई बेसिक प्रिंसिपल हाइड्रोकार्बन दस दस लेक्चर दिया हमने। क्लास इलेवेंथ का बढ़िया वाला हुआ एकदम मस्त, एक नंबर वाला है कि नहीं। और अभी हम रिवीजन करवा रहे हैं उसके अंदर, जो कि क्रैश कोर्स के थ्रू हो रहा है, जो बिल्कुल फ्री दिया बच्चों को। और उसके अंदर हमारा ट्वेल्थ वो भी खत्म हो चुका है पूरा डिटेल तरीके से। और क्लास इलेवेंथ के अंदर कुछ चैप्टर बचे रह गए हैं जो अभी करवाने वाला हूं, है कि नहीं? यस, क्या बात है, क्या बात है। नौ सौ के ऊपर लगातार लोग जुड़े हुए थे यार, मजा आ गया देख के आज। यस, क्या बात है, बहुत बढ़िया। तीस हजार लोग इस समय जुड़ चुके हैं। Chemical kinetics, the last content, last content, last content, आज का last content. Yes yes yes, ये जल्दी से खत्म होगा, इसका टेंशन मत लो, ये जल्दी से खत्म होगा क्योंकि इसका कंटेंट ही बड़ा इजी होता है ना यार। मतलब केमिकल मतलब क्या ही है, वही घिसा पिटा छोटा छोटा आंसर रहेगा। देखो बच्चे, एवरेज रेट का formula total change in concentration upon time taken for the change. Average rate का formula delta C upon T, इस तरह से होता है, इस तरह से होता है आपका total change in concentration of a species upon time taken for the change. ये आपका होने वाला एवरेज रेट का फॉर्मूला। फिर फॉर अ रिएक्शन, अगर मैं रिएक्शन की बात करूं तो ये होने वाला है ए प्लस बी को मिलाएंगे तो सी प्लस डी बनेगा, और उसके बेस पे आपका इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन होता है। ए और बी माइनस में आएंगे, यस सर, और सी और डी प्लस में आएंगे, लेकिन सब ओवरऑल क्या होगा, ओवरऑल क्या होगा बच्चा, ओवरऑल सब इक्वल होंगे। ओवरऑल क्या होंगे, सब इक्वल होने वाले हैं। समझ में आया, समझ में आया? अगला sir, next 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 बोलो। फॉर द रिएक्शन सेम, अच्छा ये सेम हो गया, ठीक है, ये प्लस माइनस है, बस इतना ध्यान देना। डिसअपियरेंस मतलब जो गायब होता है, ए के लिए गायब क्या होता है, माइनस, बी के लिए गायब माइनस, सी के लिए गायब नहीं, सी के लिए बनता है तो प्रोडक्ट प्लस, डी के लिए भी बनता है बच्चा प्लस। समझ में आया? समझ में आया क्या बोल रहा हूं मैं? Differential rate law, the rate of a reaction is K A का पावर एक्स, बी का पावर वाई, इस तरह से सॉल्व करेंगे, ठीक है। Order of reaction X plus Y से निकालने का, एक्स प्लस वाई को सॉल्व करेंगे तो order of reaction. Integrated rate law for zero order reaction, ध्यान दे बच्चे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जीरो ऑर्डर के लिए देखो ये होता है A zero minus A T divide by time, और अगर मैं फर्स्ट ऑर्डर बोलूं तो ये बड़ा प्यारा प्यारा आंसर बन जाता है A zero upon A T, इस तरह से, जहां पर हम A minus A upon A minus X करके भी करते हैं बहुत जगह पे। हाफ लाइफ बच्चे को पता है, जीरो ऑर्डर के लिए ये होता है, लेकिन half life of first order ये हो जाएगा। समझ में आया? कोई डाउट कहीं पर भी? आरएनएस का एक क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, मतलब बेसिक बेसिक क्वेश्चंस, तो के इक्वल टू, इसका इक्वेशन ही पूछा जाता है कई बार, इस पे न्यूमेरिकल नहीं बल्कि ना इक्वेशन ही होता है। यस चलेगा बिल्कुल यार, ऐप के अंदर ही पीपीटी मिलेगी हमारे टॉपर वालों को, प्रीमियम वालों को, क्रैश कोर्स वालों को ये पीपीटी उनके बैच में जाके मिल जाएगी, ठीक है, आपको अलग से भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा कुछ और भी पीपीटी मैंने बनाई है जो पीडीएफ के फॉर्मेट में सिर्फ स्पेसिफिक बोलती है कि जरा थोड़ा सा और खास तरीके से बोल सकता हूं, वो सिर्फ उनको मिलने वाली है, बैच के अंदर मिलेगी, ठीक है। तो डोंट वरी यार, बैच वालों एकदम टेंशन फ्री रहो आप। यस चलो, पर आप अपना सपोर्ट फुल दिखाओ। अब देखो रिवीजन करना है अपने को, पढ़ाई हमने साल भर छह महीना आठ महीना जो भी किया था बहुत जबरदस्त किया था हमने बैच के ऊपर, आप एकदम एकदम आगे हो, बस आपको एक क्विक रिवीजन जो होना चाहिए वो यहां पर आपको मिल रहा है, है कि नहीं? समझा? इस बात का ध्यान देना। अब देख लो जरा यहां पर आर का वैल्यू कितना होता है, 8.3 जूल केल्विन इनवर्स मोल इनवर्स। तो ये हमारा फॉर्मूला, अगर मैंने इसको कन्वर्ट कर दिया लॉग के टर्म में तो लॉग के टर्म में कुछ ऐसा ये बंदा बन जाएगा। क्लियर है? Next, fraction of successful collision F equal to कभी आ सकता है एग्जाम में, इक्वेशन बताओ तो ये इक्वेशन याद करके जाओ। फिर इसके बाद सर लॉग के टू अपॉन के वन वाला फॉर्मूला जो कि काफी फेमस है, किसके लिए सर? एक्टिवेशन एनर्जी के लिए। इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई भी करके लिखते थे, याद है कि नहीं? क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी इसको लिखा जाता है। अब क्या आने वाला है सर इस चैप्टर के most expected questions for MHT CET chemistry, इस चैप्टर के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आने वाला है। यस, आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए।
यस, कोई दिक्कत बच्चा? आपने कोई बैच नहीं लिया तो आपको वही तो दे रहा हूं बच्चा मैं। आपने कोई बैच नहीं लिया तभी तो मैं ये पढ़ा रहा हूं, फ्री में पढ़ा रहा हूं ना मेरे भाई, इसमें कौन से पैसे ले रहा हूं मैं, है कि नहीं? ये सबको फ्री में मिल रहा है ना। कोई ऐसा है क्या जिसने यूट्यूब पर पैसे पे कर दिए? अरे सर मैंने तो कोई स्कैनर पे पैसे पे कर दिया इस, इस बैच के लिए, इस कोर्स के लिए, ये बिल्कुल फ्री में हो रहा है ना भाई। क्वेश्चन तो देखो पहले जरा, अगर टू ए में बी मिला है तो टू सी मिल रहा है, और बोला rate of disappearance of A अगर इतना है तो बताओ कि फॉर्मेशन ऑफ सी कितना होगा। जोक ऑफ द डे हो गया मतलब ये, क्यों sir? Because two A to C same rate होगा, तो आंसर आ गया नंबर बी, बिना किसी टाइम वेस्ट के। एक क्वेश्चन उड़ गया, देखो कैसा चुटकी भर में उड़ गया एकदम, ऐसा चुटकी भर में उड़ गया। यस और no? Yes yes yes. Topper batch वाला रैप हो जा रहा है, रैप बोला बचा यार मैंने, धीरज तुम थे नहीं यार, जाके पूछो पब्लिक से क्या बढ़िया वाला रैप निकला था एकदम, है कि नहीं बच्चा? रैप आया था कि नहीं आया था बोलो? रैप आया था कि नहीं आया था भाई? कितने लोग यहां पर बचपन से जुड़े हैं? अरे बचपन मतलब स्टार्टिंग से यार, दो बजे से जुड़े हैं एकदम, उनको पता होगा रैप क्या था सर, कहां पे रैप था। The rate law for the reaction ऐसा कुछ दिया है और नीचे लिख रहा है आपको रेट इक्वल टू के, ए का पावर वन, बी का पावर वन है। तो ये पूछ रहा है कि चलो बताओ रेट ऑफ रिएक्शन हमारा डबल कब होगा, मतलब ये रेट डबल कब होगा। ऑब्वियस सी बात है, जब ए को डबल करेंगे बी को कांस्टेंट रखेंगे, या बी को डबल करेंगे ए को कांस्टेंट रखेंगे। ऐसा ऑप्शन सर्च करो, क्योंकि ये टू ए आएगा तभी तो टू टू हो जाएगा। Concentration of B is double, correct, लेकिन ए कांस्टेंट होना चाहिए, गलत। Concentration of both A and double, गलत। Concentration of A is double, concentration of B is keep kept constant, सही answer, right answer number C. समझा? समझा? जो दो बजे से उनको मालूम है कि भाई रैप क्या एक नंबर था, है कि नहीं? Half life of first order reaction छह घंटे है। दिमाग चलाओ, ऐसे क्वेश्चन होगा ना, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करने का। हाफ लाइफ कितना दिया है? छह घंटे दिया है। बोल रहा है कितना टाइम लगेगा जीरो पॉइंट एट को जीरो पॉइंट टू करने में। चलो जीरो पॉइंट फोर को zero point, zero point eight को जीरो पॉइंट फोर करने में कितना टाइम लगा सर? हाफ लाइफ है तो छह घंटे लगेगा। और जीरो पॉइंट फोर को वापस जीरो पॉइंट टू होने में कितना टाइम लगा बोलो? अरे सर क्या दिमाग चलाया है, बढ़िया एकदम। जीरो पॉइंट फोर को जीरो पॉइंट टू होने में वापस हाफ लाइफ है तो वापस छह घंटे लगेंगे, और छह छह कितने हो गए? बारह घंटे। ओ माय गॉड, ऐसा होता है क्या ये? हमको पता नहीं कौन से लोग सर है सॉल्व करवा लेते पूरा। यस, मजा आया, मजा आया, बोलो बोलो मजा आया।
यस और नो? यस और नो? पहला क्वेश्चन रॉन्ग हो गया, ऐसा मत कर यार, इतना इजी क्वेश्चन रॉन्ग मत करो यार। चलो अगला क्वेश्चन आपके लिए, rate of reaction two A plus B में टू सी डी मिल गया, रेट ऑफ रिएक्शन हमने ले लिया। देख लो यहां पर हमको बोल रहा है कि if the rate of reaction is first order in A and zero order in B रहेगा तो बताओ रेट कांस्टेंट क्या है। मतलब रेट इक्वल टू क्या दिया है बच्चा, रेट कहां गया भाई, कहां गया, के ए का पावर वन बोला है, देखो first order, zero order in B, तो बी को छोड़ दो, बी का कुछ नहीं आएगा, वन आ जाएगा। अब आप क्या बोलेंगे, हमको क्या पूछा है, रेट कांस्टेंट पूछा है, K equal to R upon A कर दो, सिंपल सर। लेकिन आर कितना है, अरे वो तो बताओ रेट कितना है, सिक्स इंटू टेन का पावर माइनस फोर है सर, और ये कितना है जीरो पॉइंट थ्री है, तो हमने क्या किया इंटू टेन इंटू टेन कर दिया, तो ये भाई साहब बन जाएंगे सिक्स इंटू टेन का power minus three, divide by three cut किया दो आ गया, मतलब आंसर आ गया टू इंटू टेन का power minus three correct answer. Check कर बच्चा, चेक कर, राइट आंसर नंबर सी एकदम चमचमाता हुआ मिला कि नहीं मिला आंसर? यस, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपके लिए, ये क्वेश्चन चांसेस बहुत ज्यादा रहेंगे इसके आने के, बहुत ज्यादा रहेंगे। याद रखना इस चैप्टर के क्वेश्चन जितने भी डिफिकल्ट आएंगे आप सब कर पाएंगे, इसमें बहुत ज्यादा तामझाम नहीं होता है, सच बोल रहा हूं, एकदम एकदम सच बोल रहा हूं, ज्यादा तामझाम नहीं होता इसके अंदर। बोलो what is the rate of consumption of H two O two बोला है, एच टू ओ एट बोला है। पहले पढ़ लो जरा क्वेश्चन को। थ्री आई माइनस में एच टू ओ टू आया तो I three ऐसा कुछ बन जाएगा। Rate of formation of SO four दिया है, देखो ये एसओ फोर दिया है, एसओ फोर कितना बोला है जीरो पॉइंट जीरो टू टू दिया है, तो एच टू एट कितना होगा, ये जितना दिया ना उसका आधा हो जाएगा। समझा कुछ नहीं समझा? एच टू ओ एट और इसको कंपेयर करने का, समझ में आया? इसका जो भी आंसर आएगा, इसका जो भी आंसर आएगा जीरो पॉइंट जीरो टू टू, ये बंदा उसका आधा हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो वन वन हो जाएगा। समझा क्या? समझा कुछ? Zero point zero one one, right answer number A, mole per decimetre cube per second. Clear है? चुटकियों में सॉल्व होने वाला sum. Next, instantaneous rate of equation is, देखो यहां पर इस तरह के भी क्वेश्चन निकलते हैं, नए पैटर्न में भी आया हुआ है। ये माइनस है तो ये रिएक्टेंट रहेगा, दूसरा रिएक्टेंट, तीसरा प्रोडक्ट। लेकिन आप जरा देखो यहां पर कोई नंबर है, यहां पर तीन है तो तीन लगा दो, यहां पर दो है तो आंसर आ जाएगा A plus three B, A plus three B, right answer number A हो सकता है। चेक करो कितना इजी है सर ये, मजा आ रहा है, एकदम मजा आ रहा है, फुल मजा आ रहा है। Which of the following is the equation is correct for rate constant for first order reaction. इसमें भी गलती बहुत होती है बच्चा, आप ट्रस्ट नहीं करेंगे।
K equal to 2.303 divide by T. पहले मेन मैं लिख लेता हूं ताकि मुझे कोई दिक्कत ना हो। चलो अब कंपेयर करूंगा। 2.303 टी, 2.303, मुझे सी लग रहा है, देखो सी एकदम मैच हो रहा है। 2.303 T log to the western A zero point eighty, perfect. C is going to be the correct answer. समझा? समझा? नेक्स्ट, ये क्या है सर? भाई क्वेश्चन है और क्या है? बोला है कि अगर ए बी में टू सी मिलाया, डी मिल गया, ऐसा कुछ मिल गया। देखो यहां पर आप बोलेंगे सर ये पुराना वाला क्वेश्चन है, पुराना वाला नहीं है बच्चा, यहां पर देखो क्वेश्चन चेंज कर दिया है। If the reaction is in first order in both A and B. अभी समझा? मुझे भी पहले लगा पुराना वाला क्वेश्चन आ गया क्या, रिपीट हो गया ऐसा लग रहा है, नहीं, चेंजेस कर दिया क्वेश्चन में। के पूछ रहा है, ये तो बात सही है। डिवाइड बाय 0.3, 0.3 मतलब 0.09 आ गया। समझा नहीं समझा? इधर देखो, इधर देखो पहले ए बी सिक्स इंटू टेन का power minus four, zero point three, zero point three into hundred into hundred. Sir ऐसा क्यों कर रहे हो? तो ये बन जाएगा सिक्स इंटू टेन का पावर माइनस टू है ना, माइनस टू आ जाएगा। और यहाँ पे ले लो तीन त्रिक का नौ, नाइन ले लो। अरे यार ऐसा क्यों कर रहा हूं मैं, कॉम्प्लिकेशन क्यों बढ़ा रहा हूं अननेसेसरी। रुको जरा, चलो पहले ऐसे ही ले लो। सिक्स इंटू टेन का power minus four divide by, divide by zero point zero point zero nine. अब ठीक है, अब इसको क्या करता हूं, तीन से कट करता हूं, तीन दूनी छः, इस तरह से ले लेता हूं। तो मतलब ये मिल जाएगा टू इंटू टेन का power minus four divide by zero point zero three. अब सौ से मल्टीप्लाई करता हूं, सौ से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया, टू डिवाइड बाय थ्री, या इसको ट्वेंटी कर दो, बेस्ट रहेगा, इसको ट्वेंटी कर दो और इसको टेन का पावर एक दस दे दो तो माइनस तीन आ जाएगा, और इसको तीन ले लो, तीन छह अट्ठारह, ऐसा ऐसा आंसर आना चाहिए। चेक कर बच्चे, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स आ रहा है क्या? यस सर, लेकिन ये झोल लग रहा है मुझे, पता नहीं क्यों झोल लग रहा है। सही बात है ना, क्योंकि इसमें एक चीज, अच्छा एक मिनट जरा, मेरी गलती हुई भाई, मेरी गलती हुई, मैंने सोचा कि ए और बी दोनों राइट है, दोनों एक ही चीज दिया है, लेकिन नहीं, बी आपको जीरो पॉइंट वन दिया है, ठीक है। तो यहां पर पूरा क्वेश्चन ना पढ़ने का नतीजा आप देख रहे हो, देखो आप, तब, तब तो इजी हो जाएगा, तब टेंशन ही नहीं। सिक्स इंटू टेन का power minus four, zero point one into zero point three, तब तो कोई टेंशन ही नहीं। बोलो ये मिल जाएगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री। अब सौ से मल्टीप्लाई करो, कोई दिक्कत नहीं है। सिक्स इंटू टेन का power minus two divide by three, cut गया, टू आ गया, आंसर आ गया टू इंटू टेन का पावर माइनस टू। चेक कर बच्चे, चेक कर, राइट आंसर नंबर डी। समझा क्या गलती कहां पे हो रही थी? यस, एरर था, क्योंकि मैंने सिर्फ इसको देखा, मुझे लगा यही बी वाला दिया हुआ है, बट वो बी कोने में दे दिया था वहां पर आगे एकदम। Rate constant of first order reaction having six, rate constant के निकालो, first order having half life 6 घंटे। बोलो क्या करेंगे, क्या करेंगे? अरे सर डिवाइड करो, और क्या करोगे, कैसे करेंगे डिवाइड? जीरो पॉइंट सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स, ठीक है, छह पच्चीस तीस, जीरो पॉइंट वन वन, ऐसा कुछ आ रहा है क्या आंसर? वही राइट आंसर रहेगा, नंबर सी एकदम करेक्ट। समझा? चुटकी में उड़ा दो, चुटकी में उड़ा दो। ये समझा मैंने क्या बोला? फर्स्ट क्वेश्चन रॉन्ग, मेरा बोल रहा है कि तुम्हारा रॉन्ग हुआ, वो देख बच्चे पहले किसका रॉन्ग हुआ वो देखो पहले, इसको थोड़ा बाजू में ले लो, अब सही लग रहा है, चलो परफेक्ट लग रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहां पे समझते हैं चीजों को। How the slope of graph 80 versus time, तो मैं बोलूंगा K equal to 2.303 log to the base 10 A zero upon eighty होता है। तो मैं क्या करूंगा, इसको तोड़ देता हूं, K T upon two point three zero three log to the base 10 A zero minus log to the base 10 A T आ गया। क्या ये बात क्लियर है? इसको यहां लेकर आ जाओ। क्यों सर? क्योंकि मुझे उसका लॉग चाहिए था, ये मैंने वहां लेकर गया और उसको वहां भेज दो, मतलब सर माइनस के टी के रूप में, जी हां, plus log to the base 10 A zero. अब इसको मैंने क्या किया, कंपेयर किया, तो हमको समझ में आएगा स्लोप क्या आएगा। समझा? एम का वैल्यू क्या आया? यस सर, एम का वैल्यू नंबर डी आएगा। कळलं काय ओ बाळांनो, कुठे गेला? अरे वाह, 800, 850, 900, क्या हो गया पब्लिक को? सर कभी आदत नहीं है ना सर इतने बैठने की, तो हम जरा बेहोश हो जा रहे हैं, है कि नहीं? ये सही बात है ना? चलो आगे देखो जरा, calculate the half life period, calculate the half life period of a first order reaction. दिमाग चला बच्चे, अगर आपको इतना दिया है, अरे यार हाफ लाइफ जब रेट कांस्टेंट दिया है क्या? हाँ रेट कांस्टेंट दिया है, तो बोलने का यहां पर इसके डिवाइड बाय नाइन इंटू टेन का पावर माइनस थ्री, समझा? अभी क्या करने का, टेन का पावर थ्री, टेन का पावर थ्री से मल्टीप्लाई करने का, तो ऊपर वाला बन गया सिक्स नाइनटी थ्री, नीचे वाला कट जाएगा, सीधा नाइन आ गया, नौ छक चौवन, नौ छक चौवन, नौ सते तिरसठ, सात आएगा, नौ सते तिरसठ, नौ सते तिरसठ, आंसर आएगा सेवेंटी सेवन मिनट। समझा क्या? समझा कैसे फोड़ा मैंने? दिखाई दे रहा है? दिखाई दे रहा है कैसे किया? सी आंसर नहीं आएगा, अब बी आंसर नहीं बच्चा, सी आंसर आएगा। बहुत नजदीक आ चुके हैं। Find the rate of reaction if unit of rate is given है। सोच जरा ये क्वेश्चन कैसा घुमाया इसने, बोल रहा है यूनिट जो है ना रेट कांस्टेंट का, मतलब R equal to K, R का यूनिट क्या होता है? मोल Deci inverse centimetre inverse, ऐसा होता है सर। बोल रहे हैं के का भी वही रहेगा। अब बता क्या होगा? अरे यार अगर ऐसा होगा तो फिर तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, फिर तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, खत्म। समझा चुटकी में कैसे उड़ाया? अगला क्वेश्चन, कंसीडर दिस, ये हो चुका था क्या एक बार? नहीं, ऐसा ही कुछ था बट एग्जैक्टली ये नहीं था। ये क्वेश्चन देखो कई बार आया है शिफ्ट में, मतलब इसके चांसेस आपके टाइम पर भी रहेगा। थ्री आई और ऐसा कुछ लिखा हुआ है, बोल रहा है कि S O two upon D T का जो वैल्यू है वो दे दिया है। तो अगर मैं बोलूं कि एस ओ टू वाला वैल्यू दे दिया है और हमको पूछ रहा है कि किसका पूछ रहा है बच्चे, डी आई थ्री वाला पूछ रहा है, ये I three का पूछ रहा है, देखो ये I three नहीं, ये वाला I three पूछ रहा है। तो हम एक काम करते हैं, पूरा रिलेशन पहले दिखा देते हैं। पहले हम क्या करेंगे, पूरा रिलेशन दिखा देते हैं। D I three upon D T equal to minus one by two D S O four upon D T, हमेशा ऐसा दिखाने का। अब हमको क्या बोला है, सिर्फ ये पूछ रहा है, ये पूछ रहा है तो हम बोलेंगे वन बाय टू इंटू, अब जो दिया है ना वो दिखा दो, आंसर आ गया वन पॉइंट वन इंटू टेन का power minus two, this is the correct answer. One point one into ten का पावर माइनस टू, सी एकदम करेक्ट आंसर है। समझा कैसे किया, दिमाग चलाया आप लोग ने? यस यस यस। अगला क्वेश्चन सर, इसमें इंटरमीडिएट कौन होगा? इंटरमीडिएट का तरीका क्या होता है, पहले में बनेगा और दूसरे में यूज होगा, अगर ऐसा होगा तो उसको बोलेंगे इंटरमीडिएट। राइट आंसर हो गया सीएल। समझा मैंने क्या बोला, पहले में बनेगा दूसरे में यूज होगा, ध्यान देना अच्छे से, ऐसा नहीं कि सर ये भी तो दिख रहा है, ये भी तो एनओ टू एनओ टू दिख रहा है, ऐसा नहीं। पहले में प्रोडक्ट में आना चाहिए, दूसरे में रिएक्टेंट में आना चाहिए, तब उसको बोलते हैं इंटरमीडिएट। क्लियर है? Next, time required, time required for completion 50% of half time is T. मतलब अगर कोई बंदा है इस तरह से, इसको अपना आधा होने के लिए कितना टाइम लगा बच्चा, टी लगा। मतलब जो बंदा 100% था वो अगला 50% होने के लिए टी लगा, समझा, टी टाइम लगा। इस 50 का 25 होने के लिए वापस कितना लगेगा सर, वापस टी लगेगा। तो 50 और 25 मिला तो कितना परसेंट हो गया सर, 75% हो गया। तो टाइम कितना लगा सर, टू टी लगा। बोलो समझ में आया? क्वेश्चन को जरा पढ़ो और दिमाग चलाओ। Time required for completion of 50% reaction is T, तो what time required to completion of 75% reaction? 50% हो गया रिएक्शन, तभी पहले टी लग गया, 25% और हो गया, और टी लगेगा, T plus T two T. ये जितना इजी लग रहा है ना इतना इजी है नहीं, तुम आधा ज्यादा टाइम इसी में लगाओगे ये सोचने में कि यार टी वाला कैसे करूं, समझ में नहीं आ रहा है, ये तो थ्री टी आएगा, फोर टी आएगा, जैसे लोग बोल भी रहे हैं कि सर सी आएगा, उनको लग रहा है 50 25 25 25 ऐसा तीन बार जोड़ रहे हैं। ओ हो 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 हो, ये लास्ट क्वेश्चन था। एक बच्चा मुझे बोल रहा है सर पहला क्वेश्चन गलत है यार, देखते हैं भाई।
पहला क्वेश्चन किधर बोल रहा है गलत है? ये बोल रहा है क्या? अरे बच्चा जरा पढ़ाई वढ़ाई करना भाई, तू इधर देख टू ए है, इधर टू सी है, दोनों का मोल सेम है ना बच्चा, तो इसका मतलब इसका rate of formation, rate of reaction दोनों का फॉर्मेशन और जो भी रहेगा फॉर्मेशन बोलो और, uh, डिस-, डिसअपीयरेंस बोलो, दोनों सेम सेम रहेगा। समझ में आया? यस यस यस, समझ में आया मैंने क्या बोला? चलेगा, तो इसका राइट आंसर बी करेक्ट है। यस, ओ माय गॉड, इस ऐतिहासिक लेक्चर का यहां पर भाई कौन है? ये कुछ अभी सस्पेंस रखा है मैंने, आगे आपको दिखाऊंगा। तो पहले तो थैंक यू वेरी मच तहे दिल से, आज महाराष्ट्र दिवस पर महाराष्ट्र के अंदर अंगार लगाने के लिए, धमाल मचाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद सारे बच्चों को महाराष्ट्र दिवस की हार्दिक शुभेच्छा। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि महाराष्ट्र दिवस में आपको जो ये जो सरप्राइज मिला, ये जो गिफ्ट मिला हमारी तरफ से, ऑल अबाउट केमिस्ट्री की तरफ से, ऑल अबाउट केमिस्ट्री की टीम की तरफ से, पूरे EKLAVYA BATCH की तरफ से आपको मजा आ गया होगा। चाहे वो बच्चे हमारे प्रो में रहे, प्रीमियम में रहे, क्रैश कोर्स में रहे, recorded में रहे, फ्री वाले बैच में रहे, यार सबको हमने यहाँ पर, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि सब बच्चे एंजॉय किए होंगे एकदम, कि सर मजा आ गया एकदम, एकदम फुल धमाल, फुल मजा आ गया, है कि नहीं? यस। और एक कॉन्फिडेंस बूस्ट हो गया रहेगा कि सर फिजिकल मतलब अब तो चुटकी मुड़ाऊंगा, फिजिकल बोले तो ऐसे चुटकी मुड़ाने का। यस, एग्री कर रहे हो कि नहीं? चलो अब कल का जो सेशन होने वाला है उसमें क्या क्या आने वाला है सर, तो ये कल का सेशन आपके लिए यहां पर हाजिर है। देख लो, पहले मैं हट जाता हूं, पहले मैं हट जाता हूं, पहले मैं हट जाता हूं। देख ले बच्चे, यस क्या बात है, ये लो, ये लो, एक और कंसेप्ट आपका इंतजार कर रहा है कभी सर कल। ये थोड़ा सा फास्ट इसलिए भी होगा क्योंकि इसके अंदर बहुत ज्यादा न्यूमेरिकल्स नहीं होते, इसमें न्यूमेरिकल्स होते ही नहीं है, ठीक है, न्यूमेरिकल्स नहीं होते बच्चे, ठीक है, इसमें न्यूमेरिकल्स नहीं होते, ध्यान देना इस बात को, इसमें न्यूमेरिकल्स नहीं होते हैं, तो इसलिए टेंशन लेना मत। जब न्यूमेरिकल्स नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा फास्ट भी होगा ये। कभी होगा सर ये, कभी होने वाला ये, कभी होने वाला है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज सर ये कभी कराने वाले हो तो देखो यहां पर ये होने वाला है आपके लिए, कभी होने वाला है ये टुमारो, दैट इज सेकंड में कितने बजे सर? 4 बजे। समझ में आया? समझ में आया? कोई दिक्कत? यस, कोई कंफ्यूजन है?
कोई डाउट है? कहीं पर ऐसा लग रहा है बेहोश हुआ मैं? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। सेवन एट नाइन चौदह पंद्रह सोलह, सेवन एट नाइन का मतलब सातवां चैप्टर, आठवां चैप्टर, नौवां चैप्टर, पी ब्लॉक वाला चैप्टर, ट्रांजिशन वाला चैप्टर और कोऑर्डिनेशन वाला चैप्टर, थियरी चैप्टर है वो लूंगा। और उसके बाद चौदह पंद्रह सोलह, जो कि बहुत बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस उसके अंदर से निकलते हैं, है कि नहीं? तो ट्राई करेंगे चार घंटे में, पांच घंटे में, क्योंकि उसमें कंटेंट ज्यादा होते नहीं है। यस, खत्म करने के लिए। और फिर ऑर्गेनिक जो रहेगा वो सात तारीख को आएगा। जो बच्चे बोल रहे हैं सर ऑर्गेनिक कब आएगा, प्योर ऑर्गेनिक सात तारीख को आने वाला है, सेवन तारीख को, सेवेंथ ऑफ मे आपको आएगा, ठीक है, बहुत जबरदस्त तरीके से। चलो ऑर्गेनिक कब आएगा मैंने बता दिया। और उसके बाद क्लास इलेवन कब आएगा, क्लास इलेवन एकदम एंड में रखूंगा, ताकि बस आप पढ़ के जाओ और पेपर में फोड़ दो, ऐसे एकदम डायरेक्ट, ठीक है। ज्यादा उसमें टाइम वेस्ट मत करो, बहुत सारा टाइम आप ट्वेल्थ पे निकालो, बहुत सारा टाइम आप ट्वेल्थ पे निकालो, चलेगा? ये चार बजे से कब तक रहेगा, चार से सात, साढ़े सात, आठ, जब तक जाएगा लेक्चर, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय बच्चे, बाय फ्रेंड, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। चलो बाय फ्रेंड, बाय। इस सेशन को ज्यादा ज्यादा लाइक कर दो यार, पांच हजार लाइक भी नहीं हुआ, जबकि पब्लिक यहां पर बत्तीस हजार आके गई है, पांच हजार लाइक नहीं हो रहा है। जाने से पहले एक बार लाइक ठोक दो जबरदस्त तरीके से। ये लाइक एकदम बढ़ना चाहिए धमाकेदार तरीके से, ऐसे जुप करके बोलते ना, ऐसे ग्राफ ऐसा ऊपर जाना चाहिए लाइक का, है कि नहीं? यस और no? Yes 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 yes, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। यस, अरे हम है ना यार यहां पे, आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। सीटी के लिए, केमिस्ट्री के लिए महाराष्ट्र में trusted channel, trusted app all about chemistry, आपको और कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अननेसेसरी बच्चे यहां वहां हाथ पैर मत मारो। जितना ज्यादा आप सेल्फ स्टडी करेंगे और यहां से जुड़े रहेंगे उतना ज्यादा चांसेस है आप कहर मचाएंगे एग्जाम में। याद रखना इस बात को। यहां वहां दस जगह घूमोगे, पूरा टाइम वेस्ट करोगे, ठीक है, कोई मतलब नहीं है। जेन्युइन जहां पर चीजें मिल रही है वहां पर आ जाओ और पढ़ाई करके निकल जाओ सीधा, खत्म, गेम ओवर, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय बच्चे, बाय फ्रेंड, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, चलो बाय।